निरूपा और रवीश शाम को घूमते घूमते एक खंडर में चले जाते हैं। दोनों मौसम का मज़ा लूट रहे थे।
रवीश, कितनी ठंडी हवा चल रही है ना?
हाँ निरूपा, और मौसम भी कितना अच्छा है। लेकिन यार, मुझे डर लग रहा है।
कैसा डर रवीश?
निरूपा, एक तो हम दोनों छोटे बच्चे, और देखो अब अंधेरा भी होने जा रहा है। घर से कितनी दूर आ गए हैं हम दोनों।
ओहो रवीश, तुम बड़े डरपोक हो। अच्छा चलो घर वापस चलते हैं।
दोनों चलते ही हैं, तभी तेज बारिश शुरू हो जाती है।
रवीश, खंडर में अंदर चलो, बारिश बहुत तेज है।
दोनों भागकर खंडर में चले जाते हैं।
यार पता नहीं बारिश कब खत्म होगी, और भी तेज ही होती जा रही है।
हाँ यार, ये तो तेज ही होती जा रही है।
निरूपा इतना बोल ही पाती है कि तभी एक बड़ा सा पेड़ टूटकर खंडर के गेट पर गिर जाता है और दरवाज़ा पूरी तरह से बंद हो जाता है।
अब हम बाहर कैसे जाएँगे रवीश?
यार कोई ना कोई रास्ता तो ढूंढना ही होगा हमें।
चलो अंदर चलकर देखते हैं कि कोई रास्ता मिलता है क्या।
दोनों अंधेरे में चलने लगते हैं। तभी निरूपा को एक प्रकाश दिखाई देता है, बहुत ही तेज प्रकाश। रवीश भी उसे देखकर हैरान रह जाता है।
निरूपा, क्या हो सकता है वो? चलो चलकर देखते हैं।
लेकिन जैसे ही दोनों आगे बढ़ते हैं तो प्रकाश खत्म हो जाता है और अचानक से गोली चलने की आवाज़ आती है।
रवीश, वापस चलो।
निरूपा, शायद किसी को हमारी मदद की ज़रूरत हो। चलो एक बार चलकर देख ही लेते हैं ना।
तुम पागल हो गए हो क्या? सुना नहीं तुमने वहाँ गोली चलने की आवाज़ आई थी?
अरे यार निरूपा, क्या पता कोई हमारी तरह ही फंस गया हो और उसी ने किसी को बुलाने का ऐसा संकेत दिया हो।
ठीक है, तुम नहीं मानते तो चलकर देख ही लेते हैं।
दोनों डरते हुए से चलने लगते हैं। कुछ दूर पहुंचकर निरूपा रुक जाती है।
रवीश, वो प्रकाश यहाँ से ही आ रहा था।
हाँ यार, लेकिन वो था क्या?
रवीश, उधर की तरफ़ देखो, कुछ मोटी सी रस्सी पड़ी है।
उस तरफ़ जाकर देखता है।
अरे निरूपा, ये तो मरे हुए सांप हैं।
इनको किसने मारा होगा? सांप से भी किसी की क्या दुश्मनी?
चलो इनको उठाकर दफन कर देते हैं।
रवीश सांप को मिट्टी में डाल देता है और उसके ऊपर बरगद की सूखी लकड़ी रख देता है और चलने लगता है। लेकिन देखता है कि निरूपा कुछ बड़े ध्यान से देख रही है।
क्या देख रही हो निरूपा? क्या है वहाँ?
रवीश, देखो वो पत्थर सोने की तरह चमक रहे हैं।
चलो उठाकर अपने साथ ले चले।
निरूपा और रवीश उसके बहुत पास चले जाते हैं।
ये सुनहरे पत्थर इतने हल्के क्यों लग रहे हैं? ऐसा लग रहा है जैसे इनमें कुछ भरा हो।
यार तुम कितनी भोली हो। तुम अब भी नहीं समझी। अरे यार ये किसी के अंडे हैं।
लेकिन सोने के अंडे भी होते हैं क्या भला?
राम जाने कैसे कैसे जीव है। इस धरती पर ही होंगे किसी के।
चलो तो वापस रख देते हैं, नहीं तो कोई हम दोनों की वजह से परेशान होगा।
देखो आज हम इनको अपने साथ ले चलते हैं। कल अपने दोस्तों को दिखाकर वापस लाकर रख देंगे। ठीक है?
ठीक है, लाओ मुझे दो और रास्ता खोजो जल्दी, अब अंधेरा होने वाला है।
वो देखो, शायद वहाँ से रास्ता है बाहर जाने का।
दोनों दूसरे रास्ते से बाहर निकल जाते हैं और अपने घर की तरफ़ चल देते हैं। घर जाते जाते रात ही हो जाती है।
रवीश, चलो जल्दी से रुई बिछाओ, मुझे ये अंडे रखने हैं, सोने के अंडे।
निरूपा अंडों को रुई में रख देती है और दोनों लेटकर उनको ही देखते रहते हैं।
निरूपा यार, वैसे क्या होगा इसमें यार? इसमें क्या सोने की चिड़िया निकलेगी?
सोने की चिड़िया नहीं होती पागल, सोने के अंडे देने वाली मुर्गी ज़रूर होती है। <laughs>
दोनों बातें करते करते सो जाते हैं। सुबह देखते हैं कि दोनों अंडे फूटे हुए पड़े हैं। सोने का कवर बिखरा पड़ा है। निरूपा और रवीश समझ नहीं पाते कि रात क्या हुआ।
रवीश, मैंने मना किया था इनको लाने को, लेकिन हमारी गलती की वजह से ये फूट गए।
<laughs> निरूपा अंडे फूटे नहीं हैं, उनमें से बच्चे बाहर आए हैं। क्योंकि अगर अंडे फूटे होते तो अंदर जो भी होता ना, यहीं पर पड़ा होता। चलो ढूंढते हैं कि इनके अंदर से कौन निकला है, क्योंकि जो भी निकला होगा अभी घर में ही होगा।
निरूपा और रवीश बहुत तलाशते हैं, लेकिन कुछ नहीं मिलता। आखिरकार दोनों थक कर बैठ जाते हैं
रवीश, हमने सच में गलती की थी इनको यहाँ लाकर।
निरूपा जो हो गया उसे भूल भी जाओ। चलो अब चलो, बाकी घर के काम करते हैं।
और दोनों घर के कामों में लग जाते हैं। रात को दोनों सोने जाते हैं। सोते सोते निरूपा को लगता है जैसे कोई उसके हाथों की उंगली को छेड़ रहा है। उसकी आँखें खुल जाती हैं, वो चिल्ला कर उठती है।
कि, कि क्या हुआ निरूपा? क्यों डर गई हो?
निरूपा बिना कुछ बोले एक तरफ़ इशारा करती है। रवीश उस तरफ़ देखता है तो दंग रह जाता है।
निरूपा ये तो सांप का बच्चा है। कहीं ये अंडे में से तो बाहर नहीं आया। लेकिन अंडा तो सोने का था लेकिन ये काला है।
ये शायद मुझे काट रहा था मेरी उंगली पर।
निरूपा सांप किसी को बिना वजह कुछ नहीं कहते। आ जाओ मेरे पास मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा।
रवीश, अंडे तो दो थे, फिर ये एक ही क्यों?
क्यों दोस्त, दूसरा कहाँ गया?
इतना सुनकर सांप रवीश की हथेली से फिसलकर नीचे गिर पड़ा और एक तरफ़ चलने लगा। दोनों समझ गए कि ये उनको उसके साथी के पास ले जा रहा है तो दोनों उसके पीछे पीछे चलने लगे।
रवीश, और कितना दूर लेकर जाएगा ये अब हमें? इतना दूर तो ले आया।
निरूपा, अब गलती भी तो हमारी थी ना, तो हमको ही इन दोनों को उनके घर छोड़कर आना पड़ेगा और उसके लिए हमें ढूंढना ही पड़ेगा। तो बस चलो चुपचाप।
सांप कुछ दूर और जाकर रुक जाता है। निरूपा देखती है कि वहाँ कोई घायल लड़की पड़ी है जो बेहोश है।
रवीश, मेरी मदद करो, इस लड़की के लिए पानी लेकर आओ।
रवीश भाग कर जाता है और एक पत्ते में पानी भरकर लेकर आता है। वो पानी को लड़की के चेहरे पर डालता है। लड़की को होश आ जाता है। होश आते ही लड़की चिल्लाती है, नागेश! निरूपा और रवीश डर जाते हैं।
कौन हो तुम?
मैं नाग कन्या नरगिश, मेरा नागेश कहाँ है?
मैं यहाँ हूँ नरगिश।
और वो सांप एक लड़का बनने लगता है। नागेश, तुम ठीक तो हो? उस तांत्रिक ने तुम्हें कुछ किया तो नहीं ना?
उसने मेरी सारी शक्ति मुझसे छीन ली। मैं बस कुछ ही पलों के लिए ये रूप ले सकता हूँ। नरगिश, उसने तुमको क्या किया?
नागेश, मेरी छोड़ो, क्योंकि अब मैं कुछ ही पल ज़िंदा रह पाऊँगी। मैं अपनी सारी शक्ति तुमको देती हूँ और नागेश, मैं तुमसे मिलने फिर आऊँगी।
नहीं नरगिश, मैं तुमको कुछ नहीं होने दूँगा। हम दोनों साथ रहेंगे।
नागेश, मेरी बात सुनो, तुम भोलेनाथ की पूजा करना। पाँच अमावस पूरी होते ही मेरी समस्त शक्ति तुम में प्रवेश कर जाएगी और मेरे शरीर को उठाकर रख देना। मैं जब अगले जन्म में तुमको मिलूँगी तो खुद के शरीर को देखकर ही सब कुछ याद कर पाऊँगी। मैं फिर अवतार लूँगी नागेश, नाग अवतार। नरगिश नाग अवतार लेने का वचन देकर नागेश को छोड़कर दूसरी दुनिया में चली जाती है और नागेश रोते रोते नरगिश को बाहों में लेकर बैठ जाता है। धीरे धीरे नरगिश का शरीर नाग शरीर में अवतरित होने लगता है और फिर से काली नागिन बनकर नागेश के हाथों में रह जाता है। निरूपा और रवीश होश संभाल कर नागेश के पास जाते हैं।
देखो, हम नहीं जानते कि तुम कौन हो, लेकिन दोस्त जो होता है ना, अच्छे के लिए ही होता है। दुखी मत हो।
नागेश, नरगिश ने जो कहा था अब वो करो और चलो नरगिश के इस रूप को संभाल कर रख दो।
बस एक नरगिस ही तो थी मेरी संसार में। उसने इसे भी मुझसे छीन लिया। अब मैं क्यों जियो? क्यों? <laughs> अरे वही तो बोलकर गई है कि वो फिर आएगी।
हाँ नागेश, वो आकर तुमको नहीं पाएगी तो क्या करेगी? तुमको जीना होगा नरगिश के लिए।
मैं उस तांत्रिक को ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा।
कौन तांत्रिक? क्या किया उसने?
मैं और नरगिश उस खंडर में रहते थे। एक दिन हम दोनों घूम रहे थे। तभी नरगिश ने देखा कि तांत्रिक घायल होकर दर्द से कराह रहा है। नरगिश उसको दर्द में पाकर उसकी मदद करने चली गई।
नागेश, इसको किसी सांप ने काटा है। जहर काफ़ी ज़्यादा है। ये तांत्रिक भी कोई शिव भक्त ही लगता है, इसलिए हमें इसकी रक्षा करनी चाहिए। नागेश ने उसकी जहर वाली जगह पर अपनी Nagmani रख दी, जिससे तांत्रिक का जहर उतर गया और वो बेहोश हो गया। नागेश, चलो यहाँ से, अब इसे होश आ जाएगा। वो दोनों वहाँ से चले गए, लेकिन तांत्रिक को ठीक होने के बाद उसके मन में Nagmani पा लेने की इच्छा जागी। कुछ दिन बाद वो फिर आया और अपनी तंत्र विद्या के ज़ोर से नरगिश को वश में करना चाहा, लेकिन नरगिश की शक्ति के आगे वो टिक ना सका और वापस चला गया, बीन बजा बजा कर। नागेश, चलो यहाँ से, वरना ये फिर आएगा। मुझे मेरी चिंता नहीं है, लेकिन मैं तुमको खोने से डरती हूँ।
नरगिश, लेकिन तुम तो जानती हो, मुझमें अभी Nagmani की इतनी शक्ति नहीं है। वही शक्ति है जो तुमने मुझे दी थी, बस ये रूप बदलने की। और तुमने ही तो कहा था कि मुझे यहीं पर रहकर शिव पूजा करनी होगी। अभी सात अमावस्या तक मुझमें भी शिव की कृपा से समझ शक्ति आ जाएगी।
नागेश, तुम बोल रहे हो तो ठीक है, लेकिन हमें अब सावधान रहना होगा। नागेश निरूपा और रवीश की तरफ़ देखकर बोला।
तांत्रिक जान गया था कि वो केवल तंत्र विद्या के वश से नरगिश पर विजय नहीं पा सकता, तो उसने कुछ लोगों का सहारा लेकर नरगिश को वश में करने की ठानी और वो फिर उस दिन वापस आया।
उसके वापस आने पर नरगिश बहुत ही गुस्सा हो गई और नरगिश ने उसे मार डालने की ठान ली। और फिर एक बार नरगिश और उसका आमना सामना हुआ। अरे तू साधु नहीं, पाखंडी है। तुझे जो शक्ति मिली है, तू उसका गलत उपयोग कर रहा है। मैं तुझसे तेरी साँसें और शक्ति दोनों छीन लूँगी।
हा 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 हा। अरे नादान नागिन, तू अभी काल गुरु की शक्ति को नहीं जानती। मैं तुझे और तेरी मणि दोनों को लेकर जाऊँगा और तू फिर वही करेगी जो मैं तुझसे करने के लिए कहूँगा। हा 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 हा
नरगिश क्रोध में भरकर एक भीषण नाग में अवतरित हो जाती है और एक विषैली फुंकार कालगुरु की तरफ़ छोड़ती है, लेकिन कालगुरु अपनी तंत्र शक्ति से गायब हो जाता है।
हा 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 हा। तू मुझे कुछ नहीं कर सकती। तू एक तुच्छ सी नागिन है। अभी बच्ची है तू मेरे सामने। हा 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 हा।
और एक शक्ति का गोला नरगिश की तरफ़ फेंकता है, जिसके वार से नरगिश घायल होकर फिर एक लड़की के रूप में ज़मीन पर गिर जाती है। नागेश ये देख नहीं पाता और नरगिश को बचाने कालगुरु के सामने आ जाता है।
कालगुरु, तुझे नरगिश को छूने से पहले मुझसे लड़ना होगा। हा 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 हा। अच्छा हुआ तू आ गया। तूने मेरा काम और भी आसान कर दिया बच्चे। हा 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 हा।
और पानी पड़कर नागेश के ऊपर फेंकता है। नागेश उसके इस वार से शक्तिहीन हो जाता है। कालगुरु, तेरी लड़ाई मुझसे है, नागेश से नहीं, रुक जा!
मेरी लड़ाई किसी से नहीं, मुझे बस वो Nagmani दे दे नागिन, नहीं तो तेरे नाग को अपने साथ ले जाऊँगा। ज़िंदा नहीं, मुर्दा। हा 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 हा।
और फिर से एक मंत्र भरी फूंक नागेश की तरफ़ फूंकता है और नागेश एक बच्चा सा सांप बन जाता है। रुक जाओ कालगुरु, तुमको जो चाहिए मैं दूँगी, लेकिन नागेश को छोड़ दो।
तेरा नाग तो शक्तिहीन हो गया है। अब ये नाग रूप से मनुष्य रूप कुछ ही समय तक ले पाएगा। अगर ज़्यादा देर रुका उसी मनुष्य रूप में तो ये ज़िंदा नहीं बचेगा।
कालगुरु नागेश को मंत्रों से एक सोने के अंडे में कैद कर देता है। नरगिश उसे अंडे से बाहर निकालने के लिए वापस नागिन रूप बनाकर अंडे पर फुंकार मारती है, लेकिन कालगुरु के मंत्रों की शक्ति ज़्यादा होने के कारण ऐसा नहीं कर पाती।
तो तू ऐसे नहीं मानेगी। ले, तेरे नाग को ही खत्म करता हूँ।
रुको कालगुरु, वचन दो कि Nagmani मिलने पर तुम मेरे नाग और मुझे छोड़कर चले जाओगे।
ठीक है नागिन।
नरगिश Nagmani को एक पत्थर पर प्रकट करती है, लेकिन Nagmani के बिना वो शक्तिहीन हो गई थी। उसके शरीर में अब ज़्यादा शक्ति नहीं बची, वो बेहोश सी हो गई। मौके का फ़ायदा उठाकर कालगुरु ने उसे अपने आदमियों से पकड़ने को कहा। नागेश को जैसे ही मानव ने छुआ तो उसकी शक्ति बिल्कुल छीन हो गई।
हा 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 हा। मैं तुझे भी अंडे में कैद करके अपने साथ ले जाऊँगा। हा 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 हा।
और नरगिश को भी सुनहरे अंडे में कैद करने के लिए मंत्र करता है।
हैं? ये क्या? जिसने नागिन को छुआ वो नाग बनकर मर रहे हैं? सच में बड़ी ताकत है इसमें।
काल गुरु मणि लेने मणि की तरफ़ जाता है, लेकिन देखता है कि किसी ने उसे पीछे से पकड़ लिया है।
अरे ओ बाबा, वो Nagmani मेरी होगी, तूने मेरे लोगों को भी मरवा दिया। मैंने कहा छोड़ मुझे, नहीं तो तुझे भी नाग बना दूँगा। तू ज़िंदा रहेगा तब ना।
और वो काल गुरु को उठाकर बाहर की तरफ़ फेंकता है।
काल गुरु घायल होकर दूर जा गिरता है। आदमी उस पर गोली चलाता है और गोली पाँव में लगती है। काल गुरु बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ़ जैसे जैसे नरगिश अंडे में बंद होने लगती है, वैसे वैसे Nagmani का प्रकाश कम होने लगता है और Nagmani अपनी रक्षा के लिए विषैली वायु फैलाने लगती है, जिससे डरकर आदमी भी भागने की कोशिश करता है और वो दीवार से टकराकर गिरकर बेहोश हो जाता है।
और उसके बाद तुम दोनों वहाँ आए। जो प्रकाश तुमने देखा वो Nagmani का ही था, लेकिन तुम उन दोनों को नहीं देख पाए क्योंकि वो दोनों बेहोश वहीं पड़े थे। जिन सांपों को तुमने दफन किया वो उनके ही आदमी थे, लेकिन नरगिश को छूने से वो नागरूप में बन गए और उनको नरगिश की शुद्ध आत्मा ने अच्छे नाग बना दिया। मुझे पता है जब नरगिश वापस जन्म लेगी तो वो ज़िंदा हो जाएँगे।
नागेश, वो Nagmani का फिर क्या हुआ?
बताता हूँ।
नागेश को कुछ बेचैनी होने लगी और वो फिर से छोटा सा नाग बनने लगा। रवीश, ये तो फिर से नाग बन गया, अब हम क्या करें?
इंतज़ार के अलावा भला कर भी क्या सकते हैं।
नागेश वापस घर की तरफ़ रेंगना शुरू कर देता है।
देखो, अभी तो हमें भी उसके साथ चलना चाहिए।
चलो। तीनों घर आ जाते हैं। रात होने के कारण तीनों सो जाते हैं। फिर सुबह होने पर
नागेश कहाँ चला गया निरूपा?
पता नहीं, कल तो यही था। पाँच अमावस्या बाद दोनों खंडर की तरफ़ चलने लगते हैं। अचानक से उनको किसी लड़की के चीखने की आवाज़ आती है।
बचाओ बचाओ!
दोनों तेज़ी से आवाज़ की तरफ़ भागते हैं, लेकिन जैसे ही उसके पास पहुँचते हैं तो देखते हैं कि एक लड़की को सांपों ने चारों तरफ़ से घेरा हुआ है। तभी नागेश वहाँ पहुँचता है और लड़की को अपनी बाहों में उठाकर सांपों के घेरे से बाहर ले आता है। नागेश को देखकर सभी सांप चले जाते हैं।
नागेश, तुम कहाँ चले गए थे? हम लोग तुमको ही खोज रहे थे।
नागेश उस लड़की के ऊपर लेटा हुआ उसे ही देखे जा रहा था और वो लड़की नागेश को। फिर अचानक लड़की बोली,
हटो अब।
कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रही हो?
मेरा नाम रजनी है। मैं तो बस यहाँ घूमने के लिए आई थी।
रजनी, बड़ा प्यारा नाम है, बिल्कुल तुम्हारी तरह ही।
प्यारे तो तुम भी बहुत लगते हो। धन्यवाद मुझे बचाने के लिए। वैसे तुमने अपने बारे में बताया नहीं कुछ।
मैं बताता हूँ, ये नागेश है, ये निरूपा है और मैं रवीश।
नागेश, तुम कहाँ चले गए थे बिना बताए?
कहीं नहीं दोस्तों। अच्छा छोड़ो उसे। अब मैं साथ ही रहूँगा तुम्हारे।
अच्छा मैं चलती हूँ। बहुत देर हो गई है घर से आए हुए।
कहाँ है तुम्हारा घर?
मुस्कुरा कर बोली
बड़ी जल्दी में हो जनाब।
और चलने लगती है। फिर अचानक पीछे पलटकर देखती है और बोलती है
वहीं थोड़ी दूर बरगद के पीछे।
और चली जाती है। नागेश उसको जाते हुए देखता रहता है।
नागेश गई वो अब।
अगली सुबह नागेश उठकर उसी जगह पहुँच जाता है जहाँ वो कल रजनी से मिला था। कुछ देर बाद रजनी भी वहाँ आ जाती है और बिना कुछ कहे नागेश के पास बैठ जाती है।
रजनी, नींद नहीं आई ना रात?
रजनी फिर हाँ में सर हिला देती है।
नागेश, क्या कर दिया है तुमने मुझे? रात भर तुम याद आते रहे, तुमसे मिलने का मन करता रहा।
अपना हाल तो सुना दिया, और जो तुमने किया है उसका क्या? ना सोने दिया ना खाने दिया। सच कहूँ तो अब तुम्हारा हो जाने को मन करता है, बस तुम्हारा।
और धीरे धीरे अपने हाथ को रजनी के हाथ पर रख देता है।
नागेश!
और धीरे धीरे आँखें बंद कर लेती है। दोनों एक दूसरे में खोए हुए थे। तभी नागेश को किसी के वहाँ आने की आहट होती है।
रजनी चलो यहाँ से, कुछ खतरा है।
नागेश रजनी को बोलता है।
ऐसा करो तुम घर चली जाओ, कल मिलने आऊँगा मैं।
नागेश रजनी को गले लगाकर उसे विदा करता है और वापस उसी जगह आकर देखता है।
अच्छा तो ये कालगुरु है, लेकिन इसका यहाँ आने का मकसद क्या था? क्यों आया ये यहाँ? आज फिर इस जगह पर किसी बड़े नाग की आने की गंध आ रही है। इसका मतलब वो आज फिर यहाँ आया था। उसको मेरे वश में आना ही पड़ेगा, फिर मैं उससे अपनी इच्छा पूर्ति कर सकूँगा। हा, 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 हा।
और वहाँ से वापस चला जाता है।
ये कालगुरु किसकी बातें कर रहा है? क्या वो मेरे बारे में जान गया है क्या? अगर हाँ तो कैसे? मुझे पता करना होगा।
नागेश ध्यान लगाकर बैठ जाता है और अपनी दिव्य दृष्टि से सब कुछ देखने लगता है।
अच्छा, तो उस दिन जो सांप रजनी को काटने आए थे वो कालगुरु के ही थे और वो मुझसे डरकर वापस चले गए थे, जिससे कालगुरु को यह अनुमान लगा कि कोई विशाल नाग से डरकर वो आए हैं और उसे मेरे यहाँ होने का आभास भी हो गया। हम्म, बदला तो मुझे भी लेना है तुझसे कालगुरु, लेकिन तेरे ही तरीके से। तुझे मेरी तलाश है और मुझे तेरी।
अगली सुबह कालगुरु उसी जगह पहुँच जाता है जहाँ नागेश और रजनी मिलते थे। नागेश रवीश और निरूपा के कारण जल्दी नहीं पहुँच पाता, क्योंकि उस दिन रवीश का जन्मदिन था और वो उसको भी मंदिर ले गए थे। लेकिन रजनी वहाँ पहुँच जाती है और नागेश के आने का इंतज़ार करने लगती है।
ये लड़की कौन है? मुझे इसमें नाग की छवि क्यों दिखाई दे रही है? कौन हो सकती है ये?
कालगुरु रजनी के पास जाने लगता है। उसे देखकर रजनी डर जाती है और वापस भागने लगती है।
रुक जा लड़की, तुझ पर जहरीले नाग का वास है।
रजनी नहीं रुकती तो वो रजनी को घायल करने के लिए त्रिशूल फेंकने ही वाला होता है। अचानक उसके सर पर कोई तेज़ी से वार करता है और वो बेहोश होकर गिर पड़ता है।
नागेश, तुम आ गए? कहाँ रह गए थे? तुम्हें पता है कितनी परेशान थी मैं तुम्हारे बिना, और ये पाखंडी पता नहीं क्यों मेरे पीछे पड़ गया। नागेश, ये मुझे बोला कि मुझ पर नाग का साया है।
नागेश रजनी को गले से लगा लेता है।
कुछ नहीं है रजनी, चलो तुम यहाँ से।
नागेश, हम कब तक ऐसे छुप छुप कर मिलते रहेंगे? नागेश, तुम शादी कर लो ना मुझसे।
शादी? मैं शादी नहीं कर सकता तुमसे रजनी। और वैसे भी मेरा भी कुछ काम बाकी है, पहले वो पूरा कर लूँ फिर।
नागेश, मेरी आँखों में देखो, क्या मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगती? भला क्या कमी है मुझमें?
कमी? और तुम में तुम में तो कमी हो ही नहीं सकती। तुम अनोखी हो, अलग हो सबसे, और उससे भी बड़ी बात कि दिल के करीब हो तुम मेरे।
ओ नागेश, बस भी करो, बस शुरू हो जाते हो तुम। अच्छा ये बताओ, तुमने जिसे मारा वो कौन था?
वो कालगुरु है, एक तांत्रिक, उसे किसी सांप की तलाश है। तुम उससे दूर ही रहना रजनी।
अरे पागल, मैं कोई सांप हूँ जो दूर रहूँ?
कहा ना, दूर रहना उससे बस।
ठीक है नागेश।
रजनी नागेश से मिलकर वापस जा रही होती है कि रास्ते में उसे कुछ आदमी पकड़कर तांत्रिक के पास उठा लाते हैं। काल गुरु उसे ध्यान से देखता है और बोलता है,
तुम तो नाग नहीं हो, लेकिन तुम में मुझे नाग क्यों नजर आता है? कौन है तू? मैं बताता हूं।
नागेश को देखकर कालगुरु अचंभित हो जाता है।
अच्छा, तो वो तू है जो इस लड़की के शरीर में रमा है। हा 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 हा। नाग का प्रेम, वो भी एक मानव कन्या से। हा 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 हा।
अब तो कोई कहीं नहीं जाएगा, तू भी नहीं। जैसे तेरी नागिन को मारा था वैसे ही आज तुझे भी मरना होगा। हा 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 हा। काल गुरु मत भूल कि तू आज भी गलत कर रहा है और बदला तो मुझे भी तुझसे लेना है काल गुरु। नरगिश को तूने नहीं मारा, नरगिश ने तुझे ताकतवर बनाने के लिए अपने प्राण दिए हैं। आज तू भी प्राणहीन होगा। तू अभी जानता नहीं है मेरी शक्ति को।
काल गुरु कुछ कर पाता उससे पहले ही नागेश एक विशाल नाग के रूप में आ जाता है। नागेश अपनी आंखों से काल गुरु की तरफ आग फेंकता है। काल गुरु उसके इस वार से बच जाता है। फिर नागेश उस पर विष की फुंकार मारता है। काल गुरु इस वार से बेहोश हो जाता है।
नागेश रजनी को लेकर वहां से चला जाता है।
तुम नाग हो? तुमने मुझे बताया क्यों नहीं?
रजनी, मैंने उस दिन तुमको बताना तो चाहा था, लेकिन तुमको खो देने के डर से बता नहीं पाया।
नागेश, प्रेम तो प्रेम होता है और वो मुझे तुमसे है। अब तुम कुछ भी हो, बस मेरे हो और मैं तुम्हारी। नागेश, ये नरगिस कौन थी और कहाँ गई अब?
रजनी, वक्त आने पर मैं तुमको सब कुछ बताऊंगा, लेकिन तब तक तुम मुझसे कुछ नहीं पूछोगी इसके बारे में।
नागेश, तुम इस तांत्रिक को चाहते तो मार सकते थे, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया, क्यों?
रजनी, मैं इसे चाहकर भी नहीं मार सकता,
लेकिन क्यों नागेश?
क्योंकि इसके पास Nagmani है।
लेकिन जिसके पास Nagmani होती है वो तो बहुत शक्तिशाली बन जाता है।
हाँ, लेकिन नरगिश बहुत शक्तिशाली थी और ये उसकी Nagmani को तब तक उपयोग में नहीं ला सकता जब तक किसी इच्छाधारी नाग को पकड़कर ये मणि तक नहीं ले जाता। अगर इसने ऐसा कर दिया तो वो नाग और Nagmani दोनों उसके गुलाम हो जाएंगे और इसीलिए ये मुझे पकड़ना चाहता है।
मैं तुमको कुछ नहीं होने दूंगी नागेश। लेकिन नागेश, अगर इससे वो Nagmani वापस ले ले तो?
लेकिन इसे वापस लेगा कौन? इसने Nagmani को ऐसे मंत्रों से बांध दिया है कि कोई भी सांप बिना इसकी मर्जी के उस तक पहुंच भी जाएगा तो जलकर भस्म हो जाएगा। उस तक या तो नरगिश ही जा सकती है या कोई मानव।
नागेश, क्या मैं जा सकती हूँ?
कैसी बातें कर रही हो? मैं तुमको खोना नहीं चाहता। तुमको कुछ हो गया तो?
नागेश, मैं तुमको पाना चाहती हूँ, इसके लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े।
कुछ तो तब करेगी ना जब ये जिंदा बचेगा। हा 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 हा। कालगुरु, तुम फिर आ गए?
हा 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 हा। हाँ तुझे क्या लगा कि तू ही शक्तिशाली है? अरे मैंने तो तुच्छ सा नाग समझकर तुझ पर अपनी शक्ति का प्रयोग ही नहीं किया। देखना चाहता है मेरी शक्ति तो देख।
काल गुरु मंत्र फूंक कर नागेश को नाग बनाकर अपने वश में करके ले जाता है।
रजनी उसको रोकती है तो वो रजनी को मूर्छित करके चला जाता है। रजनी होश में आकर बोलती है,
मैं तुम्हारे पास आ रही हूँ नागेश।
से तुच्छ से नाग, अब मैं तुम पर मंत्र क्रिया करके तुमको Nagmani के पास ले जाऊँगा और Nagmani हमेशा के लिए मेरी और तुम भी। मैं तुमको ज़्यादा इंतज़ार नहीं कराऊँगा। बस दो दिन में मेरी पूजा खत्म और मैं दुनिया पर राज करूँगा, राज। हा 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 हा।
इतना कहकर कालगुरु वहाँ से चला जाता है और पूजा के लिए बैठ जाता है। इधर रजनी नागेश को खोजते खोजते रवीश और निरूपा के साथ वहाँ आ जाती है।
नागेश कहाँ होगा? हम उसे ढूंढेंगे कैसे?
रवीश, निरूपा सुनो, उसने नागेश को छोटा सा नाग बनाकर यहीं कहीं छुपा रखा है, उसे खोजना है बस।
तीनों अलग अलग रास्ते चले जाते हैं। तभी रजनी के कानों में कालगुरु के शिष्यों के बात करने की आवाज़ आती है।
अरे तुमको पता है, हमारे गुरुदेव ने उस नाग को पिटारे में बंद कर लिया है और वो जल्दी Nagmani को पाकर सबसे शक्तिशाली बन जाएँगे। लेकिन गुरुदेव ने नाग को रखा कहाँ है? वहीं जहाँ वो बाकी सांपों को रखते हैं। लेकिन गुरुदेव ने कहा है कि कोई भी वहाँ जाना नहीं चाहिए। अगर किसी ने उस पिटारे को खोल दिया तो नाग की शक्ति वापस आ जाएगी और गुरुदेव के मंत्रों का प्रभाव भी खत्म हो जाएगा।
रजनी जल्दी से रवीश और निरूपा को खोजती है और उनको ये सब बात बता देती है। तीनों वहाँ चले जाते हैं जहाँ कालगुरु सांपों को रखता था।
हमारा नागेश कौन सा है? ये कैसे पता लगाएँ?
हम सारे सांपों को ही खोल देंगे, जो भी होगा देखा जाएगा।
निरूपा एक सांप का पिटारा खोलती है तो सांप निरूपा को डस लेता है और वो बेहोश होकर गिर जाती है
निरूपा, क्या हुआ?
और निरूपा को संभालता है।
मेरी फ़िक्र मत करो, तुम नागेश को बचाओ।
रवीश रोते रोते बाकी के पिटारे खोलने लगता है। सब सांप इधर उधर भागने लगते हैं। उनमें से एक सांप रवीश को भी डस लेता है। रजनी रवीश को पकड़ने के लिए आगे बढ़ती है।
रवीश, क्या हुआ?
रवीश बोलता है,
रजनी, तुम सारे सांपों को जल्दी आज़ाद करो, जाओ।
रजनी सांप को आजाद करने लगती है, लेकिन उसे भी सांप डस लेता है।
नागेश कहाँ हो तुम?
और जहर रजनी पर असर करने लगता है, लेकिन रजनी जहर से चक्कर खाते खाते हिम्मत करके पिटारा खोलती जाती है और आखिर में गिर जाती है। लेकिन नागेश का पिटारा भी खुल चुका होता है। नागेश निरूपा और रवीश के विष को अपने अंदर ले लेता है और फिर रजनी के पास आकर उसके पांव पर जहां सांप ने काटा था वहां अपने होंठ रखकर उसका विष भी निकाल लेता है। लेकिन इतना जहर नागेश सहन नहीं कर पाता और वापस नाग बनकर बेहोश हो जाता है। रजनी आंखें खोलकर बोलती है,
नागेश, नागेश,
नागेश ने हमारा विष अपने अंदर ले लिया है और ये बेहोश हो गया। रजनी नागेश को उठाकर भागने लगती है।
चलो यहाँ से।
नहीं, ये नहीं हो सकता। किसी ने मेरे सांपों को मार दिया, मेरी तपस्या भंग हो गई।
और उठकर उस कोठरी में जाता है तो देखकर गुस्से से भर जाता है। फिर अपने मरे पड़े दोनों सांपों को देखकर बोलता है,
तो उस लड़की ने नाग को चुरा लिया और उस नाग ने मेरे सांपों को मार दिया। मैं तुमको नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा।
कालगुरु योग विद्या से आंखें बंद करके उसको भागते हुए देखता है और अपनी शक्ति का प्रयोग नागेश पर करने लगता है।
रुको, नागेश को ठीक करने के लिए कुछ तो करना होगा।
और नागेश को जमीन पर रख देती है, लेकिन कालगुरु की शक्ति से नागेश उड़कर वापस चलने लगता है। तीनों नागेश के पीछे भागने लगते हैं। नागेश जाकर कालगुरु के पास गिरता है।
कहाँ जा रहा है पागल नाग? तुझे अनुमान नहीं है मेरी ताकत का। अरे तुझ में जो जहर गया है वो ही तेरे प्राण लेने के लिए काफी है, लेकिन मुझे तेरी जरूरत है, इसीलिए बचाना पड़ेगा तुझे।
कालगुरु उस पर मंत्र से विष की फूंकार मारता है, जिससे नागेश का जहर उतर जाता है और वो मानव रूप में तड़पने लगता है।
बस बहुत हुआ, अब मैं आज ही Nagmani से तेरा स्पर्श कराऊंगा।
कालगुरु अपने शिष्य की तरफ देखकर बोलता है,
इसे उठाकर Nagmani के सामने बांध दो।
और वो उसे Nagmani के सामने बांध देते हैं।
मैं अपने प्राण दे दूंगा, लेकिन तुझे उस Nagmani को पाने नहीं दूंगा। तू अपने प्राण देगा, वो भी अपनी मर्जी से। मूर्ख नाग, ये मत भूल कि इच्छाधारी नाग आत्महत्या नहीं कर सकते। वो अपनी मर्जी से रूप बदलते हैं, अपनी मर्जी से मरते नहीं हैं।
कालगुरु तंत्र विद्या करने लगता है। नागेश और भी तड़पने लगता है। रजनी, रवीश और निरूपा वहां आ जाते हैं। रवीश पत्थर उठाकर कालगुरु के शिष्यों के सर पर मारता है और वो इस चोट से मूर्छित हो जाते हैं।
तुम फिर आ गए, तुम ऐसे नहीं मानोगे।
और रवीश को तंत्र विद्या से उठाकर पटक देता है और रवीश उठ नहीं पाता।
निरूपा को कालगुरु सांपों की रस्सी में बाँध देता है। रजनी कालगुरु के पीछे आकर खड़ी होती है और उसी के त्रिशूल से उस पर वार करती है। कालगुरु दूर जाकर गिरता है और उठकर वापस रजनी पर मंत्र फेंकता है। रजनी उसके इस वार से बच जाती है और वो शक्ति पीछे बंधे नागेश के शरीर पर चली जाती है और रजनी गुस्से से कालगुरु के पास आकर उसे मारना चाहती है।
तुझको मरना ही है तो जा, मर।
तो वो रजनी को उठाकर फेंकता है और रजनी Nagmani के ऊपर जा गिरती है। कालगुरु के गुस्से से रजनी का Nagmani से स्पर्श उसकी शक्ति को खत्म कर देता है। कालगुरु नागेश की तरफ़ घूमता है।
अब कोई तेरे रास्ते में नहीं आएगा। सही कहा तूने कालगुरु, क्योंकि अब तू ज़िंदा ही नहीं रहेगा। हा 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 हा। कौन मारेगा मुझे? तू या ये नागों में बंधी हुई बच्ची? हा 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 हा। तुझको मारेगी नरगिश।
कालगुरु के पीछे रजनी भयंकर नागिन में बदलने लगती है। एक विशाल नागिन। नरगिश की आँखें आज पूरी तरह लाल थी। वो कालगुरु को अपने मुँह में पकड़कर अपने शरीर को विशाल करने लगती है। इतना विशाल कि नरगिश फन से पकड़े पकड़े अंतरिक्ष में पहुँच जाती है और कालगुरु को वहाँ फेंकती है। नरगिश वापस लड़की बन जाती है। निरूपा और नागेश को कालगुरु के बंधन से मुक्त करती है। नरगिश नाग कन्या बनकर। नागेश, मैं वापस आ गई हूँ। अब मैं तुमको कहीं नहीं जाने दूँगी। कोई हमें अलग नहीं कर सकता इस बार। पर नागेश, मुझे याद कैसे आया? मैं रजनी से नरगिश कैसे बनी? ये शक्ति मुझमें दोबारा कैसे आई?
नरगिस, जब तुम्हारा स्पर्श Nagmani से हुआ तो उसकी शक्ति से तुम्हें सब याद आया। मैंने तुम्हारे उस नागिन के रूप को भी संभाल कर रखा हुआ था, जिससे तुम लड़की से नागिन रूप ले सको दोबारा।
क्या तुम जानते थे नागेश कि मैं रजनी नहीं, तुम्हारी नरगिश हूँ?
हाँ, हम जब पहली बार मिले मैं तो तभी जान गया था, और अगर तुम्हें बताता तो तुम मेरा विश्वास नहीं करती, इसीलिए तुमको नहीं बताया।
नागेश के शरीर में जलन होने लगती है। उसको ऐसा लगता है जैसे उसके प्राण निकलने वाले हों।
नरगिस, शायद इस बार भी हमारा मिलन नहीं हो पाएगा। मैं अब भी तुम्हारा नहीं हो पाऊँगा।
नहीं नागेश, ऐसे मत बोलो। तुम मेरे हो और मेरे ही रहोगे। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूँगी। नागेश बेहोश हो जाता है और गिर जाता है। नरगिश उसको आराम से उठाकर अपनी गोद में रखकर बैठ जाती है। आखिर ये दुनिया इतनी जालिम क्यों है? सिर्फ़ अपने लालच को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है, पर इस बार नहीं। अगर मुझे तुम्हें पाने के लिए भगवान से भी लड़ना हो तो मैं लड़ूँगी, पर मैं अपने प्यार को वापस पाकर रहूँगी। तभी निरूपा और रवीश नरगिश के पास आते हैं और निरूपा नरगिश के कंधे पर हाथ रखते हुए बोलती है,
नरगिश, नागेश फिर हमसे दूर चला गया। देखो, वो फिर से सांप बन गया। नागेश के नाग रूप को अपनी गोद में पड़ा देख नरगिश बहुत रोती है।
नहीं नागेश, नहीं, तुम इस बार मुझसे दूर नहीं जा सकते, वरना मैं भी ज़िंदा नहीं रहूँगी। नागेश, मैं तुमको लेने आ रही हूँ नागलोक। अब ये दुनिया इंतकाम देखेगी, एक नागिन का इंतकाम।
नरगिश भूलोक से नागलोक की तरफ़ निकल पड़ती है। इधर कालगुरु अंतरिक्ष में घायल हालत में भटकता हुआ।
गुरुदेव गुरुदेव, मेरी सहायता करो। गुरुदेव, आपके शिष्य कालगुरु को आपकी ज़रूरत है। गुरुदेव।
कालगुरु का विलाप और मदद मांगने के संकेत उसके गुरु काल भैरव तक पहुँचते हैं।
कालगुरु, शिष्य कहाँ हो तुम? इतने परेशान क्यों हो? बताओ मुझे।
अपने मंत्र की शक्ति से काल गुरु के शरीर को अपने पास खींच लेते हैं। काल गुरु काल भैरव के चरणों में।
रक्षा गुरुदेव, रक्षा। उठो शिष्य कालगुरु।
अपने हाथों को जैसे ही काल गुरु को उठाने के लिए उनको स्पर्श करते हैं, उनको सारी घटना पता चल जाती है।
कालगुरु, ये सब क्या है? जिसको तुम अपने वश में करना चाहते थे, वो एक सच्ची नागिन और एक सच्ची प्रेमिका है। तुमने उसकी शक्ति को तो वश में कर लिया, पर उसके प्रेम की शक्ति से हार गए तुम। गुरुदेव, मुझे मणि चाहिए, चाहे उसके लिए मुझे अपने प्राण ही क्यों ना देने पड़े। शिष्य काल गुरु, उस मणि को तुम तभी प्राप्त कर सकते हो जब नाग और नागिन का मिलन हो चुका हो, लेकिन तुमने ये नहीं होने दिया। और दूसरी बात, जितना अधिकार तुम्हारा है ज़िंदगी जीने का, उतना ही उनका भी है। गुरुदेव, तुम मुझे मेरे मार्ग से भटका रहे हो। मुझे लगा था तुम मेरी मदद करोगे Nagmani पाने में, पर तुम तो कायर निकले। शिष्य, वीरता किसी के प्राण छीनने में नहीं है, बल्कि प्राण प्रदान करने में है। और तुम जिस मार्ग पर चल रही हो, उससे सिर्फ़ तुम्हारे ही प्राण खतरे में है। एक नागिन सब सहन कर सकती है, पर अपने नाग से जुदाई नहीं। ये फालतू के उपदेश नहीं चाहिए गुरुदेव मुझे। मुझे सिर्फ़ मार्ग बताइए, मार्ग। जब तुम्हारा लालच तुम्हारी समझदारी पर हावी हो ही गया है तो तुम्हारा गुरुदेव होने के नाते मुझे तुम्हें मार्ग बताना ही होगा। तुम जाकर नाग तप करो, उसके पूर्ण होने पर तुम्हें ऐसी शक्ति आ जाएगी कि तुम किसी भी नाग को वश में कर पाओगे। नाग तप, इसकी कितनी अवधि है गुरुदेव? तप की कोई अवधि नहीं होती। जब तक तुमको वो शक्तियाँ नहीं मिलती, तब तक तप करना ही होगा। ठीक है गुरुदेव, Nagmani को पाने के लिए मैं कुछ भी करूँगा, कोई भी तप करूँगा।
और वहाँ से चला जाता है। नरगिश नागलोक के द्वार पर पहुँच जाती है।
ठहरो।
नरगिश को आवाज़ आती है।
कौन है जो मेरे मार्ग के बीच में आ रहा है? सामने आओ, क्यों रोक रहे हो मुझे?
नरगिश के सामने नागलोक द्वार पर एक बड़ा सा नाग खड़ा था।
मैं द्विज हूँ, यहाँ का पहरेदार हूँ। मेरी आज्ञा के बिना कोई अंदर नहीं जा सकता।
ठीक है, पर आप मेरे रास्ते में मत आइए, वरना बेवजह आपको अपने प्राण गंवाने पड़ सकते हैं। मैं अब सही गलत नहीं सोचूँगी, बस मुझे मेरे नाग को वापस पाना है।
लगता है तुम्हें प्राण गंवाने पड़ेंगे। तुम मेरी शक्ति से अनजान हो नागिन।
और द्विज अपने विष की फुंकार नरगिश पर डालता है। नरगिश को क्रोध आ जाता है और वो अपनी क्रोधित आँखों से द्विज को भस्म कर देती है। भस्म में से एक लड़का हाथ जोड़े निकलता है।
हे नागदेवी शांत, आप बहुत बहादुर हो। मैं केवल आपकी परीक्षा ले रहा था और ये सब करने के लिए मुझे मेरे गुरु नाग गुरु नागार्जुन से आदेश मिला था। नागलोक में आपका स्वागत है देवी।
और वो लड़का गायब हो जाता है। नरगिश नागलोक में प्रवेश करती है और नाग गुरु के पास चली जाती है।
नरगिस, मैं जानता हूँ आप किस उद्देश्य से नागलोक आई हो, पर प्राण ही नागेश को प्राण लौटाना हमारे वश में नहीं है।
नहीं गुरुदेव, कृपया ऐसा ना बोले। बिना अपने नाग के मैं भी अपने प्राण त्याग दूँगी।
हम तुम्हारे सच्चे प्रेम की शक्ति को जानते और समझते हैं और कोई भी नागिन ये बर्दाश्त नहीं करेगी कि वो अपने नाग से अलग हो।
कोई तो उपाय होगा गुरुदेव। नागेश को पाने के लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। कृपया सहायता करें मेरी।
हाँ एक रास्ता है, पर बहुत कठिन है, इतना आसान नहीं है।
अगर मुझे यमलोक भी जाना पड़े तो भी मैं वहाँ चली जाऊँगी। अपने नागेश को वापस जीवित करूँगी मैं।
ठीक है तो एक काम करो, तुम नागदेव नागार्जुन के पास जाओ, वो ही तुम्हें रास्ता बता सकते हैं कोई।
नागदेव नागार्जुन कौन है वो और कहाँ मिलेंगे वो मुझे?
हाँ नागदेव, देखो वो मूर्ति, वही नागार्जुन की मूर्ति है। अगर तुमने इन्हें प्रसन्न कर लिया तो ये तुम्हारी सहायता ज़रूर करेंगे।
नरगिश नागदेव की पूजा करती है, परंतु वो प्रकट नहीं होते।
हे नागदेव, अगर आप मेरे सच्चे प्रेम की शक्ति से प्रसन्न नहीं हैं, तो आज मैं अपने प्राण आपके चरणों में अर्पित करती हूँ।
और अपना सर वो नाग की मूर्ति पर मारने लगती है। नरगिश के सिर से खून निकलना शुरू हो जाता है। तभी उसको एक आवाज़ सुनाई देती है। नरगिश देखती है, पत्थर की मूर्ति एक विशाल सांप बन चुकी है।
हे नागदेव, मुझे मेरे नागेश से मिलाने की कृपा करें, उसके प्राण वापस लौटा दीजिए।
नरगिस, तुम्हें तुम्हारा नागेश ज़रूर मिलेगा, लेकिन उसके प्राण लौटाना मेरे वश में नहीं है।
नागदेव ऐसा ना बोले, बिना प्राण लौटाए मुझे मेरा नागेश कैसे मिलेगा?
नरगिस काल गुरु ने उसके प्राण उसके जिस्म से निकाल तो लिए, पर उसके जीवन काल की अवधि अभी खत्म नहीं हुई है।
तो कहाँ है मेरा नागेश गुरुदेव?
वो एक मानव शरीर में जन्म ले चुका है, तुम्हें उसकी तलाश करनी होगी, लेकिन
लेकिन गुरुदेव,
लेकिन नरगिस उसको पुराना कुछ याद नहीं होगा। वो कौन है सब कुछ भूल चुका होगा। तुमको भी। वो एक साधारण इंसान की तरह जीवन जिएगा।
तो गुरु, मुझे मेरा नागेश और उसका प्यार कैसे मिलेगा दोबारा?
प्रेम की शक्ति से। नरगिस, प्रेम शक्ति एक ऐसी शक्ति है जिसके सामने बड़े से बड़ा भगवान भी झुक जाता है। वो सब शक्ति से बढ़कर होती है।
मैं कुछ समझ नहीं पाई गुरुदेव।
तुमको उसको दोबारा अपने प्रेम वश में करना होगा, एक मानव कन्या की तरह। तुमको उससे विवाह करना होगा, उसके बाद ही उसको सब याद आएगा।
लेकिन मुझे वो कहाँ और कैसे मिलेगा गुरुदेव?
नरगिस, नागेश अभी बच्चा है, उसे अभी कुछ समझ नहीं है। जब तक वो बड़ा नहीं हो जाता थोड़ा सा, तुम यही नागलोक में रहो और तपस्या करो। उस तपस्या से तुमको दिव्य दृष्टि प्राप्त होगी, जिससे तुम नागेश और होने वाली सारी घटनाओं को देख सकोगी।
जो आज्ञा गुरुदेव।
नरगिस, तुमको अभी बहुत इंतज़ार करना होगा नागेश को पाने के लिए।
इतना बोलते ही नाग फिर से मूर्ति बन जाता है। कुछ साल बाद नरगिस को एक आवाज़ आती है। उठो नरगिस, तुम्हारी तपस्या पूर्ण हुई। नरगिस आँखें खोलती है और बोलती है, जय नागदेव।
तुमको दिव्य दृष्टि प्राप्त हो चुकी है नरगिस, तुम नागेश के पास जाओ, लेकिन याद रखना, नागेश को तुम्हारे नागिन होने की सच्चाई बिल्कुल पता ना चले।
लेकिन कभी ना कभी तो उसको पता चल ही जाएगा गुरुदेव।
हाँ नरगिस, जब उसको दोबारा तुमसे प्रेम होगा, सच्चा प्रेम, उसके बाद ही सच्चाई आएगी सामने। उसके बाद तुम दोनों कभी एक दूसरे से अलग नहीं होगे।
नरगिस नाग गुरु को नमन करके नागेश की तलाश में चल देती है। नागेश एक सत्रह साल का सुंदर लड़का बन चुका है, जो अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था।
विजय, तुम ही उस बॉल को उठाकर लाओ अब उस झाड़ी में से, तुमने उसको गिराया है वहाँ। ठीक है, लाता हूँ। तुम लोग हर बार ऐसा करते हो, हर बार मुझे ही जाना पड़ता है।
विजय झाड़ी की तरफ़ चल देता है।
उफ, ना जाने किधर गए।
विजय झाड़ी में हाथ डालता है और एक सांप की पूंछ पकड़कर बाहर खींच लेता है। सांप उसको डस लेता है
अरे विजय को सांप ने डस लिया, चलो जल्दी उसके घर बताते हैं।
और अब घर की तरफ़ भागते हैं। तभी वहाँ नरगिस अवतरित होती है। वो भागकर विजय को अपनी गोद में लिटा लेती है। तुमको कुछ नहीं होगा नागेश, मेरा मतलब विजय। उसके हाथ के तरफ़ अपना जीभ रखने ही वाली होती है कि उसको एक आवाज़ आती है। ऊपर आसमान की तरफ़ देखकर बोलती है, नागदेव, आप?
हाँ नरगिस, मैं तुमको नागेश के साथ रहने की एक तरकीब देता हूँ, बस तुम मेरा साथ दो।
इतना बोलकर नागदेव एक सपेरा बन जाते हैं। नरगिस भी समझ जाती है, वो भी एक सुंदर सी लड़की बन जाती है।
जिसकी आँखों की चमक बहुत ही प्यारी थी और देखने में बिल्कुल परी जैसी। तब तक विजय की माँ, विभा और पति भी वहाँ भागते भागते आ जाते हैं। महाराज, मेरे बेटे की रक्षा करे।
शांत रहो देवी, इसको तो मेरी बच्ची ही ठीक कर देगी।
ऐसा बोलकर नरगिस की तरफ़ इशारा करते हैं। नरगिस विजय के हाथ से सारा जहर निकाल देती है। विजय को होश आने लगता है। हे महाराज, धन्य हैं आप। चलिए हमारे घर विश्राम करने के लिए।
हमें तो अभी कुछ जड़ी बूटी लेने के लिए जाना है। अगर आप हमारी मदद करना चाहती हो तो मेरी इस बेटी को कुछ दिन के लिए अपने पास रख लीजिए। मैं वापस आते वक्त इसको लेकर चला जाऊँगा।
जो आज्ञा महाराज, हाथ जोड़ते हुए बोलती है, बेटी, तुम्हारा नाम क्या है? जी, मेरा नाम महक है। महक, कितना प्यारा नाम है। जितना प्यारा नाम, उससे भी सुंदर हो तुम। चलो महक हमारे साथ। सब घर चल देते हैं। विजय की चाची रेखा अपने पति सुंदर और बेटी नंदनी के साथ दौड़कर गेट पर आती है। क्या हुआ दीदी विजय को? विजय को देखकर बोली, कुछ नहीं, सांप ने काट लिया था, लेकिन अब सब ठीक है। महक की तरफ़ देखकर बोलती है, ये लड़की कौन है? इसकी वजह से तो विजय ठीक हुआ है। तुम उस कमरे में अपना सामान रख दो महक, अब से वो तुम्हारा कमरा। महक अपने कमरे की तरफ़ चल देती है और अपने काम में लग जाती है, लेकिन चाची को ये बात रास नहीं आती। अपने कमरे में जाकर, ये पता नहीं किसको उठाकर ले आए हैं, इसका भी काम मुझे ही करना होगा। क्या मैं कोई नौकरानी हूँ उस घर की?
अरे रेखा, तुम परेशान मत हो, बस कुछ ही दिन की बात है। फिर मैं अपने भाई, उसकी बीवी और बच्चे को मार दूँगा। फिर सारी जायदाद की मालकिन तुम ही हो।
तुम तो कब से यही बोलते आ रहे हो, आज तक तो कुछ हुआ नहीं तुमसे।
चलो देखो फिर, अब इस लड़की से ही शुरू करते हैं।
क्या शुरू करते? तुमसे कुछ नहीं होगा, बस मेरी ही जान आफत में पड़ी है।
ये लो जहर, उस लड़की के खाने मिला कर देना और बोल देंगे उसको सांप के उस जहर ने ही मार डाला जो उसने पिया था।
शाम को सब खाने के लिए बैठ जाते हैं। रेखा चुपके से महक के खाने में जहर डाल देती है। महक, तुम मेरी दोस्त बनोगी? हाँ, क्यों नहीं, मैं तो वैसे भी अकेली ही हूँ। तभी विजय बीच में बोलता है, मेरी भी दोस्त बनोगी? हाँ, हम सब अब से दोस्त हैं। महक, लो जल्दी से खाना लो, जब से आई हो कुछ नहीं खाया तुमने। मैं भी महक के साथ खा लेती हूँ। और उसके पास बैठ जाती है। तुम अपना खाना खाओ चुपचाप, नंदनी को डांटते हुए बोली। कोई नहीं रेखा, खाने दो। रेखा और सुंदर इससे पहले कुछ कर पाते, नंदनी जहर वाला खाना खा लेती है। लो महक, मैंने खा लिया, तुम भी खा लो, बहुत स्वादिष्ट है। इतना बोलकर नंदनी चक्कर खाकर गिर जाती है।
रेखा विभा दौड़कर नंदिनी के पास आते हैं।
क्या हुआ मेरी बच्ची को?
महक की तरफ़ गुस्से से देखकर बोलती है।
क्या किया तुमने मेरी बेटी के साथ? विभा,
नंदिनी का हाथ पकड़कर बोलती है।
रेखा, इसको तो बहुत तेज बुखार है। शायद बुखार की वजह से ही इसको चक्कर आ गया होगा। चलो इसको उठाकर कमरे में लेकर चलते हैं। नहीं दीदी, मुझे लगता है इस लड़की ने कुछ किया है मेरी बेटी के साथ। तुम ऐसा क्यों बोल रही हो रेखा?
तभी नंदिनी को होश आ जाता है।
क्या हुआ माँ, रो क्यों रही हो आप? सब ठीक तो है ना? हम तो ठीक है, पर तू ठीक है मेरी बच्ची? पता है कितना डर गई थी मैं। हे भगवान, तेरा धन्यवाद मेरी नंदनी की रक्षा करने के लिए।
रेखा ये सब बोलकर महक की तरफ़ देखती है और महक एक हल्की सी मुस्कान देकर चली जाती है। रेखा फिर मन ही मन सोचती है, आखिर ये सब हुआ कैसे? उधर महक पुरानी सारी घटना याद करती है
महक, लो खाना लो।
और जहर वाले खाने की थाली महक को देकर चली जाती है। महक थाली पकड़ती है और जैसे ही खाने को देखती है, अपनी दिव्य दृष्टि की शक्ति से खाने में पड़े जहर का पता लगा लेती है। वो अपनी आँखों की शक्ति से ही जहर का प्रभाव कम कर देती है। अब आगे
चलो महक, सोने चलते हैं। नंदनी, तुम इसके साथ नहीं सोओगी, चुपचाप हमारे कमरे में चलो, वहाँ लेटना तुम। ठीक है।
उदास होकर चली जाती है।
तुमने तो बोला था वो जहर लड़की को मार देगा, लेकिन उसे तो कुछ हुआ ही नहीं। तुम्हारी बेवकूफी से हमारी बेटी की जान खतरे में पड़ सकती थी।
अच्छा हुआ जहर का असर नहीं हुआ, कम से कम हमारी बेटी ठीक है।
कहीं इस लड़की को कोई जादू टोटका तो नहीं आता। वैसे भी वो तांत्रिक के साथ रहती थी।
हाँ, हो सकता है।
ये सब बातें करके दोनों सो जाते हैं। सुबह होने पर महक बाहर से आती है।
अरे महक, तुम इतनी सुबह कहाँ से आ रही हो?
वो मैं मंदिर गई थी, मुझे रोज मंदिर जाने की आदत है।
अरे ये तो अच्छी आदत है, चलो आओ सबके साथ नाश्ता कर लो।
रेखा चाय लेकर आती है और बोलती है।
दीदी, अगर आपको बुरा ना लगे कुछ बोलूं मैं? हाँ बोलो रेखा, तुमको पूछने की क्या जरूरत है, बताओ क्या बात है। दीदी, वो मैं अकेले इतने बड़े घर का काम करते करते बहुत थक जाती हूँ। अब मेरी तबीयत भी खराब रहने लगी है, तो मैं सोच रही थी कि महक मेरी थोड़ी मदद कर दिया करेगी, लेकिन
इतना ही बोलती है कि महक बीच में बोल पड़ती है। हाँ क्यों नहीं, वैसे भी मुझे खाली बैठना पसंद नहीं है, काम करने की आदत है मुझे।
महक, तुम सच में काम करना चाहती हो तो ठीक है, पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं है तुम पे, ओके?
जी आंटी जी, कोई दिक्कत नहीं है मुझे।
माँ, मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने जा रहा हूँ।
नहीं, अभी मत जाओ।
महक बेटा, क्या हुआ? क्यों मना कर रही हो विजय को?
कुछ नहीं, वो बस ऐसे ही मुँह से निकल गया।
महक, जल्दी से चाय पीकर मेरे पास आओ, मैं तुमको काम समझा देती हूँ।
महक चाय पीते पीते पसीने से लथपथ हो गई थी। उसको पहले ही विजय के साथ होने वाली घटना का पता लग गया था।
महक, कुछ परेशान लग रही हो तुम। तबीयत तो ठीक है तुम्हारी, या कोई और बात हो तो तुम मुझे बता सकती हो।
नहीं आंटी जी, कुछ नहीं है ऐसा, मैं अभी आती हूँ।
और उठकर बाहर की तरफ़ भागती है और बाहर जाकर नागिन बन जाती है। उधर विजय अपने दोस्तों के साथ घूम रहा था। अचानक उसको जंगल से कुछ आवाज़ आती है तो वो दौड़कर अकेले ही जंगल की तरफ़ भागता है। कुछ लड़के उसके सामने खड़े थे।
कौन हो तुम लोग?
बेटा तेरी मौत है हम। <laughs>
मैंने क्या बिगाड़ा है तुम लोगों का?
हमारा तो कुछ नहीं, हमें तो पैसे मिले हैं इस काम के।
पैसे? किसने दिए तुमको? कौन मुझे मारना चाहता है?
तेरे सवालों के जवाब नहीं देने आए हैं हम, बस इतना बता सकते हैं कोई तेरा अपना ही है जो पैसे दिया हमें।
सब लड़के विजय को चारों तरफ़ से घेर लेते हैं।
प्लीज़ जाने दो मुझे, आपको कोई गलत फहमी हुई है।
हमें कोई गलतफहमी नहीं हुई बेटा, हम जाने देंगे तुझे, पर घर नहीं, शमशान। <laughs>
लड़के विजय पर हमला करते हैं और एक लड़का विजय के पैर में हॉकी मार देता है। विजय गिर जाता है। विजय फिर उठकर एक लड़के को लात मारता है। वो लड़का नीचे गिर जाता है। लेकिन तभी बाकी के लड़के विजय के हाथों को पकड़ लेते हैं। तीसरा लड़का उठकर विजय के सर में हॉकी से वार करता है। विजय बेहोश हो जाता है और उसके सिर से खून आने लगता है। फिर जब वो दोबारा वार करने ही वाला होता है, तभी वहाँ नागिन आ जाती है और उस लड़के की कमर में घुसकर मुँह से बाहर निकलती है। ये सब देखकर बाकी के लड़के डरकर भागने लगते हैं। नागिन भी उनके पीछे जाती है और दूसरे लड़के को अपनी पूंछ में दबाकर उसका दम घोट देती है। तीसरे लड़के को अपने फन से डस लेती है। ऐसे ही नागिन सबको मार देती है। फिर नागेश को उठाकर मंदिर के द्वार पर ले आती है। तभी वहाँ मंदिर का पंडित आता है। नागिन फिर से लड़की बन जाती है।
क्या हुआ इस लड़के को?
इतना बोलते ही पंडित विजय का चेहरा देख लेते हैं और बोलते हैं,
अरे, ये तो विजय है, इसको इतनी चोट कैसे आई?
महक विजय को अपनी गोद में लिए बैठी थी।
मैं भी इसके घर वालों को जाकर बताता हूँ, तब तक तुम उसको डॉक्टर के पास लेकर जाओ, जल्दी से।
पंडित कुछ लोगों को महक की मदद के लिए साथ भेजते हैं। दौड़ते हुए विजय के घर जाता है।
अरे कोई है घर में? अरे कोई है घर पर? बेटी विभा, अरे कहाँ हो सब?
विभा विभा जल्दी चलो। विजय को किसी ने घायल कर दिया है। मैंने उसको एक लड़की और अपने कुछ गाँव वालों के साथ हॉस्पिटल भेज दिया है।
विभा बहुत डर जाती है और पागल सी होकर नंगे पांव ही हॉस्पिटल की तरफ़ दौड़ पड़ती है। हॉस्पिटल में
डॉक्टर साहब, ये ठीक तो हो जाएँगे ना?
उनका इलाज कर दिया है हमने और वो अब खतरे से बाहर है। बस कुछ पल में उनको होश भी आ जाएगा।
तभी विभा वहाँ पहुँच जाती है रोते हुए। कहाँ है मेरा लाल? क्या हुआ उसको? वो ठीक तो है ना?
आंटी जी, वो ठीक हैं।
तभी वहाँ नर्स आती है।
विजय को होश आ गया, आप लोग मिल सकते हैं।
विभा और महक कमरे में जाती हैं। क्या हुआ बेटे? ये सब कैसे हुआ? किसने किया तुम्हारे साथ ऐसा?
पता नहीं माँ, कुछ अनजान लड़के थे। बोल रहे थे कि तेरे किसी अपने ने ही ऐसा करने के लिए पैसे दिए हमें। आज मैं ज़िंदा नहीं होता माँ, अगर वहाँ वो नहीं आया होता।
वो कौन?
एक बड़ा सा नाग माँ, उसने ही मुझे बचाया। पर माँ, मैं यहाँ कैसे आया?
वो बेटा तुझे यहाँ? अरे महक, विजय की बातों में मैं तुझे तो भूल ही गई थी। वैसे विजय तुमको महक लाई यहाँ।
लेकिन तुमको मैं मिला कहाँ?
वो सुबह मैं मंदिर में अपना कलश भूल गई थी तो मैं उसको ही लेने गई थी, तभी रास्ते में तुम मुझे घायल हालत में मिले।
अच्छा, तभी तुम सुबह से कलश की वजह से परेशान थी। हे नागराज, हे भोलेनाथ, मेरे बेटे की रक्षा करने के लिए आपका धन्यवाद।
लेकिन माँ अचानक से वो नाग कहाँ से आया और वो कहाँ चला गया, कुछ पता भी नहीं चला।
विजय, तुम इन सब के बारे में इतना मत सोचो, सब भोलेनाथ की कृपा है।
महक, विभा और विजय तीनों घर के लिए निकल जाते हैं। विजय सिर पर पट्टी बांधे हुए लेटा हुआ है।
कैसी जालिम दुनिया है, किसने मारा है हमारे फूल से बच्चे को?
और विजय के पास बैठ जाती है।
महक, जरा मेरे और विभा दीदी के लिए चाय बना लो और विजय के लिए जूस।
जैसे ही महक रसोई में जाती है।
दीदी, जब से ये लड़की आई है हमारे घर में, कुछ ना कुछ अशुभ हो रहा है। विजय दो बार मरते मरते बचा है।
नहीं रेखा, वो ऐसी नहीं है। आज सिर्फ़ उसकी वजह से ही विजय ठीक है। विभा ये बोल देती है, पर उसको कहीं ना कहीं रेखा की बातों में सच्चाई लगती है। महक उन दोनों की बातों को अपनी दृष्टि से देख रही होती है।
क्या हुआ? विजय बेटा, ये इतनी चोटें कैसे आई?
ना जाने हमने क्या बिगाड़ा है किसी का, जो मेरे बेटे को इतना मारा किसी ने।
कैसे? कहाँ? और मुझे किसी ने बताया क्यों नहीं?
विभा की माँ सारी घटना बताती है।
मुझे लगता है ये सारा फसाद इस जायदाद के लिए हो रहा है। मैं कल ही सारी जायदाद विजय के नाम कर दूँगा। तुम भी कल साथ चलना विभा।
लेकिन चाची ये सब सुन लेती है और सुनते ही उसके पैरों तले ज़मीन निकल जाती है। गुस्से में वो अपने कमरे में जाकर बोलती है।
पता भी है इस घर में क्या हो रहा है? वो लोग अपनी सारी जायदाद कल विजय के नाम कर रहे हैं।
<laughs> अरे करेंगे तो तब जब वो दोनों वहाँ तक पहुँचेंगे।
महक एक बार फिर से डर जाती है, क्योंकि उसके घर पर एक बार फिर से संकट आने वाला है। अगली सुबह।
विभा, चलो जल्दी।
लो दीदी, रास्ते में खा लेना।
आंटी, आप दोनों आज कहीं मत जाओ। विजय जब पूरी तरह ठीक हो जाएगा, तब चली जाना।
अरे महक बेटा, हमारा जाना ज़रूरी है, बस कुछ घंटों की बात है। तब तक तुम और रेखा हो ही घर पर विजय का ख्याल रखने के लिए।
दीदी जाओ आप, और महक बड़ों के बीच में नहीं बोलना चाहिए।
विभा अपने पति के साथ चली जाती है।
महक, मुझे कुछ हो रहा है।
अपने बेड से उठते हुए बोला, लेकिन कमज़ोरी के कारण गिर गया। महक ने जैसे ही उठाने के लिए उसको छुआ, उससे काल गुरु को उनके मिलन का आभास हो जाता है, जिससे उसकी तपस्या भंग हो जाती है।
नहीं, ये नहीं हो सकता। इतनी शीघ्र नागिन अपने नाग से नहीं मिल सकती। अगर ऐसा हुआ तो उसकी शक्ति और बढ़ जाएगी। फिर उस पर विजय पाना असंभव हो जाएगा मेरे लिए। असंभव।
काल गुरु अपने सिर से एक जटा ज़मीन पर फेंकता है, जिससे एक भीषण नाग जन्म लेता है।
कालनाग, तुमको उस नागिन के नाग को मारना है, जिससे नागिन खुद ही शक्तिहीन हो जाएगी।
ऐसा सुनकर काल नाग चल देता है। काल नाग एक सुंदर कबूतर बनकर विभा के घर पर बैठ जाता है। महक विजय के लिए दवाई तैयार कर रही होती है, तभी उसे विजय पर आने वाले संकट का आभास होता है। तब तक कबूतर उड़कर विजय के पास आ जाता है। अचानक वहाँ एक बिल्ली आ जाती है और उस कबूतर को उठाकर बाहर ले जाती है। बिल्ली कबूतर को मुँह से फेंकते हुए बोली, मेरे नागेश को मुझसे दूर करने वाले को मृत्यु के समीप जाना होगा। कबूतर नाग बनते हुए बोला।
तुझे और तेरे नाग को मारने के लिए ही मेरा जन्म हुआ है।
महक तभी एक भीषण नागिन बन जाती है और अपनी विषैली फुंकार काल नाग पर छोड़ती है। काल नाग अपनी आँखों से उसके विष प्रभाव को कम कर देता है और एक फुंकार नरगिश की तरफ़ छोड़ता है, जिससे नरगिश दूर जाकर गिरती है। नरगिश वापस उठकर काल नाग के सामने आती है और सात नागिन में बदल जाती है। काल नाग नागिन के इस रूप को देखकर बोलता है,
जितना मैंने सोचा था तो उससे अत्यंत शक्तिशाली निकली।
तू प्रेम शक्ति को जानता ही नहीं है, तुझे आज तेरा काल मेरे पास लेकर आया है। ऐसा बोलकर सातों नागिन काल नाग पर एक साथ विष फूंकार करती हैं। काल नाग उसके इस वार को सहन नहीं कर पाता और घायल हो जाता है।
नागिन, मैं फिर आऊँगा तुझसे बदला लेने।
सातों नागिन एक रूप में आ जाती हैं और काल नाग की तरफ़ आँखों से जादुई आग फेंकती है, जिससे काल नाग वापस काल गुरु के चरणों में जा गिरता है। नरगिश वापस महक बनकर पसीना पोंछती हुई विजय की दवाई वापस तैयार करने लगती है। काल गुरु काल नाग को देखकर गुस्से में बोलता है।
हाँ, तुमसे बदला लेने मैं वापस आ रहा हूँ नागिन।
महक, क्या हुआ तुमको? क्यों इतनी परेशान लग रही हो?
नहीं तो मुझे तो कुछ नहीं हुआ। लो तुम दवाई ले लो।
महक, विजय को दवाई देकर मेरे पास आना।
उधर विभा अपने पति के साथ शहर जा रही होती है। अभी और कितना टाइम लगेगा? इतना बोल ही पाती है कि अचानक उनकी कार ट्रक से टकरा जाती है और विभा उछलकर पास की खाई में जा गिरती है। महक को इस घटना का पता लग जाता है तो वो फिर से नागिन रूप लेकर उनको बचाने के लिए निकल पड़ती है। लेकिन जब तक वो वहाँ पहुँचती है, तब तक विजय के पिता मर चुके होते हैं।
नहीं, ये क्या हो गया? आंटी जी कहाँ है?
इधर उधर देखकर बोली, तभी वो आँखें बंद करके देखती है कि विभा बेहोश होकर नदी में पड़ी है और पानी के बहाव के साथ बहती जा रही है। महक पानी में कूद जाती है और विभा को अपनी पूंछ से बांधकर किनारे पर ले आती है।
आंटी जी उठिए।
आँखें खोलकर बोलती है, मैं कौन हूँ? तुम कौन हो? कहाँ हूँ मैं? तभी एक लड़की दौड़कर नरगिश के पास आती है।
मुझे बचा लो, न जाने क्यों कुछ सांप मेरे पीछे पड़े हैं। मैं तो बस जंगल घूमने आई थी।
नरगिश को भी लड़की के अंदर नाक के होने का आभास होता है। नरगिश लड़की को देखते हुए बोली,
कौन हो तुम? यहाँ क्या कर रही हो? मेरा नाम निरूपा है। मैं घर से घूमने आई थी तो सांप मेरा पीछा करने लगे।
और तब तक सारे सांप वहाँ आ जाते हैं और नरगिश को देखकर रुक जाते हैं। नरगिश कुछ समझ नहीं पाती, इसीलिए वो अपनी शक्ति से सांपों से बात करने लगती है।
कौन हो तुम? क्यों पड़े हो इस लड़की के पीछे? कौन है ये लड़की?
हे नाग देवी हम तुम्हारी वजह से ही नाग बने हैं।
नरगिश आँखें बंद करके देखती है कि कुछ लोग उसको छूने से सांप बन रहे हैं और फिर पास में खड़ी निरूपा के बारे में भी सब कुछ जान लेती है।
हम तुम्हारी ही शक्ति हैं और तुम में ही समाना चाहते हैं।
तुम कहाँ रहती हो? मैं पास ही गाँव में अपने भाई और मम्मी पापा के पास रहती हूँ।
निरूपा, तुम इस घायल औरत को अपने साथ ले जाओ। मुझे वैसे तो बहुत कुछ बताना है तुम्हें, पर अभी कुछ ज़रूरी काम है तो मैं बाद में आकर सब बताती हूँ तुमको। और नरगिश विभा को निरूपा के पास छोड़कर चली जाती है।
चाची, मम्मी पापा नहीं आए, अभी तक तो बहुत रात हो गई है।
महक की तरफ़ देखा और बोला,
महक, तुम मुझे आज सच में परेशान लग रही हो।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
और गुस्से में चाचा चाची की तरफ़ देखती है। चाचा चाची अपने रूम में चले जाते हैं।
क्या तुमने ही कुछ किया है क्या सुंदर?
<laughs> हाँ उनका खेल खत्म आज।
लेकिन विभा के घर न आने के कारण विजय बहुत परेशान था तो वो उनकी तलाश में रात में ही निकल पड़ता है।
चाची, मैं देख कर आता हूँ, कहाँ रह गए दोनों?
मैं भी साथ चलूँ विजय?
नहीं, तुम क्या करोगी, बहुत रात है, यहीं रहो।
और अकेला ही चला जाता है। लेकिन महक फिर से नागिन बनकर विजय की कार से लिपट जाती है। विजय अचानक से कार रोक देता है।
कौन हो तुम? मेरी ही कार मिली थी क्या मरने को?
मरना तो तुझको पड़ेगा, तुझको।
विजय को कार से खींचता हुआ बोला। विजय उसको धक्का देकर दूर गिरा देता है। लड़का उठकर फिर से विजय पर वार करता है। इस बार विजय उसकी गर्दन को पकड़कर गला घोटने ही वाला होता है, लेकिन वो पूरी ताकत लगाता है और विजय के हाथों से छूट जाता है और विजय को गिरा देता है। लड़का एक नाग बनने लगता है। ये देखकर विजय डर जाता है, लेकिन जैसे ही विजय को डसने वाला होता है, महक नागिन रूप में आकर उसे अपने दांतों के बीच पकड़ लेती है। काल नाग इतना आसान नहीं है नागेश को नरगिश से दूर करना। तुझे क्या लगा मैं तुझे पहचान नहीं पाई? काल नाग नागिन के दांतों के बीच से गायब हो जाता है और फिर दूर खड़ा होकर बोलता है,
नागिन, तू पिछली बार इसलिए बच गई थी क्योंकि मुझे तुझको वश में करना आता नहीं था, लेकिन अब मुझमें वो शक्ति है जो तुझे मारने के लिए पर्याप्त है।
और नागिन पर आँखों की शक्ति से वार करता है। नागिन वहाँ से हट जाती है। आँखों से निकलती हुई शक्ति पत्थर पर लगती है और वो टुकड़े टुकड़े हो जाता है।
तू बहुत तीव्र गति से दौड़ती है, इसीलिए बच भी गई, लेकिन इस बार से बच पाना मुश्किल है नागिन, मुश्किल।
और नागिन की तरफ़ विष फुंकार छोड़ता है। नागिन अपनी शक्ति से अपने चारों तरफ़ एक कवच बना लेती है, जिससे कालनाग की शक्ति भेद नहीं पाती। बच पाना तो तेरा भी मुश्किल है कालनाग। और कवच से होते हुए कालनाग के शरीर से पार निकल जाती है। कालनाग घायल होकर गिर जाता है। नागिन उठकर बोलती है, अब तुझे कोई नहीं बचा सकता। मेरे और नागेश के बीच में आने वाले को मरना ही होगा कालनाग। और एक विषैली हवा कालनाग पर छोड़ती है। कालनाग को लगने लगा था कि वो नागिन के वार से अब ज़िंदा नहीं बच पाएगा।
सुन नागिन, मैं मर जाऊँगा, लेकिन मरते मरते तुझे ऐसी मौत देकर जाऊँगा कि तू हर पल मरती ही रहेगी।
और विजय को अपनी पूंछ से बांधकर आसमान में उड़ता है और फिर गायब हो जाता है। नागिन उसका पीछा तो करती है, लेकिन जान नहीं पाती कि वो कहाँ चला गया। बादलों में खड़ी होकर, कहाँ गया कालनाग? मैं उसे देख क्यों नहीं पा रही हूँ? लगता है मेरी शक्ति कम हो गई है। कुछ भी हो, मुझे अपने नागेश को ढूंढना ही होगा। अकेले उस कालनाग के साथ नहीं छोड़ सकती। कालनाग विजय को पूंछ से बांधकर ले जा रहे होते हैं, तभी उनको नागराज मिल जाते हैं।
रुक जा कालनाग, तू नरगिस की दिव्य दृष्टि से तो बच गया, लेकिन मुझसे नहीं बच पाएगा। नागराज, मुझे जाने दो।
मैं व्यर्थ ही किसी पर प्रहार नहीं करना चाहता। मेरे रास्ते में रुकावट मत बनो।
नागराज घायल कालनाग पर विष की फुंकार से वर्षा करते हैं। कालनाग अपनी शक्ति से नागराज के इस प्रहार को कम कर देते हैं।
नागराज, मैंने कहा मुझे जाने दो। मेरा जन्म उस मणि को पाने के लिए हुआ है। मेरे और Nagmani के बीच में मत आओ। मेरे लिए अच्छा बुरा सोचना बंद कर और अपनी खुद की रक्षा कर।
नागराज कालनाग को आग से जलाने के लिए उसके ऊपर आग छोड़ देते हैं। कालनाग अपनी शक्ति से पानी की वर्षा करते हैं, जिससे नागराज की आग वाली वर्षा कम हो जाती है। नागराज इस बार अपने वेग से कालनाग के फन से टकरा जाते हैं, जिससे कालनाग अपना शरीर त्याग कर जटा बन जाता है और विजय छूटकर पत्थर से टकरा जाता है। नरगिश विजय को ढूँढने के लिए कुछ विशेष तरंगे भेजती है। तरंगे किसी अनजानी तरंगों से टकराकर नरगिश के पास वापस आ जाती हैं। कौन है वो जिसकी तरंगे मुझसे मिल रही हैं? कहीं ये कालगुरु तो नहीं? हाँ, शायद ये कालगुरु ही हो। और तरंगों की तरफ़ आगे बढ़ती है। नरगिश वहाँ पहुँच जाती है और उसको दिखाई देता है कि कोई साधु तपस्या कर रहा है।
आ जाओ नरगिस, आ जाओ।
बड़े प्यार से बोलता है। नरगिश सोच में पड़ जाती है कि ये मुझे कैसे जानते हैं। हे तपस्वी, आप कौन हैं और मुझे कैसे जानते हैं?
मेरा नाम काल भैरव है और कालगुरु मेरा ही शिष्य है। मैं तुम्हारी समस्त जीवन कथा जानता हूँ। मैंने कालगुरु को बहुत समझाया, लेकिन उसने मेरी एक बात नहीं सुनी।
अगर आप सब जानते ही हैं तो मुझे बस इतना बताएँ कि कालनाग मेरे नागेश को लेकर कहाँ गया होगा।
कालनाग का अंत हो चुका है।
किसने मारा उसे और मेरी दिव्य दृष्टि उसको क्यों नहीं देख पाई?
नरगिस कालनाग में कालगुरु की ही शक्ति का वास था, इसीलिए उसकी वजह से तुम्हारी दिव्य दृष्टि कम हो गई थी और तुम उसको नहीं देख पा रही थी।
मुझे मेरे नागेश के बारे में बताओ, वो कहाँ है?
नागेश को नागराज ने कालनाग से छुड़ा लिया है और वो नागलोक में ही है।
नरगिश वापस नागलोक की तरफ़ चल देती है और नागलोक में नागदेव के पास पहुँच जाती है। नागदेव, मेरा नागेश कहाँ है?
नरगिस, तुम्हारा नागेश नागलोक में ही है, लेकिन नागराज और कालनाग के बीच हुए युद्ध में नागेश पत्थर से टकरा गया, जिससे वो अपनी स्मरण शक्ति गवा चुका है।
उदास होकर बोलती है, हे नागदेव, नागेश की स्मरण शक्ति वापस लाने के लिए अब मुझे क्या करना होगा?
नागेश को उसके जीवन काल में बीते हुए पलों को वापस याद कराना होगा, तभी उसकी स्मरण शक्ति वापस आ सकती है।
नरगिश विजय को लेकर निरूपा के पास पहुँच जाती है। निरूपा नरगिश को देखकर पहचान जाती है और उसके घर चलने के लिए बोलती है, निरूपा, तुमको मेरी वजह से कोई तकलीफ़ तो नहीं है? क्योंकि मैं हर बार तुम्हारे लिए परेशानी ही साथ लेकर आती हूँ। नहीं नहीं, ये क्या बोल रही हो तुम? मुझे तो लोगों की सहायता करने की आदत ही है और मेरे पिता तो वेद हैं, वो तो इनका इलाज कर देंगे। अच्छा वैसे एक बात बताओ, रवीश कैसा है? सोचते हुए बोली, तुम रवीश को जानती हो, लेकिन कैसे? निरूपा, शायद तुमको याद होगा, बचपन में तुम और रवीश सोने के अंडे उठाकर अपने घर ले गए थे, जिसमें नाग नागिन निकले थे। मैं और रवीश घर से घूमने निकले थे, क्योंकि मम्मी पापा दवाई की खोज में दूसरे गाँव में चले गए थे और हम दोनों अकेले ही थे घर पर। नरगिश मुस्कुराकर बोलती है, और निरूपा? फिर हमें नागेश और वो लड़की नरगिश मिली, पर पता नहीं अचानक वो दोनों कहाँ चले गए। वो नरगिश और रजनी मैं ही हूँ निरूपा। लेकिन कैसे? कालगुरु की शक्ति से मैं नागिन रूप को नागेश की गोद में छोड़कर नागलोक की तरफ़ चली गई। नरगिश नागलोक की तरफ़ जा रही होती है। नागलोक पहुंचकर नाग गुरु नागार्जुन से मिलती है। नरगिश हाथ जोड़कर नाग गुरु को सब कुछ बताती है और फिर बोलती है,
हे नागिन, मैं तुमको नागेश के पास नए रूप में भेज तो दूँगा, लेकिन तुम्हें बीती कोई भी घटना याद नहीं रहेगी।
लेकिन नागदेव, फिर मेरा और नागेश का मिलन कैसे होगा? वो मुझे कैसे पहचानेगा?
नरगिस, तुम अत्यंत शीघ्र युवावस्था को प्राप्त कर लोगी। उसके बाद नागेश तुम्हें खुद पहचान लेगा। तुम्हारी प्रेम की शक्ति को देखकर मैं तुम्हें ये वरदान देता हूँ।
और फिर निरूपा, नागदेव के वरदान से मैं रजनी बनकर तुम सबके पास आई। तभी नागेश ने तुमको बोला था कि मैं तो तुमको देखते ही जान गया था कि तुम नरगिश हो। हाँ निरूपा, और जिस कालगुरु ने हमें अलग किया था, उसी की वजह से आज फिर नागेश की स्मरण शक्ति खो गई है। लेकिन नागेश है कहाँ? विजय ही मेरा नागेश है, और मैं अपनी शक्ति से उसकी स्मरण शक्ति को वापस नहीं ला सकती। नरगिश, मेरे माता पिता दोनों गाँव में रहते हैं, जो विजय की स्मरण शक्ति को वापस ला सकते हैं। मैं विजय को अपने साथ लेकर जाती हूँ। निरूपा विजय को अपने घर ले आती है, जहाँ विजय की माँ विभा और विजय का मिलन होता है, लेकिन दोनों एक दूसरे को पहचान नहीं पाते। निरूपा का पिता नंद प्रकाश और माँ सुगंधा निरूपा और विजय के पास आते हुए बोलते हैं, ये कौन है निरूपा? ये रवीश का दोस्त है, जो अपनी याददाश्त खो चुका है, जिसे मैं इलाज के लिए अपने साथ ले आई। उधर काल गुरु काल नाग के मरने से क्रोधित हो जाता है। क्रोध में आकर वो एक नारियल फेंकता है, जिसका एक भीषण नेवला बन जाता है। काल गुरु नेवला की तरफ़ देखता है। नेवला काल गुरु को देखकर बोलता है,
गुरुदेव, मैं तुम्हारी आँखों में देखकर जान गया कि मेरे जन्म का उद्देश्य क्या है।
आहूजा, तुम नेवला जाति के सबसे शक्तिशाली और बुद्धिमान नेवले हो।
मेरे कहने पर तुमने विशाल से विशाल नाग का वध किया है। गुरुदेव, ये सब आप ही की शक्ति है जिससे मैं अब तक सभी नागों को परास्त कर पाया हूँ। मैं आपके इस उद्देश्य को भी पूर्ण करूँगा। मुझे आज्ञा दें गुरुदेव।
काल गुरु अभिमंत्रित करके एक माला नेवले की तरफ़ फेंकता है, जो उसके गले में जाकर गिरती है।
ये लो, ये तुम्हारी शक्ति को दुगनी बढ़ा देगी और जब तक तुम्हारे गले में रहेगी तब तक तुम्हारा वध असंभव होगा। अब अपने लक्ष्य की तरफ़ जाओ।
जो आज्ञा गुरुदेव।
निरूपा विजय और विभा को दवाई देकर सोने के लिए बोलती है। विजय और विभा कमरे में चले जाते हैं। आहूजा नंद प्रकाश के दरवाजे पर प्रकट होता है और सोचता है कि पहले मैं किसका वध करूँ, नाग का या नागिन का। मुझे नाग का वध करना चाहिए, जिसके वियोग में नागिन खुद ही मर जाएगी। लेकिन ये कार्य बहुत चालाकी से करना होगा और वहाँ से चला जाता है। नरगिश को कुछ अनहोनी होने का आभास होता है, जिससे वो नागेश के पास आने के लिए उठ जाती है। लेकिन जैसे ही दरवाजे पर पहुँचती है तो वो देखती है किसी ने दरवाज़ा बाहर से बंद किया है। नरगिश नागिन रूप बनाकर खिड़की से बाहर निकलने की कोशिश करती है, लेकिन जैसे ही बाहर देखती है, नेवले ने उसके कमरे को घेरा हुआ है। आहूजा नागिन के फन पर अपनी शक्ति छोड़ता है, जिससे नागिन मूर्छित होकर कमरे में जा गिरती है। आहूजा विजय के पास पहुँचता है
तुझे मारने के लिए मुझे वो रूप भी धारण करना पड़ेगा जिससे मुझे सबसे ज़्यादा नफरत है। हम्म।
और एक नाग बन जाता है और जाकर विजय को डस लेता है। विजय की माँ सांप को काटते हुए देख लेती है, जिससे उसकी चीख निकल जाती है और उसे वो सब याद आता है जब विजय को झाड़ी वाले सांप ने काटा था और महक ने उसे बचा लिया था। विभा बहुत तेज चिल्लाती है। बेटा! क्या हुआ आंटी जी? कोई बचाओ मेरे बेटे को, सांप ने काटा है उसे। कहाँ गया सांप? तब तक निरूपा के पिता भी वहाँ आ जाते हैं।
क्या हुआ बेटा, क्यों चिल्ला रहे हो?
पिताजी, विजय को सांप ने काट लिया है। निरूपा का पिता विजय को जड़ी बूटी लगाता है, जिससे उसका जहर धीरे धीरे कम हो जाता है।
बेटा, मैंने विजय को औषधि दे दी है, इसे आराम की ज़रूरत है। जब इसे होश आ जाए एक बार मुझे बता देना, मैं एक बार और इसकी स्थिति देख लूँगा।
ठीक है पिताजी। इस घटना से विभा की याददाश्त वापस आ जाती है। विजय को होश आ जाता है। वो उठने की कोशिश करता है, तभी विभा को देखकर बोलता है,
क्या हुआ आपको आंटी जी, आप इतना क्यों रो रही हैं? मुझे आपको ऐसे रोते हुए देखकर बहुत तकलीफ़ हो रही है।
बेटा, तू मुझे आंटी क्यों बोल रहा है?
आंटी जी, और क्या बोलूँ मैं आपको?
विभा विजय को देखकर रोते रोते बोलती है, तुझे क्या हो गया बेटा? तुझे क्या हो गया? निरूपा विभा को कमरे से बाहर ले आती है और फिर उन्हें बताती है, आंटी जी, विजय किसी चीज़ से टकरा गया है जिससे उसकी याददाश्त चली गई है, लेकिन मुझे लगता है इसकी याद भी आप ही की तरह वापस आ सकती है। निरूपा विजय को औषधि देकर आराम करने को बोलती है और विजय लेट जाता है। विभा को अपने पति की याद आती है। मेरा पति कहाँ है? आप ही मिली मुझे तो, वहाँ कोई और नहीं था। ये क्या बोल रही हो तुम? मुझे उन्हें ढूँढने जाना ही होगा। इन दोनों की बात विजय को सुनाई देती है और वो भी ज़बरदस्ती चलने की जिद करते हुए उनके साथ चल देता है। विभा फिर अपने पति को खोजने के लिए विजय और निरूपा के साथ चल देती है। उधर महक उन नेवलों से खुद को बचाने के लिए नागराज का आह्वान करती है। हे नागराज, मेरी सहायता कीजिए, मुझे इस संकट से बाहर निकालिए। नागराज को नरगिश की इस विनती का पता चलता है तो अपनी शक्ति से नेवलों को गायब कर देते हैं। महक नागराज को बोलती है, धन्यवाद नागराज।
महक, तुम्हारे प्रेम की शक्ति के आगे सबको झुकना ही पड़ेगा और आगे भी कभी मेरी सहायता की आवश्यकता हुई तो मैं सदैव उसके लिए तत्पर रहूँगा।
मैं हमेशा आपकी आभारी रहूँगी नागराज। फिर महक वहाँ से निकल जाती है और रास्ते में एक मानव रूप लेकर विभा, विजय और निरूपा को मिलती है।
तुम लोग इधर कहाँ जा रहे हो?
विभा रोते हुए बोलती है, कुछ दिन पहले यहाँ एक एक्सीडेंट हुआ था, एक औरत और एक आदमी का। हम उनको तलाश कर रहे हैं। क्या तुम उनके बारे में कुछ जानते हो?
औरत और आदमी का नहीं, बस आदमी का हुआ था, क्योंकि उसकी लाश ही मिली थी यहाँ से। कोई औरत तो नहीं थी उसके आसपास।
नहीं, ये नहीं हो सकता। वो हमें छोड़कर ऐसे तो नहीं जा सकते।
अब होनी को कौन टाल सकता है? जो होना है सो होकर ही रहता है।
विभा ये सुनकर वहीं बेहोश हो जाती है। निरूपा भागकर एक पत्ते में पानी लेती है और विभा के ऊपर छिड़क देती है। फिर निरूपा विभा को होश में लाती है और विभा को संभालते हुए बोलती है, आंटी जी, ये सुनकर मुझे भी बहुत दुख हुआ, लेकिन भगवान के आगे किसकी चलती है? चलिए अब घर वापस चलो। नहीं, मैं कितनी अभागन हूँ, आखिरी बार अपने पति को देख भी नहीं पाई। ये तो सब भगवान की मर्ज़ी थी आंटी जी, अब आपको विजय के लिए जीना होगा। विभा रोते रोते बोलती है।
निरूपा, हमारे लिए इतना सब करने के लिए धन्यवाद बेटा, लेकिन अब मुझे अपने बेटे को घर लेकर जाना है। विभा विजय को लेकर घर की तरफ़ चलने लगती है। महक भी नागिन रूप बनाकर उनके पीछे पीछे ही चलने लगती है। आहूजा अपनी शक्ति को ऐसे शक्तिहीन होते देखकर डर जाता है और बोलता है।
कौन है मेरी शक्ति को जो ललकार रहा है? मेरे लक्ष्य में बाधा बन रहा है।
तभी आहूजा के पास किसी की शक्ति के दिव्य संकेत आते हैं। आहूजा मानव रूप बनाकर आँखें बंद करके बैठ जाता है और आने वाले संकेत को सुनता है।
आहूजा, मैं काल गुरु हूँ, मेरी बात सुनो ध्यान से। तुम नागिन पर इतनी आसानी से विजय प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि अब उसके साथ देव शक्ति भी है। जिसने तुम्हारी शक्ति को कम किया वो नागराज की शक्ति थी। अब तुम एक मानव रूप बनाकर नागिन के साथ ही रहो और मौका पाते ही उस लड़के को मार देना। जो आज्ञा गुरुदेव।
आहूजा एक पंडित का रूप बनाकर विभा के घर चला जाता है।
आलाख निरंजन, माई भिक्षा दो।
रेखा भिक्षा देने के लिए आती है, लेकिन जैसे ही उसके पास पहुँचती है तो आहूजा बोल पड़ता है।
रुको,
क्या हुआ पंडित जी?
नागिन का वास है इस घर पर और तुम पर भी।
लेकिन मैंने तो आज तक कोई नागिन देखी ही नहीं है यहाँ।
तुम्हारी बच्ची ने जहर वाला खाना खाया और वो फिर भी जीवित रही बस उस नागिन की वजह से। वो अभी तुम्हारा कुछ बुरा नहीं कर रही, लेकिन जल्द ही तुम सबको मार देगी वो।
रेखा जहर वाली बात सुनकर डर जाती है और बोलती है।
पंडित जी, तुमको कैसे पता ये सब?
मैं सब कुछ जानता हूँ बालिके, और तुम्हारी इच्छा के बारे में भी।
लेकिन महाराज, तुम ये बात किसी को मत बताना।
मैं नहीं बताऊंगा। देखो, तुमको ये जायदाद चाहिए और मुझे वो नागिन, तो मैं हम दोनों का काम कर दूंगा, लेकिन उसके लिए तुमको कोई कीमत चुकानी पड़ेगी।
कैसी कीमत?
डरो मत, कोई धन दौलत नहीं मांग रहा हूं।
तो क्या चाहिए आपको?
मुझे उसके लिए यहाँ रहना होगा, तुम्हारे घर पर ही।
ठीक है, तुम कल आ जाना। मैं सबको बोल दूँगी कि तुम हमारे दूर के रिश्तेदार हो।
तब तक विभा और विजय वहाँ आ जाते हैं और महक भी अपने कमरे से निकलकर आ रही होती है, लेकिन जैसे ही आहूजा को वहाँ देखती है तो उसे पहचान लेती है और रुक जाती है। रेखा विभा को बोलती है,
दीदी, ये मेरे चाचा का लड़का श्रीकांत है। कुछ काम से ये यहाँ आया था तो मैंने बोला कि कुछ दिन हमारे यहाँ ही रुक जाए।
ठीक है रेखा, इनके रहने का इंतजाम करो।
दीदी, वो तो मैंने रात को ही कर दिया था जब मुझे पता चला कि ये आएँगे।
महक को दूर खड़ा देख श्रीकांत बोलता है।
ये कन्या कौन है और इतनी दूर क्यों खड़ी है?
ये हमारे परिवार की ऐसी मेहमान है जो यहीं बस गई।
नहीं नहीं, रेखा तो बस मजाक करती है। ये महक है, हमारी मेहमान थी पहले, पर अब परिवार के सदस्य जैसी ही है। विभा महक को देखकर बोलती है, बेटा महक, यहाँ आओ और श्रीकांत को नमस्ते करो। महक भी हिचकिचाते आ जाती है और घूर कर देखते हुए श्रीकांत को बोलती है, नमस्ते भैया। श्रीकांत भी मुस्कुराते हुए बोलता है,
नमस्ते महक।
जब कोई श्रीकांत के आसपास नहीं होता तो महक उसके पास जाती है और बोलती है, यहाँ आने का क्या मकसद है अब तुम्हारा? क्यों आए यहाँ? अगर मेरे परिवार या मेरे विजय को कुछ भी हुआ तो मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूँगी। श्रीकांत हंसते हुए बोलता है,
<laughs> तू मेरा कुछ नहीं कर सकती नागिन। तू और तेरे जैसे रंगने वाले ये और सांप हम जैसे शक्तिशाली नेवले के सामने कुछ नहीं है। शायद तू भूल गई है, तेरी शक्ति कम है मुझसे।
शक्ति कम है तो क्या, मैं सच्ची हूँ और मेरा प्रेम सच्चा है। तो अगर इस बार तू मेरे विजय को कुछ भी करेगा तो मरेगा तू। इतना बोलकर नागिन चली जाती है और नागराज की पूजा करती है। कुछ समय बाद नागराज प्रकट होते हैं और बोलते हैं,
मैं सब जानता हूँ नागिन, क्यों तुमने मेरा आवाहन दोबारा किया। नेवले की शक्ति तुमसे ज्यादा है, पर अगर तुम मेरी स्थापना विजय के कमरे में कर दो तो ना तो नेवला विजय को कुछ कर सकता है और ना ही उसके करीब आ सकता है।
ठीक है नागराज, मैं आपकी मूर्ति की स्थापना कर दूंगी। अगले दिन महक नागराज की मूर्ति की स्थापना के लिए विभा को बोलती है, आंटी जी, आज तक नागदेव ने विजय की रक्षा की है। मैंने सुना था अगर नागराज की मूर्ति की स्थापना किसी के कमरे में हो जाए तो उस इंसान का कोई कुछ नहीं कर सकता। ठीक है बेटा, वैसे मैं ये सब नहीं मानती, परंतु अपने बेटे की रक्षा के लिए मैं कुछ भी करूंगी। उसी रात रेखा सो रही होती है। अचानक उसकी आंखें खुल जाती हैं तो वो देखती है कि उसके कमरे की दीवार पर बहुत सारे सांप चल रहे थे। रेखा ये सब देखकर बहुत डर जाती है और भागकर श्रीकांत के कमरे में जाती है और डरते डरते बोलती है,
उठिए गुरुदेव और मेरी रक्षा कीजिए।
श्रीकांत की आंखें खुल जाती हैं। वो उठकर बोलता है,
क्या हुआ तुम्हें? इतनी रात में मुझे नींद से उठाने का उद्देश्य?
मेरे कमरे में बहुत सारे सांप हैं। गुरुदेव आप सही बोल रहे थे, इस घर में सच में किसी नागिन का साया है।
ये सब तुम्हारे साथ उस नागिन ने ही किया है। अगर तुम चाहती हो वो नागिन की शक्ति कम हो जाए और वो तुम्हारे परिवार को कुछ ना करे तो कल विवाह जो विजय के कमरे में पूजा करेगी, उसको कैसे भी करके रोकना होगा तुमको।
ठीक है गुरुदेव।
अगले दिन रेखा पहले विभा से बात करने की कोशिश करती है।
दीदी, आप ये सब क्यों कर रही हैं? कितनी बार सांप ने विजय को डसा है, फिर भी आप ये सब कर रही हैं? इससे हमारे विजय पर संकट आ सकता है।
इतना सुनते ही महक वहाँ आ जाती है और बोलती है,
पर आंटी जी, सांपों ने तो विजय की बहुत बार रक्षा की है। जब उन लड़कों ने मारा तब भी। सांप कभी भी विजय को नुकसान नहीं पहुँचा सकते।
तुम सही बोल रही हो महक, और आज तक हर बार नाग ने ही हमारी रक्षा की है। मैं ज़रूर करूँगी ये पूजा। कुछ देर बाद रेखा के बहुत मना करने के बावजूद विभा विजय के कमरे में मूर्ति की स्थापना कर देती है, जिसको देखकर रेखा गुस्से में श्रीकांत के पास जाती है।
मुझे माफ़ कीजिए गुरुदेव, मैंने बहुत कोशिश की पर दीदी ने मेरी एक बात नहीं सुनी।
मूर्ख औरत, तेरी बेवकूफ़ी से आज मेरा बना बनाया खेल खराब हो गया।
विभा श्रीकांत को पूजा में शामिल करने के लिए बुलाती है और वो विजय के कमरे की तरफ़ जाने की कोशिश करता है, परंतु जैसे ही वो कमरे के पास पहुँचता है, विजय के कमरे में बने नागराज की मूर्ति का कवच उसको दूर फेंक देता है। सब लोग श्रीकांत को गिरा देखकर भाग कर जाते हैं। क्या हुआ श्रीकांत आपको?
कुछ नहीं, शायद मैं फिसल गया।
पर भैया, वहाँ तो कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी जिससे आप फिसल जाएँ।
महक हो सकता है तुमको ना दिखाई दी हो।
श्रीकांत गुस्से में वहाँ से अपने कमरे में चला जाता है। रेखा उसके कमरे में उसे बुलाने के लिए जाती है।
आप बाहर क्यों नहीं आ रहे गुरुदेव? आप ठीक तो हैं ना?
हाँ ठीक हूँ। बस मेरी तबीयत थोड़ी खराब है। मैं थोड़ा आराम करना चाहता हूँ।
रेखा वहाँ से चली जाती है। अगली सुबह श्रीकांत नंदिनी की चाय में जहर डालता है, जिससे नंदिनी बेहोश हो जाती है और श्रीकांत सारा इल्ज़ाम महक पर डाल देता है।
ये लड़की मनहूस है आपके घर के लिए। इसकी वजह से ही नंदनी बेहोश हो गई।
महक, मैं हाथ जोड़ती हूँ तेरे सामने, मेरी बच्ची को बख्श दे। जिस घर ने तुझे शरण दी है, तू इसी घर के लोगों को मारना चाहती है।
नहीं आंटी जी, ये झूठ है। मैंने कभी इस घर का बुरा नहीं चाहा। मैं नागराज की मूर्ति की कसम खाकर बोलती हूँ।
महक मूर्ति की कसम खा लेती है। विभा भी महक पर विश्वास करती है और नागराज की मूर्ति के सामने दिया जलाकर बोलती है, नागराज, आपको इस घर में स्थापित करने वाली महक ही है। आज उसको आपकी कृपा की ज़रूरत है, उसकी सहायता करें। महक नंदिनी की तरफ़ देखती है, उसको जहर का पता चल जाता है। फिर महक अपनी नज़रों से नंदिनी के शरीर से जहर निकाल देती है और नंदिनी को होश आ जाता है।
नंदिनी, तुम ठीक हो?
हाँ माँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
देखा रेखा, नागराज की वजह से आज नंदिनी बिल्कुल ठीक है। तुम बेवजह हमेशा ही महक पर शक करती रहती हो। रेखा कुछ नहीं बोलती और वहाँ से चली जाती है और मन ही मन बोलती है।
मुझे जल्द ही कुछ ना कुछ करना ही होगा, वरना मैं अपनी बेटी को खो दूँगी इन लोगों की वजह से।
महक विजय के पास आती है।
अब तुम कैसे हो विजय?
मैं तो ठीक हूँ, तुम बताओ तुम कैसे परेशान हो?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
वैसे महक, मेरा बहुत मन है कि मैं कहीं बाहर घूमने जाऊँ।
महक डरकर बोलती है।
नहीं विजय, अभी तुमको आराम की ज़रूरत है। अभी तुम कुछ दिन इसी कमरे में रहो।
तुम भी सबकी तरह ऐसे मत बोलो, मैं बहुत अकेला महसूस करता हूँ और ऊब जाता हूँ इस कमरे में।
महक हंसने लगती है।
तुम क्यों हंस रही हो महक?
विजय, तुम्हें पता है, जब तुम ऐसे रोनी सी शक्ल बनाते हो तो बहुत प्यारे लगते हो।
अच्छा जी, मुझे नहीं पता था कोई मुझे इतने गौर से देखता है।
महक शर्माती हुई वहाँ से चली जाती है। अगली सुबह महक मंदिर जाने की तैयारी करती है और विभा को बोलती है।
आंटी जी, मैं मंदिर जा रही हूँ, थोड़ी देर में आती हूँ। आपको कुछ बाज़ार से मंगाना तो नहीं है?
नहीं बेटा, बस तुम आराम से आ जाना और जल्दी आना।
ठीक है आंटी जी।
महक घर से चल देती है। श्रीकांत महक को बाहर जाते देख लेता है और उसके पीछे पीछे चल देता है। महक को आभास हो जाता है कि श्रीकांत उसके पीछे आ रहा है, पर वो रुकती नहीं, चलती रहती है और कुछ समय बाद मंदिर से पूजा करके बाहर आ जाती है। श्रीकांत एक पेड़ के पीछे छिपा हुआ था। अचानक महक उसकी नज़रों से ओझल हो जाती है।
कहाँ गई ये नागिन? अचानक कहाँ गायब हो गई?
श्रीकांत जैसे ही बोलकर पीछे मुड़ता है, महक उसके पीछे ही खड़ी होती है। श्रीकांत अचानक उसे देखकर डर जाता है। महक हँसते हुए बोलती है।
<laughs> क्या हुआ श्रीकांत? एक नागिन से डर गया। वैसे तो इतना शक्तिशाली नेवला बने फिरता है।
आहूजा डरेगा, वो भी एक तुच्छ सी नागिन से। दिन में सपने मत देख नागिन।
सपने मैं नहीं देख रही, तू देखता है मुझे और मेरे विजय को मारने के।
श्रीकांत हँसते हुए।
<laughs> नागिन, तेरा विजय तो मरेगा मेरे ही हाथों से, और सिर्फ़ वो ही नहीं, उसका पूरा परिवार।
महक को गुस्सा आ जाता है और वो नागिन रूप में आ जाती है और श्रीकांत को अपनी पूंछ से जकड़ लेती है। श्रीकांत तुरंत नेवला बन जाता है और नागिन की पूंछ से निकल जाता है। महक और श्रीकांत दोनों वापस इंसानी रूप में आ जाते हैं।
दुष्ट नेवले, मेरे विजय और उसके परिवार का कुछ नहीं कर पाएगा तू। जब तक मैं ज़िंदा हूँ, किसी को कुछ नहीं होगा।
नागिन तू देखती रह जाएगी और तेरी ही आँखों के सामने ही सबको मारूँगा मैं। जिस प्रेम की शक्ति पर इतना घमंड करती है तू, तेरे नाक के मारते ही तेरा घमंड और तू दोनों मेरे पैरों में गिरे मिलोगे।
ऐसा कभी नहीं होगा आहूजा।
रेखा महक और श्रीकांत का पीछा करते हुए वहाँ आ गई थी और दोनों की सारी बातें सुन लेती है और दोनों के असली रूप को भी देख लेती है और डर जाती है। फिर रेखा डरते हुए घर की तरफ़ चल देती है। महक रेखा को देख लेती है। रेखा घर पहुंचकर अपने कमरे में चुपचाप बैठ जाती है। विभा बहुत कोशिश करती है रेखा से बात करने की, पर रेखा कुछ नहीं बोलती। तभी महक घर आ जाती है। महक बेटा, पता नहीं आज रेखा को क्या हुआ है। आज से पहले कभी मैंने उसको इतना डरे हुए नहीं देखा।
कुछ नहीं हुआ होगा आंटी जी, बस वो थक गई होंगी। वैसे भी नंदिनी के साथ जो हुआ उसको लेकर शायद वो डर भी गई हो।
हाँ शायद वो नंदिनी को लेकर ही चिंता कर रही होगी। श्रीकांत भी वापस घर आ जाता है और रेखा के पास जाता है।
मैं जानता हूँ रेखा, तुमने आज मेरा और महक का असली रूप देख लिया है, परंतु मैं तुम्हारे परिवार को नुकसान नहीं पहुँचाने वाला, पर वो नागिन बार बार तुम्हारी बेटी को मारना चाहती है।
ऐसा ना बोले गुरुदेव, आप जो भी बोलेंगे मैं करूँगी, बस उस नागिन को इस घर और बेटी की ज़िंदगी से दूर करें। अब मैं उसका मनहूस साया अपनी बेटी पर नहीं पड़ने दूँगी।
ठीक है, बस तुम मेरी सहायता करो।
श्रीकांत ये बोलकर रेखा के कमरे से चला जाता है। अगले दिन रेखा और श्रीकांत विजय को कमरे से बाहर लाने के लिए घूमने का प्लान करते हैं और सबके सामने रेखा बोलती है।
दीदी, मैं सोच रही थी कि विजय कुछ दिन से घर से बाहर नहीं गया और हम सब के लिए भी कुछ अलग माहौल हो जाएगा।
चाची जी, आपने बहुत अच्छा सोचा, मेरा भी बहुत मन था बाहर जाने का।
ठीक है, अगर तुम सबको यही सही लगता है तो चलो तैयारी करो चलने की। महक फिर से डर जाती है और विजय को मना करती है जाने के लिए।
विजय, अभी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम मत जाओ बाहर।
महक, तुम बिना बात के जिद कर रही हो। तुम सब लोग मेरे साथ हो तो मुझे कुछ नहीं होगा। अगर कुछ हुआ भी तो हमेशा के लिए तुम हो ना मुझे बचाने के लिए। <laughs>
और हंसने लगता है।
विजय, ये मज़ाक का समय नहीं है, समझो मेरी बात को।
महक, तुम जाकर तैयार हो जाओ, थोड़ी देर में चलेंगे हम सब।
महक बहुत कोशिश करती है विजय को रोकने की, पर विजय नहीं सुनता और कुछ समय बाद सब लोग घूमने के लिए बस से निकल जाते हैं। अचानक सामने से ट्रक आ जाता है और गाड़ी पुल पर लटक जाती है। सब डर जाते हैं और डर के मारे आँखें बंद कर लेते हैं। श्रीकांत मन ही मन महक को बोलता है।
नागिन अब कैसे बचाएगी अपने परिवार को? महक सबको अपनी शक्ति से मूर्छित कर देती है और फिर खिड़की से नागिन रूप में निकल जाती है और एक विशाल नागिन में बदल जाती है। फिर अपनी पूंछ से बस को खाई में गिरने से बचाने की कोशिश करती है और वो कामयाब भी हो जाती है। फिर महक सबको घर लेकर आती है। सबको होश आ जाता है। फिर सब महक और श्रीकांत से पूछते हैं कि हम सब कैसे बचे। मुझे कुछ भी नहीं पता। मैं भी बेहोश हो गई थी। पता नहीं कैसे। जब मुझे होश आया, हम सब अपने घर में सही सलामत थे और मैं आप सबको जगाने की कोशिश में ही लगी हूँ तब से। विभा श्रीकांत से पूछती है, क्या आपको इस बारे में कुछ पता है श्रीकांत?
नहीं, मुझे भी कुछ नहीं पता।
मुझे लगता है आंटी जी, ये सब नागराज ने किया है। हमेशा की तरह हम सबको बचा लिया। सब लोग नागराज की मूर्ति के सामने जाते हैं और हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं और धन्यवाद भी देते हैं। अगली सुबह महक नहाकर सिर पर तौलिया लपेटे हुए बाथरूम से बाहर आती है। फिर तौलिया हाथ में लेकर बालों को झटकती है। तभी विजय पीछे से आ जाता है और कुछ पानी की बूंदें विजय के ऊपर गिर जाती हैं। मुस्कुराकर बोलता है,
<laughs> महक की मोती मुझे छूकर कुछ हलचल कर रही है। तुम्हें ऐसे देखकर लगता है बस ऐसे ही देखता रहूँ।
अच्छा जी, ऐसे ही देखते रहोगे तो तुम बहक सकते हो।
इस नूर को देखकर कोई भी बहक सकता है।
महक शर्माते हुए अपनी पलकों को झुका लेती है और जैसे ही आगे बढ़ती है उसका पैर पानी से फिसल जाता है। महक गिरने ही वाली होती है तभी विजय महक को पकड़ लेता है।
इतनी आसानी से गिरने नहीं दूँगा मैं तुमको।
कब तक?
जब तक मैं ज़िंदा हूँ।
महक संभल कर बोलती है। विजय, कभी किसी को देखकर तुम्हारी धड़कनें तेज हुई हैं? खुद पर काबू खोने लगा हो। बस मन करे उसका हो जाऊँ या उसको अपना बना लूँ।
हाँ मेरे साथ हमेशा ऐसा होता है किसी को देखकर।
महक गुस्से में पूछती है, किसको देखकर? कौन है वो? विजय महक को पकड़कर अपने पास खींच लेता है।
हमेशा जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। कुछ सवालों के जवाब खुद आँखों से ढूँढने पड़ते हैं मेम साहब।
मुझे तो इन आँखों में बस मैं ही दिख रही हूँ।
अभी बस आँखें ही देखी है तुमने। कभी तुम्हारे पास होने पर मेरी धड़कन कितनी तेज हो जाती है ये सुनना।
कितना झूठ बोलते हो तुम। वैसे आज क्या हो गया तुमको? कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो? विजय कुछ नहीं बोलता और महक को गले लगा लेता है और बोलता है,
महक मेरा मन करता है इस पल को बस कहीं नहीं जाने दूँ।
तो रोक लो इस पल को विजय, बहुत सुकून है इस पल में। इतने में महक की आँखों से आँसू निकल जाते हैं।
महक तुम्हारी ये नम आँखें मुझसे बहुत सवाल करती हैं।
इन सवालों के जवाब भी इन आँखों में ही हैं। विजय महक की आँखों में देखता है।
इतनी गहराई, इतना सुकून है आज इन आँखों में। महक ये आँखें हैं या जन्नत? मुझे बस मैं ही नज़र आता हूँ इसमें।
और मुझे मेरा जहां नजर आता है इसमें।
महक विजय को फिर से गले लगा लेती है और बोलती है, विजय, मेरा जहां मेरी दुनिया सब तुम ही हो। तुमसे शुरू होकर मैं तुम पर ही खत्म हो जाती हूँ।
महक, मुझे नहीं पता कैसे, पर कुछ ही दिनों में तुमने जो मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए किया, मैं खुद को रोक नहीं पाया तुम्हारा होने से। अब कुछ भी करना चाहता हूं सिर्फ तुम्हारे लिए।
विजय, ये कुछ दिनों का नहीं, जन्मों का प्यार है। महक विजय को छोड़ती हुई बोलती है, आज ही सारा प्यार दिखाना है विजय, कोई आ जाएगा।
लेकिन मुझे बहुत कुछ कहना है तुमसे, बहुत कुछ सुनना है, सुनाना है।
तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे बहुत सालों की शिकायत करनी हो मुझसे।
हाँ, कुछ ऐसा ही समझ लो। रात को मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा महक, मंदिर के पास।
महक मुस्कुराते हुए बोलती है, अगर मैं नहीं आई तो?
ऐसा हो ही नहीं सकता। तुम्हारी आंखों में प्रेम है मेरे लिए। तुम मुझसे मिलने जरूर आओगी, विश्वास है मुझे मैडम।
तभी वहां किसी के आने की आहट सुनाई देती है।
महक दीदी, जरा इधर आना।
महक नंदिनी के पास जाती है और बोलती है,
क्या बात है नंदिनी, बहुत खुश नजर आ रही हो आज तुम। हाँ जी, आज मेरा रिजल्ट आया है और मैं बहुत अच्छे अंकों से पास हुई हूँ।
ये तो अच्छी बात है, ऐसे ही मन लगाकर पढ़ाई करो।
दीदी, पता नहीं मम्मी क्यों हमेशा मुझे आपसे दूर रहने के लिए बोलती रहती है। आप बहुत अच्छी हो फिर भी।
हम सबको अच्छे लगे ये जरूरी तो नहीं है नंदिनी। वैसे क्या बोला चाची जी ने तुमको?
मम्मी बोली कि मैं आपसे दूर रहा करूं, आप अच्छी नहीं हैं, मुझे नुकसान पहुंचा सकती हैं।
मैं अच्छी नहीं हूँ, लेकिन क्यों?
अब ये तो मम्मी जानती होंगी या उनका वो रिश्तेदार।
रिश्तेदार वो श्रीकांत?
हाँ वही, और कौन होगा?
क्यों, उसने भी तुमको कुछ बोला क्या?
हाँ, वो बोल रहे थे जब तक महक इस घर में है उनका कोई भी काम सही से नहीं होगा। और दीदी, मैंने तो ये भी सुना कि वो तुमको यहाँ से निकालने के लिए कोई तरकीब निकालेंगे।
कैसी तरकीब?
ये तो मैं नहीं जानती, पर तुम कहीं जाना मत दीदी।
ठीक है मेरी गुड़िया, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी। तभी रेखा की चिल्लाने की आवाज आती है,
कोई तो मदद करो मेरी, विभा दीदी को सांप ने काट लिया है।
महक अपनी आंखें बंद करती है और अपनी दिव्य दृष्टि से देखती है कि आहूजा ने सांप बनकर विभा को डस लिया है। ये सुनकर विजय दौड़कर विभा के पास जाता है और पूछता है,
अरे कहाँ गया वो सांप?
रेखा एक तरफ इशारा करती है और बोलती है,
उधर की तरफ।
हे भगवान, अब क्या होगा? कोई डॉक्टर को लेकर आओ।
तब तक महक भी नंदिनी के साथ वहाँ पर पहुँच जाती है। विजय, इनको उठाकर नागराज की मूर्ति के सामने ले चलो, वही इनको ठीक कर देंगे। महक तब तक अपनी शक्ति से घर के आँगन में एक सांप प्रकट करती है, जो सपेरा बन जाता है। सुंदर बीन की आवाज़ सुनकर बाहर आता है और बोलता है।
महाराज, आप सही समय पर आए हैं। मेरी भाभी को अभी एक सांप ने डस लिया है। कृपया हमारी सहायता करें महाराज। देखिए, हम आपके घर में नहीं आ सकते, परंतु जिसको सांप ने काटा है, आप उसको बाहर आँगन में उठाकर ले आओ।
विजय और सुंदर विभा को आँगन में लेकर आ जाते हैं। सपेरा जानता था कि अगर वो बीन बजाएगा तो महक को तकलीफ़ होगी और वो अपना आपा खो देगी। नागिन रूप में भी आ सकती है, इसलिए वो महक को बोलता है।
लड़की, तुम पास वाले मंदिर से कुछ भाँग के पत्ते ले आओ, तब तक मैं इनका इलाज करता हूँ।
महक मंदिर की तरफ़ चली जाती है। आहूजा मानव रूप लेने ही वाला होता है कि सपेरा बीन की धुन बजाना शुरू कर देता है। उसकी शक्ति की वजह से आहूजा मानव रूप नहीं ले पाता और सांप रूप में ही झाड़ी में जाकर छुप जाता है।
ये क्या हो रहा है? मैं मानव रूप क्यों नहीं ले पा रहा हूँ? अगर ऐसे ही सांप बना रहा तो बीन की धुन सुनाकर ये सपेरा मुझे जहर वापस पिलवा सकता है।
सपेरा बीन बजाता है। आहूजा खुद को रोकने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन बीन की धुन से वो अपने ऊपर काबू खो देता है और उसको झाड़ी से बाहर आना ही पड़ता है। विजय आहूजा को सांप रूप में देखकर
क्या ये वही सांप है जिसने माँ को डसा था?
हाँ मुझे यही लगता है।
सांप मजबूर होकर धीरे धीरे विभा के पास जाता है और जहर को वापस चूस लेता है और फिर वापस चला जाता है।
अब मैं चलता हूँ। जब वो लड़की आए पत्ते लेकर, उसको पीस कर जिस जगह सांप ने काटा था वहाँ लगा देना।
सपेरा चला जाता है। फिर कुछ समय बाद विभा को धीरे धीरे होश आने लगता है और महक भी मंदिर से बाहर आ जाती है। विजय, लो मैं भाँग के पत्ते ले आई।
ठीक है, इसको पीस लेना और माँ को लगा देना।
इतने में विभा को सही से होश आ जाता है।
आप ठीक हो ना माँ? वो सांप कहाँ से अचानक आ गया?
पता नहीं मुझे कुछ भी। अचानक से वो सांप घर में आ गया और मुझे डस लिया।
कोई बात नहीं माँ, अब आप ठीक हो। वो तो भला हो सपेरे का कि वो सही समय पर आ गया।
कौन सा पेरा?
ताई जी, आपके बेहोश होने के बाद एक सपेरा आया था, उसने ही आपकी जान बचाई।
ये सब सिर्फ़ नागराज की कृपा है।
ये नागराज की कृपा नहीं है, जब से ये मूर्ति इस घर में आई है, तब से ये सब हो रहा है।
जहर वापस चूसने पर आहूजा की हालत खराब हो गई थी। वो मानव रूप में आकर जंगल में ही तड़प रहा था।
रक्षा करो गुरुदेव।
महक नाग रूप बनाकर आहूजा के पास जाती है और बोलती है, देखा आहूजा, गलत करने का नतीजा, जो दूसरों के लिए बुरा करता है उसके साथ बुरा होता है।
नागिन, तू ज़्यादा खुश मत हो, अभी तू मेरी शक्तियों से परिचित नहीं है। मैं इतनी जल्दी हार नहीं मानूँगा।
महक वहाँ से चली जाती है और आहूजा का विलाप काल गुरु तक पहुँच जाता है और काल गुरु सब घटना जान जाते हैं। फिर काल गुरु मंत्रों के जहर के प्रभाव को खत्म कर देते हैं।
मेरी रक्षा के लिए धन्यवाद गुरुदेव।
आहूजा मन में सोचता है, अब कोई नई चाल सोचनी पड़ेगी।
नागिन, इस बार तेरा और तेरे नाग का बच पाना बहुत मुश्किल होगा।
विजय महक का मंदिर में इंतज़ार करता है और महक कुछ समय बाद मंदिर में पहुँच जाती है।
कहाँ रह गई थी तुम महक? कब से इंतज़ार कर रहा था तुम्हारा।
मैं घर से निकल ही रही थी कि अचानक कुछ काम आ गया तो बस उसे करने में समय लग गया। देर से आई हूँ, परंतु आई तो हूँ विजय।
और हंसने लगती है।
अच्छा अगर इंतज़ार करते करते मेरी जान चली जाती तो?
महक विजय को गले लगा लेती है।
कैसी बातें कर रहे हो तुम? ऐसा कभी नहीं होगा। मेरे होते हुए तुम्हें कुछ नहीं होगा।
इतनी सी बात पर इतना डर गई।
तुम्हारे लिए ये इतनी सी बात है, परंतु मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तुम्हारे बिना तो मैं अपनी ज़िंदगी का एक पल भी नहीं सोच सकती।
इतनी जल्दी इतना प्यार कैसे हो गया महक?
ये कुछ पलों का प्यार नहीं है विजय, जन्मों का प्यार है। मैं हर जन्म में सिर्फ़ तुम्हारी होना चाहती हूँ, तुम्हें अपना बनाना चाहती हूँ।
वैसे महक तुम बहुत प्यारी बातें करती हो।
मैं सिर्फ़ तुमसे प्यार करती हूँ, बातें तो दिल खुद ही बोल देता है।
और क्या क्या बोलता है तुम्हारा दिल महक?
मेरा दिल बोलता है। <laughs>
हँसते हुए दोबारा ये ही बोलती है।
मेरा दिल बोलता है कि विजय पागल है।
हाँ विजय पागल है महक के प्यार में।
अच्छा जी, वैसे बहुत देर हो गई है, अब हमें घर चलना चाहिए।
ठीक है, पर तुम जाओ, मुझे कुछ काम है अपने दोस्तों से तो थोड़ी देर में आता हूँ मैं। तुम आराम से जाना।
महक घर की तरफ़ चल देती है और कुछ समय बाद उसको एक आवाज़ सुनाई देती है जो बोलती है।
ओहो, अब बात इतनी आगे बढ़ चुकी है कि अब अकेले में मुलाकात भी होने लगी।
महक पीछे मुड़कर देखती है।
आहूजा, तू? तुझे कोई ज़रूरत नहीं है मेरा पीछा करने की।
ज़रूरत है नागिन, ज़रूरत है। आखिर हम दुश्मन है, दुश्मनी में एक दूसरे के बारे में पता होना चाहिए।
और हंसने लगता है।
<laughs>
तेरा पीछा करना बहुत महँगा पड़ सकता है तुझे। तेरी जान से भी हाथ धोना पड़ सकता है।
किसको किसकी जान से हाथ धोना पड़ेगा ये तो वक्त बताएगा। इतना ज़रूर है नागिन कि मैं तुझे मौत नहीं दूँगा, पर तू तड़पती रहेगी ज़िंदगी भर अपने नाग के वियोग में। मौत से भी बदतर ज़िंदगी होगी तेरी।
गुस्से में।
अगर तूने विजय को आँख उठाकर भी देखा तो मैं तेरी आँखें नोच लूँगी।
मैं क्यों देखूँगा उसको आँख उठाकर? वो तुच्छ से नाग के लिए मैं अपना समय क्यों बर्बाद करूँ? परंतु वो किसी को देखेगा और तुझे हमेशा के लिए भूल जाएगा। तू देखती जा नागिन, क्या करता हूँ मैं?
महक चलने की कोशिश करती है, पर आहूजा आगे खड़ा हो जाता है। फिर महक गुस्से से बोलती है,
हट जा मेरे रास्ते से दुष्ट।
आहूजा हट जाता है और हँसते हुए बोलता है,
जा नागिन, जल्दी जा, बचा ले अपने नाग को।
महक जल्दी से घर पहुँच जाती है और कुछ समय बाद विजय भी घर आ जाता है। फिर सब अपने कमरों में सोने चले जाते हैं। रात में विजय को एक सपना दिखाई देता है। विजय एक नाग बन गया है और ज़मीन पर रेंग रहा है। कुछ समय बाद एक नागिन उसके पास आती है और देखते ही देखते वो एक लड़की बन जाती है।
तुम कौन हो? मैं सांप कैसे बना? ये सब क्या हो रहा है?
तुम एक इच्छाधारी नाग ही हो नागेश, बस अपनी शक्तियों को भूल चुके हो। अगर तुम कोशिश करोगे तो तुम्हें सब याद आ जाएगा।
विजय खुद का रूप बदलने की कोशिश करता है और वो नागेश के रूप में आ जाता है। नागेश रूप में आते ही विजय की डर के मारे आँखें खुल जाती हैं। विजय उठकर बोलता है
ये कैसा सपना था? मैं नाग हूँ। अरे नहीं नहीं, ये सिर्फ़ एक सपना था।
और विजय दोबारा सो जाता है। अगली सुबह महक बैठी होती है। विजय भी उसके पास आकर बैठ जाता है और बोलता है,
कैसी हो महक?
मैं तो ठीक हूँ जनाब, तुम बताओ।
क्या बताऊँ महक, रात एक अजीब सा सपना देखा मैंने।
अजीब कैसे? ऐसा क्या देख लिया?
मैंने देखा मैं एक इच्छाधारी नाग हूँ और मेरे सामने एक इच्छाधारी नागिन भी थी।
सोच में पड़ जाती है और फिर बोलती है।
क्या? सच में विजय, तुमको ऐसा कुछ सपना आया?
क्यों, तुम्हें क्या लगता है? मैं तुमसे झूठ बोल रहा हूँ। वैसे क्या नाम बोली थी वो लड़की? आ, हाँ याद आया, नागेश। वो बोली यही मेरा असली नाम है और नाग रूप ही मेरा असली अस्तित्व है।
महक को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब विजय के साथ क्या हो रहा है। तो वो अकेले में जाकर कुछ दिव्य तरंगे नागराज के पास भेजती है और उनसे ही नागराज से बात करती है।
नागराज, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि आखिर विजय के साथ ये सब क्या हो रहा है। उसको अचानक पिछले जन्म की बातें क्यों याद आ रही हैं?
नरगिस अब तुम्हारे और नागेश के मिलन की घड़ी समीप है। इसी कारण विजय को नागेश और नरगिस के बारे में सब पता चलना आरंभ हो चुका है। कुछ ही समय में उसको तुम्हारे नागिन होने का भी पता चल जाएगा।
नागराज, विजय को मेरे नागिन होने का पता चलने के बाद भी क्या वो मुझे ऐसे ही प्रेम करेगा?
प्रेम बंधन एक अटूट बंधन है नरगिस, इसे कोई तोड़ नहीं सकता, नागेश स्वयं भी नहीं। वैसे नरगिस, मैं सदैव ही तुम्हारे साथ हूँ, पर तुम्हें अब और ज़्यादा सतर्क रहना होगा। आहूजा कोई नई योजना बना रहा है।
जो आज्ञा नागराज। महक इतना बोलकर चली जाती। दूसरी तरफ़ विजय अकेले ही ऐसे बैठे मुस्कुरा रहा था। विभा ये सब देख लेती है। बेटा विजय, क्या सोच रहे हो? आजकल तुम्हारे चेहरे पर एक अलग ही चमक है।
कुछ नहीं माँ, बस ऐसे ही। वैसे माँ, महक कैसी लगती है आपको?
महक, वो तो एक बहुत अच्छी लड़की है, बहुत सुंदर और गुणी भी है। वैसे तुम अचानक उसके बारे में क्यों पूछ रहे हो?
कुछ नहीं माँ, बस ऐसे ही।
और विजय शर्माने लगता है। विभा को भी अपने बेटे के मन में चल रहे प्रेम भाव समझ आ जाते हैं। वैसे मैं सोच रही हूँ, अगर तुम्हें कोई आपत्ति ना हो तो तुम्हारी शादी महक से करवा दूँ।
क्या सच्ची माँ?
फिर अपनी भावना पर काबू करके विजय मना कर देता है।
नहीं नहीं माँ, ऐसी कोई बात नहीं है। ये शादी, उफ, अभी नहीं।
ठीक है, तो मैं किसी और लायक लड़के को तलाश करती हूँ महक के लिए। विजय तुरंत बोल देता है।
नहीं नहीं, ये मैं नहीं होने दूँगा।
बेटा, एक माँ से अपने बच्चे के मन की कोई भी बात छुप नहीं पाती। विजय शर्माते हुए वहाँ से उठकर चला जाता है। फिर विभा भी महक के पास आ जाती है और बोलती है, महक, मुझे कुछ बात करनी है तुमसे।
जी आंटी जी, बोलिए।
आज बहुत दिनों बाद मैंने विजय को इतना खुश देखा, तो मैं सोच रही थी कि जिस वजह से वो इतना खुश है, उस वजह को हमेशा के लिए उसके पास ले आऊँ। ये तो अच्छी बात है आंटी जी, किसी की इच्छा पूर्ण करना अच्छी बात होती है। पर उसकी इच्छा के लिए तुम्हारी हाँ की भी जरूरत है। महक विभा की बातों को समझ जाती है और शर्माने लगती है। महक, क्या तुम मेरे बेटे विजय से शादी करोगी? अगर तुम्हें वो पसंद हो तो मैं तुम्हें अपनी बहू बनाना चाहती हूँ। महक नीचे सिर करके बोलती है,
आंटी जी, जो भी आपको सही लगे।
विभा ये बात घर में सबको बताती है और सब राजी हो जाते हैं। फिर रेखा ये बात श्रीकांत को जाकर बताती है।
क्या तुमको पता है विभा दीदी विजय और उस नागिन महक की शादी करवा रही हैं?
वो नागिन और उसके नाग का मिलन नहीं हो सकता। कुछ कर मूर्ख औरत।
हाँ, तुमसे तो कुछ होता नहीं है, मैं ही करूं। वैसे भी इस घर में मेरी सुनता ही कौन है, तुम ही करो जो करना है।
ठीक है, मैं ही कर लूँगा जो करना है।
और गुस्से से चला जाता है। जैसे ही वो बाहर जाता है, तभी वो देखता है कि विजय सीढ़ियों से नीचे आ रहा था। तभी श्रीकांत अपनी शक्तियों से विजय को गिरा देता है, जिससे विजय ऊपर से नीचे सीढ़ियों पर लुढ़कते हुए आता है। विजय को ऐसे घायल ज़मीन पर देखकर महक विजय का सिर गोद में रख लेती है और गुस्से से श्रीकांत पर अपनी आँखों की शक्ति छोड़ती है, जिससे श्रीकांत दूर जा गिरता है। क्या हुआ महक? उसकी तरफ़ आते हुए बोली और विजय को महक की गोद में लेटा हुआ देखकर डर जाती है। विभा रोते हुए बोलती है, क्या हुआ मेरे बेटे को? इतनी चोट विजय के सर पर कैसे आई? सीढ़ियों से उतरते वक्त शायद इनका पैर फिसल गया। जब तक मैं यहाँ पहुँची तब तक बहुत घायल हो चुके थे ये। सुंदर डॉक्टर को लेकर आता है और कुछ समय बाद विजय को होश आ जाता है। कैसा है मेरा लाल?
मैं ठीक हूँ माँ।
महक, नंदिनी, माँ, आप सब मत रो, मैं ठीक हूँ। आप सब चिंता मत कीजिए।
सीढ़ियों से टकराने से विजय की याददाश्त वापस आ गई थी।
नागिन, तूने पूरे घर को अपने वश में कर लिया है, लेकिन मैं तेरे और तेरे नाग का मिलन कभी नहीं होने दूँगा।
आहूजा, क्यों अपने प्राण गंवाना चाहता है तू? मेरे और विजय के बीच में जो कोई भी आएगा उसे अपना जीवन त्यागना पड़ेगा।
तू देखती जा नागिन, जिस विवाह को तूने अपनी ढाल बनाया है वो ही तेरी शादी विजय से नहीं होने देगी।
पागल नेवले, तू अभी प्रेम शक्ति से वंचित है। अगर प्रेम शक्ति को जानना चाहता है तो अपने गुरु से पूछ, क्यों वो हमेशा मेरी प्रेम शक्ति से हार जाता है? ऐसी गलती तू मत कर।
अपने गुरुदेव का ही तो बदला लेने आया हूँ मैं नागिन।
अरे श्रीकांत, महक, तुम दोनों क्या बातें कर रहे हो? जी आंटी जी, कुछ खास नहीं। श्रीकांत महक की तरफ़ देखता हुआ बोलता है।
कुछ नहीं कुछ नहीं, बस महक को शादी की बधाइयाँ दे रहा था।
महक वहाँ से चली जाती है। फिर श्रीकांत विभा से बोलता है,
तुम मुझ पर विश्वास नहीं करती हो, परंतु मेरी शक्ति कहती है इस घर पर नागिन का वास है।
श्रीकांत, शुभ बातें किया करो। आज इतने समय बाद मेरे घर में खुशियाँ लौट आई हैं और तुम अशुभ बातें कर रहे हो।
आज नहीं तो कल तुम्हारे सामने सच आएगा ही आएगा।
और श्रीकांत वहाँ से चला जाता है। आधी रात में विभा को प्यास लगती है और वो पानी पीने बाहर जाती है। तभी उसे एहसास होता है जैसे कोई बाहर है और बाहर देखते हुए बोलती है, ये महक इतनी रात में कहाँ जा रही है? विभा इतना ही बोलती है कि महक अचानक अपने नागिन रूप में आ जाती है और रेंगते हुए चली जाती है।
नहीं, ये नहीं हो सकता। और दौड़कर महक के कमरे में जाती है। महक को अपने बिस्तर पर लेटा हुआ देखकर विभा बोलती है, महक तो यहाँ सो रही है, फिर जो मैंने देखा वो क्या था? महक विभा को देख लेती है, इसलिए विभा के कमरे में जाने से पहले महक वहाँ चली जाती है। विभा दोबारा बाहर जाती है देखने के लिए, तभी महक दोबारा नागिन रूप लेकर बाहर जाती है और पहले नागिन फिर नेवला बनती है और कुछ ही क्षण में श्रीकांत का रूप ले लेती है। अच्छा तो ये श्रीकांत था, मतलब कि ये मानव नहीं है, इसने ही मुझे डसा था और अब महक का रूप धारण करके मुझे भ्रमित कर रहा था। विभा अपने कमरे में चली जाती है। हे नागराज, मेरे परिवार की रक्षा करना। अगली सुबह, महक बेटा मेरे पास आओ। जी आंटी जी बोलिए। अब भी आंटी बोल रही है मुझे, अब तू मेरे होने वाली बहू है, तो अब विजय की तरह माँ बोला कर मुझे। तभी श्रीकांत उसके पास आ जाता है और विभा डर जाती है, लेकिन होश संभाल कर महक को बोलती है, बेटा श्रीकांत के लिए भी चाय ले आओ।
रात अपनी आँखों से सब सच देख लिया। ये कोई लड़की नहीं है, नागिन है, नागिन। हम्म, बदला लेने आई है तुम्हारे घर।
हाँ, कल रात सब सच का पता चल गया है मुझे कि कौन क्या है। अब बहुत दिन हो गए तुम्हें यहाँ आए, मुझे लगता है अब तुम्हें अपने घर जाना चाहिए। श्रीकांत गुस्से से बोलता है,
पागल औरत, सिर्फ़ मैं ही तुझे और तेरे परिवार को इस नागिन से बचा सकता हूँ, और तू मुझे ही जाने को बोल रही है।
महक नागिन नहीं है, तू पाखंडी है। जब रात मैंने तुझे महक के रूप में देखा, एक पल के लिए मैं भी तेरी बात में आ गई थी, पर जब वापस बाहर आई तो तुझे तेरे असली रूप में देख लिया था मैंने। इतने में ही रेखा वहाँ आ जाती है। रेखा, तूने झूठ बोला मुझसे कि ये तेरा रिश्तेदार है, ये तो एक बहरूपिया है। रेखा डर जाती है। दीदी वो। तभी श्रीकांत गुस्से में नंदिनी को गोद में उठा लेता है।
मैं इस लड़की को अपने साथ लेकर जा रहा हूँ, अब नागिन को आना होगा मेरे पास।
इतना बोलकर श्रीकांत गायब हो जाता है और विभा डर कर बेहोश हो जाती है। फिर रेखा भागकर महक के पास जाती है।
महक, मेरी नंदिनी को बचा लो।
क्या हुआ नंदिनी को?
मैंने आज तक तुम्हारे साथ बुरा किया, जिसकी सजा मेरी बेटी को मिल रही है आज। मेरी मदद करो।
महक अपनी आँखें बंद करती है और अपनी दिव्य दृष्टि से सब देख लेती है। आप चिंता न करें, मैं नंदिनी को वापस लेकर आऊँगी। महक आहूजा का पीछा करती है और दौड़ते दौड़ते नागिन बन जाती है। महक आहूजा के पास पहुँच जाती है और उसको अपनी पूंछ में जकड़ लेती है, जिससे नंदिनी छूट जाती है। महक आहूजा को ज़मीन पर पटकती है। आहूजा महक की पकड़ से आज़ाद होते ही नेवला रूप ले लेता है।
नागिन, अब तक तेरी लड़ाई सिर्फ़ साधारण नेवले से हुई होगी, मेरे जैसे शक्तिशाली नेवले से नहीं।
मेरी लड़ाई सिर्फ़ पाप से हुई है और मैंने हमेशा पाप को मिटाया है आहूजा। नरगिश फिर आहूजा पर विष की फुंकार मारती है, लेकिन फुंकार आहूजा के गले में पड़ी माला से टकराकर वापस आ जाती है।
मैं तेरा काल हूँ नागिन, तेरा काल।
और दौड़कर अपने मुँह से नागिन की गर्दन पकड़ लेता है। नागिन नेवले को चारों तरफ़ से जकड़ने लगती है, जिससे उसका दम घुटने लगता है और वो नागिन की गर्दन छोड़ देता है।
मुझे मारना इतना आसान नहीं है नागिन।
पाप कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, आखिर में उसे मिटना ही पड़ता है आहूजा। आहूजा नागिन पर आग छोड़ता है, फिर नरगिश भी अपनी आँखों से आग छोड़ती है, जिसके कारण नेवले की आग कम हो जाती है। नागिन फिर अपनी शक्ति नेवले पर छोड़ती है, किंतु वो माला में समा जाती है। नागिन समझ जाती है कि जब तक माला आहूजा के गले में पड़ी रहेगी, उसको मारना असंभव है। नरगिश एक विशाल नागिन में बदल जाती है और इससे पहले आहूजा कुछ समझ पाता, वो अपनी पूंछ से पकड़कर उल्टा लटका देती है, जिससे उसकी माला गिरकर पत्थर से टकरा जाती है। अब तेरा अंत भी निकट है आहूजा! और नेवले को एक पत्थर पर पटक पटक कर मारती है। आहूजा फिर मानव रूप लेकर तड़पने लगता है
गुरुदेव गुरुदेव।
और कुछ ही क्षण में अपना दम तोड़ देता है। कालगुरु के पास रखा नारियल किसी बम की तरह फट जाता है।
नहीं, आहूजा नहीं मर सकता। उसके प्राण लेने की ताकत किसी में नहीं है। नागिन, तूने मेरे हर प्रयास को विफल किया है, लेकिन अब कालगुरु तुझसे तेरे किए का बदला लेगा। मैं आ रहा हूँ नागिन।
नरगिश नंदिनी को उठाकर घर की तरफ़ चल देती है। महक रूप बनाकर नरगिश रेखा के पास पहुँच जाती है। रेखा नंदिनी को गोद में बिठाकर चूमती है और बोलती है, तू ठीक है मेरी गुड़िया? विभा को होश आ जाता है। नंदिनी बेटा, तुम ठीक हो?
मैं ठीक हूँ ताई जी।
ये कैसी अनहोनी घटना घटी हमारे घर में, कैसे विश्वास करूँ इसका? दीदी, महक ने हमारी नंदिनी को उस बहरूपिये से बचाया है। लेकिन कैसे? सब नागराज की कृपा है। तभी एक आवाज़ आती है।
नागराज नहीं, ये तेरा किया धरा है।
महक पीछे मुड़कर देखती है और बोलती है, तू यहाँ भी आ गया कालगुरु?
हाँ नागिन, तेरा बल खत्म, तुझे तेरे असली रूप में आना ही होगा इन सब के सामने।
कालगुरु, तू ये मत भूल, तू आज भी गलत कर रहा है। सच्चे प्रेम की शक्ति से तू पहले भी हारा है। मैं एक पतिव्रता नारी हूँ, अपने प्रेमी के लिए कुछ भी करूँगी।
पतिव्रता, वो भी एक नागिन।
कौन हो तुम? क्यों मेरी बच्ची को परेशान कर रहे हो?
ये कोई बच्ची नहीं है, एक iccha dhari nagin है जो तेरे कुल को खत्म करने आई है।
झूठ मत बोलो कालगुरु, मैं सिर्फ़ अपने नागेश के लिए आई हूँ।
हाँ, और तेरी वजह से इसके बेटे को आज मरना होगा, मरना होगा इसे।
मेरे नागेश को कुछ करने की कोशिश भी मत करना कालगुरु। ये नागेश कौन है और महक क्या सच्चाई है, मुझे बताओ।
ये तुम्हें कुछ क्षण में पता चल जाएगा कि कौन क्या है और तेरा विजय इसका नागेश है।
कालगुरु अपनी शक्ति से महक के चारों ओर एक आग का गोला बनाता है, तभी विजय वहाँ आ जाता है।
क्या हो रहा है यहाँ? ये कौन है? तेरा और तेरी नागिन का काल हूँ मैं। कौन नागिन? पाखंडी तू चला जा यहाँ से और मेरी महक को छोड़ दे। चला जाऊँगा, पर या तो तेरे प्राण देकर या Nagmani लेकर। हा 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 हा।
कालगुरु विजय पर वार करता है, परंतु उसका वार विफल हो जाता है।
एक साधारण मानव मेरे वार को सहन नहीं कर सकता। तूने कैसे कर लिया?
तभी नागराज की आवाज़ आती है।
क्योंकि नागेश को सब याद आ गया, उसके बारे में, उसके असली रूप के बारे में, और उसकी समस्त शक्तियाँ वापस आ गई हैं। अच्छा तो तू है नागराज जो इनकी मदद कर रहा है, लेकिन तू भी आज मेरे कहर से इनको नहीं बचा सकता।
कालगुरु फिर से विजय पर वार करता है। विजय अपने नागेश रूप में आ जाता है और वार को अपने सीने पर सहन कर लेता है।
तूने आज तक जो कुछ भी किया है मेरे और मेरी नरगिस के साथ, आज मैं तुझे तेरे कर्मों की सजा दूँगा।
कालगुरु हँसते हुए।
हा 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 हा। छोटा मुँह और बड़ी बात, अच्छी नहीं लगती इच्छाधारी नाग।
कालगुरु फिर से नागेश पर अपनी शक्ति से वार करता है, जिससे इस बार नागेश घायल होकर ज़मीन पर गिर जाता है। नागेश को ज़मीन पर गिरा देखकर महक को गुस्सा आ जाता है और वो अपने नरगिस रूप में आ जाती है। फिर अपनी शक्ति से नागेश को ठीक करती है। मेरे होते हुए तू मेरे नागेश का कुछ नहीं कर सकता, पाखंडी।
ठीक है, तो पहले तुझे ही खत्म कर देता हूँ।
कालगुरु अपनी शक्ति नरगिश की तरफ़ छोड़ देता है, परंतु नागेश उठकर उसको अपने ऊपर ले लेता है और दूर जा गिरता है। नरगिश के क्रोध की सीमा पार हो जाती है और वो एक विशाल नागिन के रूप में बदल जाती है। नरगिश कालगुरु के आग के बंधन को अपनी शक्ति से खत्म कर देती है। मुझे लगा था कि तू एक सिद्ध तपस्वी है, बस कुछ भटक गया है, इसलिए तुझे जीने का एक और अवसर प्रदान किया था, किंतु तू उसके काबिल नहीं है।
मैं किस काबिल हूँ नागिन, ये तुझे मेरी शक्तियाँ बताएँगी।
कालगुरु नरगिश की तरफ़ एक शक्ति का गोला फेंकता है, फिर नागिन भी उसकी तरफ़ वैसा ही गोला फेंक देती है, जिससे एक भीषण विस्फोट होता है और कालगुरु उस धुएँ में गायब हो जाता है। इस विस्फोट से पूरा नागलोक हिल जाता है।
ये कैसा विस्फोट था नागराज, जिससे नागलोक हिल गया? ये एक प्रेम शक्ति का पाप की शक्ति से टकराव था। नरगिस का कालगुरु से ये युद्ध अत्यंत ही प्रलयकारी हो सकता है। नरगिस की अगर हार होती है तो सारा नागलोक कालगुरु के अधीन हो जाएगा। लेकिन कैसे नागराज?
क्योंकि नरगिस की प्रेम शक्ति से प्रभावित होकर मैं खुद उसके शरीर में विराजमान हूँ। उसकी पराजय मेरी पराजय है। कालगुरु ये बात भली भांति जानता है, इसीलिए वो उस पर अधिक शक्तिशाली शस्त्रों का प्रयोग नहीं कर रहा है। नागराज फिर कालगुरु को पराजित करने का कोई उपाय तो होगा? एक उपाय है। वो क्या है नागराज? महक और विजय की शादी करवानी होगी, जिसके पश्चात उनके प्रेम की शक्ति से एक दिव्य शक्ति का जन्म होगा और वो ही कालगुरु के अंत का कारण बनेगी।
उधर विभा और रेखा महक और विजय की सच्चाई जानने के बाद उन्हें अपना लेते हैं और उनकी शादी की तैयारी करते हैं। विभा नरगिश के पास जाती है और उससे पूछती है, नरगिश बेटा, शादी में शामिल होने के लिए क्या तुमको अपने किसी रिश्तेदार को बुलाना है? नहीं आंटी जी, मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है। बस मैं चाहती हूँ आप निरूपा और उसके पूरे परिवार को भी बुला लें। विभा निरूपा और उसके परिवार को शादी के लिए बुला लेती है। निरूपा अपने भाई रवीश के साथ शादी में आती है। नरगिश उन दोनों को देखकर खुश हो जाती है। रवीश, तुमको याद है बचपन में जो नागेश और नरगिश की हमने मदद की थी, वो यही है।
अच्छा वैसे तुम बहुत सुंदर हो नरगिस, मुझे इतने साल बाद तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा।
इतने में ही नागेश वहां आ जाता है और रवीश को देखकर बहुत खुश हो जाता है और खुशी के मारे रवीश को गले लगा लेता है।
इतने साल बाद तुमको देखकर बहुत खुश हुई मेरे दोस्त। तुमने बचपन में बहुत मदद करी हमारी और निरूपा तो आज तक सिर्फ़ हमारी मदद ही करती आ रही है। तुम्हारा ये एहसान हम कभी नहीं भूल सकते। कोई बात नहीं, दोस्त बोला है और एहसान की बात कर रहे हो।
कुछ ही क्षण में नरगिश और नागेश की शादी हो जाती है और नरगिश मन ही मन सोचती है, शायद काल गुरु को अपनी गलती का एहसास हो गया होगा और वो हमारी जिंदगी से दूर चला गया। ऐसे ही खुशी खुशी एक साल बीत जाता है और ना तो कालगुरु ना ही उसका कोई शिष्य नरगिश और नागेश की खुशी में दखल देने आया। नरगिश और नागेश को एक बहुत ही प्यारी बेटी होती है जिसका नाम वो काव्या रखते हैं। सब पुरानी बातें भूलकर अपनी जिंदगी राजी खुशी जी रहे थे। शादी के बाद पहली बार नरगिश नागेश के साथ दिवाली की तैयारी करती है। नरगिश पूरे घर को दियों से सजा देती है। शाम को विभा सबको पूजा के लिए बुलाती है। नरगिश और नागेश मिलकर आरती करते हैं। नरगिश लक्ष्मी पूजा करती है और आरती गाती है। ओम जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता, तुमको निश दिन सेवत, मैया जी को निश दिन सेवत, हरि विष्णु धाता। ओम जय लक्ष्मी माता, ओम जय लक्ष्मी माता।
और फिर पूरा परिवार पटाखे चलाता है। नरगिश बहुत डरती है पटाखों से, क्योंकि इससे पहले उसने कभी पटाखे नहीं जलाए थे। नागेश नरगिश को फुलझड़ी देता है। पूरा परिवार खुश होता है। नरगिश फिर काव्या को लेकर घर में अंदर चली जाती है और उसे कमरे में अकेला छोड़कर उसके लिए दूध लेने चली जाती है। पर जब वो वापस आती है तो उसकी बेटी काव्या गायब होती है। नरगिश रोने लगती है और नागेश को बुलाती है। नागेश नागेश इधर आओ, हमारी बच्ची।
क्या हुआ हमारी बच्ची को?
नागेश बिस्तर पर देखता है तो काव्या वहाँ नहीं थी। नागेश बोलता है,
नरगिस देखो घर में ही होगी किसी के पास।
नरगिश और नागेश पूरे घर में बच्ची को ढूंढते हैं पर वो नहीं मिलती। तभी नरगिश गुस्से में बोलती है, नागेश मुझे लगता है कालगुरु वापस आ गया है, वो ही हमारी बेटी को लेकर गया होगा। नरगिश, नागेश और बाकी घर वाले नागराज की पूजा करते हैं और तभी उन्हें नागराज बताते हैं,
तुम्हारा अंदाजा बिल्कुल सही है नरगिस, तुम्हारी बेटी को काल गुरु ही लेकर गया है, पर वो तुम्हारी बेटी को साथ लेकर नहीं गया, बल्कि अपने काल को साथ लेकर गया है।
पर नागराज, मेरी बेटी अभी बहुत छोटी है, वो एक साधारण इंसान है, वो काल गुरु का काल कैसे बनेगी?
नरगिस भले ही तुम्हारी बेटी छोटी है अभी और अभी एक साधारण इंसान ही है, किंतु उसके माता पिता एक शक्तिशाली नाग नागिन है, जिसके कारण वो एक दिव्य बच्ची है और 18 वर्षों के बाद उसमें भी वो सब शक्तियां आ जाएंगी।
पर नागराज, अभी मेरी बेटी कहाँ है?
तुम काली पहाड़ी के शिव मंदिर जाओ और वहाँ शिव की आराधना करो, उससे तुम्हारा शत्रु खुद विवश हो जाएगा और तुम्हारे सामने खुद प्रकट हो जाएगा।
नरगिश और विजय काली पहाड़ी पर पहुंच जाते हैं और शिव की आराधना शुरू कर देते हैं, पर काल गुरु की कोई जानकारी नहीं मिल रही थी, जिससे हताश होकर नरगिश अपना सिर शिव मूर्ति के चरणों में मारने लगती है। कुछ समय बाद काल गुरु काव्या के साथ वहां प्रकट हो जाता है।
ये कैसी शक्ति थी जो मुझे यहाँ प्रकट कर दिया?
ये देवों के देव महादेव की शक्ति है, जिसके सामने तेरे जैसे पाखंडी का कोई छल कपट काम नहीं करेगा। कालगुरु नरगिश और नागेश को अपनी शक्ति से बने एक दिव्य गोले में बंद कर देता है, जिससे नरगिश और नागेश छूटने की बहुत कोशिश करते हैं, किंतु छूट नहीं पाते। बहुत कोशिश के बाद भी वो उसे भेद नहीं पाते। तब नरगिश नागराज से मदद मांगती है और उनकी मदद के लिए नागराज एक बहुत छोटा सा नाग रूप बनाकर गोले में प्रकट होते हैं। नागराज पाप के विरुद्ध मेरी सहायता करें।
नरगिस, कालगुरु को हराने का सिर्फ एकमात्र उपाय है।
वो क्या है नागराज?
मैं अपनी समस्त शक्ति तुमको प्रदान करता हूँ, किंतु कालगुरु का अंत तुम्हारी बेटी के हाथों ही संभव होगा।
नागराज अपनी शक्ति नरगिश को प्रदान करते हैं और गायब हो जाते हैं। नरगिश गोले को भेद कर बाहर आ जाती है और गुस्से से कालगुरु को बोलती है, कालगुरु, आज तेरा काल तुझे मेरे समीप ले आया है।
काल तो आज तेरा और तेरे नाक का आया है।
नरगिश क्रोध से भरकर एक विष फुंकार कालगुरु की तरफ़ छोड़ती है।
इतनी शक्ति से फुंकार मेरे पाँव ज़मीन से उखाड़ रही है ये। ये कोई मामूली शक्ति नहीं हो सकती। नरगिस, मुझे पता है तुझमें देव शक्ति ने प्रवेश किया है, लेकिन आज तुझे कोई नहीं बचा सकता।
फिर कालगुरु अपनी शक्ति से नरगिश की तरफ़ अग्नि छोड़ता है, परंतु नरगिश उस पर जल वर्षा छोड़ देती है, जिससे अग्नि कम हो जाती है। उसके बाद कालगुरु तेज हवाओं का बवंडर नरगिश की तरफ़ छोड़ता है, जिससे नरगिश काव्या के पास जाकर गिरती है। काव्या डर के मारे रोने लगती है। नरगिश उसे गोद में उठा लेती है।
बस, बहुत खेल खेल लिया तेरे साथ नागिन, अब और नहीं।
कालगुरु अपनी समस्त शक्ति से बने एक दिव्य त्रिशूल को प्रकट करता है।
ले, संभाल मेरे आखिरी बार को।
कालगुरु वो त्रिशूल नरगिश की तरफ़ फेंकता है, परंतु वो त्रिशूल नरगिश के पास आकर रुक जाता है। काव्या नरगिश की गोद में थी। वो तपस्या से प्राप्त त्रिशूल किसी बच्चे की मौत का कारण नहीं बन सकता था। काव्या उस त्रिशूल की नोक को छू लेती है। अपने ऊपर त्रिशूल का प्रभाव ना होते देख नरगिश वो त्रिशूल कालगुरु की तरफ़ फेंक देती है, जिससे कालगुरु का सिर और धड़ अलग अलग जाकर गिरते हैं। कालगुरु के मरने से नागेश भी मुक्त हो जाता है। दोनों एक दूसरे को गले लगाते हैं और नरगिश बोलती है, नागेश, हमें काव्या का स्पर्श एक बार Nagmani से करवाना होगा, जिससे वो इसकी आगे जाकर रक्षा कर सके। नागेश शिव की मूर्ति के पास जाकर Nagmani को प्रकट करता है और काव्या का स्पर्श उससे करवाता है। नागेश, अब इसे सुरक्षित नागलोक भेज दो ताकि इसका कोई गलत उपयोग ना कर सके। नागेश जैसे ही Nagmani को दोबारा स्पर्श करने वाला होता है, तभी अचानक एक गोली चलने की आवाज़ आती है और वो गोली नागेश को लग जाती है। नरगिश जैसे ही पीछे मुड़कर देखती है, वो बोलती है, रवीश, तुम? नरगिश गुस्से से रवीश की तरफ़ बढ़ती है, तभी रवीश दूसरी गोली चला देता है और Nagmani उठाकर भाग जाता है। नरगिश भी घायल हो जाती है और नागेश के पास जाकर गिरती है। नागेश नागेश। तब तक नागेश अपने प्राण त्याग चुका होता है और विभा भी वहाँ आ जाती है और रोते रोते नरगिश के पास बैठ जाती है। विभा काव्या को गोद में बिठा लेती है। मम्मी जी, मुझसे वादा करिए, आप मेरी बेटी को भी उतना ही प्यार देंगी जितना मुझे दिया है। आज से इसकी सब कुछ आप हैं, इसकी माँ बाप सब कुछ आप हैं। अठारह वर्ष बाद इसमें वो समस्त शक्ति आ जाएगी जो मुझमें और नागेश में थी, और ये अपने माता पिता की मौत का इंतकाम रवीश से ज़रूर लेगी। नरगिश इतना बोलकर अपने प्राण त्याग देती है।
जैसा कि पिछले सीजन में दिखाया गया था कि नरगिश और नागेश की मौत हो गई थी और उनका खूनी था रवीश, जो कि उन्हें मारकर उनसे Nagmani लेकर भाग गया था और मरते समय नरगिश अपनी बेटी काव्या को अपनी सास विभा को सौंप गई थी। अब आगे। काव्या की दादी विभा ने आसपास के हॉस्टल या पीजी में रहने वाले बच्चों के लिए टिफिन बना बनाकर काव्या को पढ़ाया था और जैसे जैसे काव्या बड़ी हो रही थी, वह भी अपनी दादी का हाथ बटाया करती थी। साथ ही वो अपने से छोटे बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ा दिया करती थी। बहुत ही मेहनत और लगन के साथ उसने इसी साल अपना हाई स्कूल पास किया था और वो भी बहुत ही अच्छे नंबरों से। एक दिन दादी पोती दोनों कमरे में बैठी हुई थी, तभी काव्या अपनी दादी के गले में दोनों हाथ डालकर झूलते हुए बोली, दादी, दो महीने बाद तो मेरा हैप्पी वाला बर्थडे आने वाला है, आप मुझे क्या तोहफा देंगी? बेटा, तुझे देने के लिए है ही क्या, मैं तो बस तुझे आशीर्वाद ही दे सकती हूँ। तभी उन्हें याद आया कि मरते समय नरगिश ने कहा था कि काव्या के 18 साल होने पर उसमें उसके माता-पिता की सारी शक्तियाँ आ जाएंगी और वो उनकी मौत का बदला जरूर लेगी। लेकिन उन्होंने ये बात उसे नहीं बताई और सामने बोली, भगवान तुझे खुद ही ऐसा तोहफा भेजने वाले हैं जिसकी तूने कभी कल्पना भी नहीं की होगी मेरी लाडो। क्या दादी? कुछ भी तो नहीं लाडो, चल खाना खा ले, फिर तुझे कॉलेज में एडमिशन के लिए भी तो जाना है। काव्या अब केवल वही तो थी जो अपने माता-पिता के मरने के बाद अपनी दादी का आखिरी सहारा थी। काव्या खाना खाकर कॉलेज के लिए निकल गई। जैसे ही वो कॉलेज पहुंची तो उसने गेट पर कुछ लड़कों का ग्रुप देखा जो कि वहां से गुजरती हुई लड़कियों पर छींटाकशी कर रहे थे। जब काव्या वहां से निकलने लगी तो उनमें से एक लड़के ने उसका रास्ता रोक लिया।
बड़ी जल्दी में हो बुलबुल, हमसे जरा मुलाकात तो करती जाओ।
मैं तुम जैसे लोगों के मुंह नहीं लगती। तभी उन लड़कों का बॉस, जिसका नाम राज था और उसकी तरफ पीठ करके खड़ा हुआ था, उसकी तरफ मुड़ गया।
तो किस तरह के लोगों के लगती हो, हम वैसे ही बन जाते हैं, क्यों भाइयों? <laughs>
कहते हुए राज ने आगे बढ़कर उसे किस करने की कोशिश की तो काव्या ने गुस्से में उसे एक चांटा मार दिया, जिसकी वजह से राज के गाल पर उसकी पांचों उंगलियां छप गईं और वहां मौजूद सभी लोग हंसने लगे। चारों तरफ से सबके हंसने की आवाजें आ रही थी। जो लोग उसे उसकी अमीरी की वजह से सामने से कुछ नहीं कह पाते थे, वो सब आज बहुत खुश थे। अपनी औकात में रहो मिस्टर,
औकात तो तेरी तुझे मैं दिखाऊंगा।
कहकर राज वहां से चला गया और पीछे पीछे उसका ग्रुप भी चला गया। काव्या ने अपना एडमिशन फॉर्म भरकर सबमिट कर दिया। दो दिन बाद काव्या अपने मोबाइल पर एक मैसेज देखकर खुशी से झूम उठी और अपनी दादी को दिखाने लगी। दादी देखो ये क्या आया है। क्या है काव्या, ऐसे बता देना, देख मैं अभी खाना बना रही हूँ। मुझे एडमिशन मिल गया दादी। अरे वाह बेटा, ये तो बहुत ही खुशी की बात है। अगले दिन से ही काव्या ने कॉलेज जाना शुरू कर दिया।
शुरू के दो तीन दिन तक तो सब कुछ नॉर्मल ही था, लेकिन फिर आया शरारतों का अंबार और राज छोटे से ब्रेक के बाद फिर से कॉलेज आना शुरू हो गया था। आते ही उसने काव्या को निशाना बनाया। राज काव्या का सीनियर था। यूँ तो वो इंटेलिजेंट था, लेकिन घर वालों के लाड़ प्यार और गलत संगत में शरारती भी हो गया था।
हे हवा हवाई, इधर आओ अपना इंट्रो दे।
काव्या मासूमियत से, लेकिन मुझे इंट्रो देना नहीं आता।
ओए, मैडम को इंट्रो देना सिखा।
उस लड़के ने अपना पूरा इंट्रो दे दिया।
चल अब तू बता।
काव्या ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहती थी, इसलिए उसने अपना इंट्रो दे दिया और वहाँ से जाने लगी।
कहाँ चली? मैंने जाने के लिए बोला था क्या?
वो मेरी क्लास स्टार्ट होने वाली है ना तो
क्लास को छोड़, क्लास तो आज तेरी यहीं लगेगी।
लेकिन इम्पोर्टेंट लेक्चर है, मिस हो जाएगा।
इंपॉर्टेंट लेक्चर? चल फिर तो मैं लेक्चरर को यहीं बुला देता हूँ।
कहकर उसने अपने लेक्चरर को भी वहीं बुला लिया, जो उसके फादर के एहसानों तले दबा हुआ था। और राज को मना करने की तो पूरे कॉलेज में किसी की हिम्मत भी नहीं थी। इसी तरह आए दिन दोनों के बीच किसी न किसी बात पर नोक-झोंक होने लगी और फिर एक दिन कॉलेज वालों ने एक पिकनिक ऑर्गेनाइज की, जिसमें सभी स्टूडेंट्स को ले जाया जाना था। पिकनिक वाले दिन सभी को शाम को पिकनिक पर जाने के लिए बस पकड़नी थी और एक एक कर सभी स्टूडेंट्स बस में आ गए। सभी मस्ती करते, गाते गुनगुनाते जा रहे थे। तभी अचानक जंगल से होकर गुजरते हुए उनकी बस खराब हो गई। ड्राइवर ने सबको कुछ देर के लिए बाहर बैठने के लिए कहा। यह पूर्णिमा की रात थी और चाँद अपने पूरे शबाब पर था। सब लोग बस से उतर चुके थे। ड्राइवर अपने असिस्टेंट की हेल्प से बस को सही करवाने की कोशिश कर रहा था। तभी किसी बात पर राज और काव्या की एक बार और नोकझोंक हो गई। काव्या गुस्से में, तुम खुद को समझते क्या हो?
मैं जो हूँ सो हूँ, उसमें समझने जैसी क्या बात है?
अगर तुम्हें अपने पैसे का घमंड है तो उसे अपने पास ही रखो, मुझे दिखाने की ज़रूरत नहीं है। एक लेक्चरर।
तुम दोनों हमेशा लड़ते ही रहते हो, कभी किसी बात पर साथ भी हो लिया करो।
उसी समय ड्राइवर वहाँ आ गया।
चलो भैया, सब लोग बस के अंदर चलो, बस अब ठीक हो गई है।
सारे बच्चे अभी एक जगह इकट्ठे हो ही रहे थे कि तभी एक आवाज़ गूंज उठी।
रुक जाओ।
सभी अपनी जगह पर ही ठिठक गए। तभी उन्होंने देखा कि उन सबको गुंडों ने चारों तरफ़ से घेर लिया था। गुंडों के घेरते ही सभी लोग बहुत डर गए और सभी चीखने चिल्लाने लगे। एक गुंडा
अरे ओ, खामोश हो जाओ सब, अब की बार आवाज़ आई तो काट कर रख दूँगा।
कहकर उस गुंडे ने अपनी पीछे की जेब में से चाकू निकालकर चमकाया, जिसे देखकर सभी स्टूडेंट्स एकदम से चुप हो गए। उन गुंडों ने सभी को पकड़ लिया और उन्हें एक पेड़ के नीचे बैठने के लिए कहा। तभी दूसरा गुंडा।
सभी लोग अपने पास मौजूद रुपए पैसे, खाने पीने का सामान निकाल कर बाहर रख दो और चुपचाप यहाँ से निकल जाओ। किसी ने भी होशियारी करने की कोशिश की तो जान से जाओगे भैया।
सभी एक दूसरे की तरफ़ देख रहे थे। तभी एक और कड़कती हुई आवाज़ आई, गुंडों का सरदार।
एक दूसरे का मुँह क्या देख रहे हो? सारा सामान नीचे रखो।
तीसरा गुंडा ड्राइवर से।
ए, तुम इस बस को स्टार्ट करके रखो जिससे कि हम यहाँ से निकल सकें।
तभी एक गुंडे ने एक चादर एक पेड़ के नीचे बिछा दी। फिर एक एक करके सभी स्टूडेंट्स अपने फोन, पर्स निकालकर रखने लगे। वहीं धीरे धीरे चाँद बादलों के पीछे छिपता जा रहा था और उधर काव्या को सांस लेने में तकलीफ़ बढ़ती जा रही थी। काव्या की फ्रेंड।
अरे क्या हुआ तुझे? तू इस तरह से पीली क्यों पड़ती जा रही है?
काव्या की आवाज़ धीमे होते हुए।
पानी पानी।
धीरे धीरे काव्या का रंग बदलता जा रहा था। तभी एक लेक्चरर ने काव्या को बस में लिटाकर आने के लिए गुंडों से पूछा।
भाई साहब, इस लड़की की तबीयत खराब हो रही है। प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, इसे बस में जाकर लेटने दीजिए। ठीक है, लेकिन जाने से पहले ये अपना सब कुछ यहाँ छोड़कर जाए।
काव्या का पर्स और मोबाइल चादर पर डालकर उसकी दो दोस्त उसे लेकर बस में छोड़कर आ गई। इसी दौरान काव्या का रंग बदलता ही जा रहा था और वह रंग बिरंगे रंग बदल रही थी। फिर वह बेहोशी की हालत में अपनी माँ को पुकारने लगी।
माँ, तुम कहाँ हो माँ? आज तुम यहाँ होती तो क्या मेरी ये हालत हो रही होती? तुम और बाबा कहाँ चले गए माँ? क्या तुम्हें बिल्कुल मेरी याद नहीं आती? माँ, लौट आओ ना माँ।
उसी पल नाग गुरु ये सब सुन रहे थे, जो सब काव्या ने कहा, सब कुछ नाग गुरु ने सुना था। सोचते सोचते काव्या बेहोश हो गई। उस समय चाँद पूरी तरह से बादलों के पीछे छुप चुका था और काव्या का रंग भी काला हो गया था। उन्होंने उसी समय अपनी नाग सेना के सेनापति को बुलाया।
सेनापति, आज हमारे परिवार के एक सदस्य को हमारी ज़रूरत है और हम चाहते हैं कि तुम वहाँ जाकर उसकी मदद करो और उन सबको उन गुंडों से बचाओ।
नाग सेना के सेनापति।
जी गुरुदेव।
ये कहकर नाग सेना का सेनापति वहाँ से चला गया और अपनी नाग सेना को लेकर उस तरफ़ बढ़ने लगा जहाँ काव्या की बस खराब हुई थी। सारे नाग उसके एक आह्वान पर उस तरफ़ बढ़ते चले जा रहे थे। अभी गुंडे ज़्यादातर लोगों से उनका सामान ले चुके थे और कुछ ही लोग बाकी थे जो अपना सामान अपने हाथ में लिए अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे थे। गुंडों का सरदार गुस्से में।
थोड़ी जल्दी करो, हमें पूरी रात यहाँ नहीं निकालनी है।
यह सुनकर साथी गुंडे अपनी बंदूकों से एक एक लड़के को धकेलने लगे और जल्दी जल्दी उनसे सामान चादर पर डलवाने लगे। जैसे ही उन्होंने राज के बंदूक अड़ाई, वह गुस्सा हो गया।
ओए, तू क्या समझता है खुद को? तमीज से रह, नहीं तो?
नहीं तो क्या, बोल बे।
कहकर उस गुंडे ने राज को धक्का मार दिया। ये देखकर उसने उस गुंडे को ज़ोर से धक्का मारा, जिस वजह से वह गुंडा नीचे ज़मीन पर गिर गया। ये देखकर बाकी गुंडे उसकी मदद को आगे आ गए और राज को पीटने लगे और उसे पकड़कर एक पेड़ से बाँध दिया। वो लोग उस पर गोली चलाने ही वाले थे, लेकिन ठीक उसी टाइम पर नाग सेना का सेनापति अपनी नाग सेना के साथ वहाँ पर पहुँच गया और गुंडे सांप सांप कहते हुए वहाँ से भागने लगे। उधर इतने सारे सांपों को एक साथ देखकर स्टूडेंट्स भी बहुत घबरा गए थे। गुंडे और स्टूडेंट्स एक साथ।
अरे ये इतने सारे सांप एक साथ कहाँ से आ गए?
सभी नाग सेना ने गुंडों को दबोच लिया। कोई सांप किसी के हाथ पर तो कोई किसी के पैर पर तो कोई गर्दन पर लिपट गए। लेकिन किसी भी सांप ने किसी भी स्टूडेंट को नुकसान नहीं पहुँचाया। स्टूडेंट्स यह देखकर थोड़े सरप्राइज्ड भी थे। सांपों के काटने से कुछ गुंडे वहीं मर गए। कुछ को काट खाया, वो दर्द से इधर उधर पड़े हुए तड़प रहे थे और कुछ भाग गए थे, जिनमें सरदार भी था। फिर कुछ स्टूडेंट्स ने राज को पेड़ पर से खोला और कुछ ने सामान वाली चादर उठाई और बस की तरफ़ बढ़ने लगे, एक लेक्चरर स्टूडेंट से।
सब लोग जल्दी करो और बस में जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि वो गुंडे फिर से आ जाएँ या फिर ये सांप हमें नुकसान पहुँचा दें।
लेक्चरर बस ड्राइवर से।
ड्राइवर, जल्दी करो, हमें बस को जल्दी से किसी हॉस्पिटल में लेकर जाना है।
उधर सारे सांप अपना सारा काम पूरा कर चुके थे तो वो लोग वापस अपने स्थान की तरफ़ लौटने लगे और नाग सेना का सेनापति दूर खड़ा हुआ उन्हें बस में जाते हुए देख रहा था। बस ड्राइवर और उसका असिस्टेंट भी अब तक बस में पहुँच चुके थे तो सभी बस के अंदर आ गए। तभी धीरे धीरे चाँद बादलों से बाहर निकलने लगा और काव्या का रंग फिर से सही होने लगा था, लेकिन अभी तक उसकी बेहोशी टूटी नहीं थी और वो बस की लास्ट सीट पर लेटी हुई थी। बस ड्राइवर ने बस जल्दी से आगे बढ़ा दी और जंगल से होते हुए पक्के रास्ते पर ले आया। अभी वो लोग कुछ दूर चले ही थे कि चाँद पूरी तरह से बादलों से बाहर आ गया और जैसे ही उसकी रोशनी काव्या के चेहरे पर पड़ी तो उसका रंग बिल्कुल पहले जैसा हो गया और वो होश में आ गई। काव्या ने सीट पर बैठते हुए कहा, गाइस, हम कहाँ जा रहे हैं? और वो गुंडे कहाँ हैं जिन्होंने हमें घेर लिया था? अचानक आई उस आवाज़ से सभी सरप्राइज्ड हो गए और पीछे की तरफ़ देखने लगे। काव्या उन सबको यूँ सरप्राइज़ होते देखकर खुद भी सरप्राइज्ड हो गई। क्या हुआ गाइस, तुम लोग मुझे इस तरह क्यों देख रहे हो? और हम तो पिकनिक पर जा रहे थे ना?
तुम्हारी तबीयत बिगड़ गई थी, इसलिए हम तुम्हें हॉस्पिटल लेकर जा रहे हैं बेटा।
लेकिन मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, कहकर काव्या अपनी सीट पर से खड़ी हो गई और आगे की तरफ़ आ गई। ये देखकर सभी सरप्राइज्ड थे और खुश भी थे कि अब उनकी पिकनिक खराब नहीं होगी। वो लोग वापस पिकनिक स्पॉट पर जाने के लिए मुड़ गए।
काव्या को समझ नहीं आ रहा था कि सब लोग ऐसा क्यों कह रहे थे कि उसकी तबीयत खराब थी, क्योंकि उसे कुछ भी याद नहीं आ रहा था। फिर वो सब पिकनिक स्पॉट पर पहुँच गए, जो कि पहाड़ों से घिरी हुई बहुत ही खूबसूरत सी घाटी थी, जिसमें एक बहुत बड़ा वाटरफॉल था और आसपास का इलाका भी बहुत ही सुंदर था। ड्राइवर ने बस को एक जगह पर ले जाकर रोक दिया। शाम हो चुकी थी, गर्मियों का मौसम था और खूबसूरत वातावरण था। सभी स्टूडेंट्स अपना अपना सामान उठाकर नीचे उतर आए। कुछ लड़कियाँ खुश होते हुए।
वाह, कितनी खूबसूरत जगह है और यहाँ तो वाटरफॉल भी है। यहाँ नहाने में कितना मज़ा आएगा ना?
लड़के भी अपने अपने ग्रुप्स बनाकर इधर उधर घूमने लगे। लेक्चरर सभी को एक जगह इकट्ठा करते हुए।
देखो बच्चों, वैसे तो तुम सब समझदार हो, लेकिन फिर भी हमारा फ़र्ज़ है कि हम तुम लोगों को बता दें कि यहाँ सांप बिच्छू जैसे जानवर हो सकते हैं। तो तुम सभी सावधान रहना और एक दूसरे से ज़्यादा दूर नहीं जाना। Okay sir.
और उसके बाद सारे बच्चे अपने ग्रुप्स में चले गए। राज और उसके दोस्त एक दूसरे से बात कर रहे थे और कुछ तो शरारत करने का प्लान बना रहे थे। राज का एक दोस्त दूर खड़ी हुई लड़कियों को देखते हुए बोला,
यार उन लड़कियों को परेशान करते हैं, कुछ तो नया मिले ट्रिप पर। लेकिन हम करेंगे क्या? यहाँ तो कुछ है भी नहीं जिससे हम उन्हें परेशान कर सकें। वो मैं देख लूँगा।
सभी इस बात पर रेडी हो गए और उन लड़कियों की तरफ़ चल दिए। अभी वो लोग उन तक पहुँचे भी नहीं थे कि तभी अचानक एक लड़की ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। लड़की चिल्लाते हुए,
किसी ने मुझे काटा, कोई मुझे बचाओ, हेल्प मी प्लीज़।
राज और उसके दोस्त उस लड़की के पास तक पहुँच चुके थे और वो लोग हैरान थे कि उन्होंने तो अभी तक कुछ किया ही नहीं, फिर यह लड़की ऐसे क्यों चिल्ला रही है? वो लोग राज से इशारे में पूछने लगे तो राज ने अपने कंधे उचकाकर पता नहीं में जवाब दिया। सभी लोग उस लड़की के पास आ गए और उससे तरह तरह के सवाल करने लगे।
क्या हुआ तुझे? अभी तो सब सही था, इतनी सी देर में क्या हो गया?
लेक्चरर गुस्से में।
क्या हो रहा है यहाँ? कोई मुझे बताएगा?
लेक्चरर राज और उसके दोस्तों को वहाँ खड़े हुए देखकर उन्हें डांटने लगे।
राज, ये ज़रूर तुम्ही लोगों की शरारत होगी। बताओ, तुम लोगों ने क्या किया है?
राज गुस्से में लेक्चरर को घूरते हुए।
ये हमारी वजह से नहीं हुआ है सर, बल्कि ये तो हमारे आने के पहले से ही इसी तरह से चीख रही थी।
तभी काव्या वहाँ आ गई और उस लड़की को देखते ही अचानक से बोली, ये राज और उसके दोस्तों ने नहीं किया, ये सब किसी सांप का किया धरा है।
और ये कहकर काव्या उस लड़की के पास पहुँची और उसे देखने लगी। तभी उसकी आँखों से तेज रोशनी निकली और वह लड़की बिल्कुल सही हो गई। जिस तरह से काव्या ने उस लड़की को ठीक करने से पहले कहा और उसे ठीक किया, बाकी सबके साथ साथ खुद काव्या को भी समझ में नहीं आया। किसी को भी वह तेज रोशनी नज़र नहीं आई थी। काव्या को भी अपनी शक्ति का कोई खास एहसास नहीं हुआ था और राज तो काव्या को अपने फेवर में बोलते हुए देखकर हैरान था। उस लड़की के ठीक होते ही सभी अपनी मस्ती में मस्त हो गए, लेकिन एक लड़की काव्या के सामने आकर खड़ी हो गई। हे, कौन हो तुम? और तुमने उस लड़की को कैसे ठीक कर दिया? काव्या कुछ सोचकर बोली, क्यों? मेरा नाम भी भूल गई क्या? और मैंने किसी को भी ठीक नहीं किया, वो तो अपने आप ही ठीक हो गई। अरे नहीं बताना तो कोई बात नहीं, लेकिन क्या तुम हमसे दोस्ती करोगी? बिल्कुल। कहकर उन दोनों ने एक दूसरे से हाथ मिला लिया। दूर खड़ा हुआ राज उस समय काव्या की ही तरफ़ देखे जा रहा था। थोड़ी देर बाद काव्या एक तरफ़ अकेली खड़ी थी। राज के दोस्त दूर खड़े हुए बातें कर रहे थे और राज का ध्यान उनकी बातों की जगह काव्या पर था। राज काव्या के लिए कुछ फील करने लगा था, क्योंकि पूरे कॉलेज में अकेली वही लड़की थी जो डर से टक्कर ले सकती थी। उसे वह पसंद आने लगी थी। फिर अचानक ही वह काव्या की तरफ़ चलने लगा। उसके दोस्त बातों में लगे रहे और वह काव्या की तरफ़ बढ़ता रहा। अभी राज थोड़ी दूर पर ही था कि तभी काव्या को कुछ अजीब सा लगने लगा। उसे लगा जैसे कोई उससे बात करने की कोशिश कर रहा था। वह बहुत कंफ्यूज्ड हो गई। धीरे धीरे आवाज़ तेज होती जा रही थी। तभी उसकी नज़र सामने से आ रहे राज पर पड़ी, जो उसी की तरफ़ बढ़ रहा था और उसके बढ़ते हुए एक एक कदम के साथ वह आवाज़ तेज हो रही थी।
काव्या काव्या, क्या तुम्हें मेरी आवाज़ आ रही है? क्या तुम मुझे सुन पा रही हो?
तभी काव्या को लगता है कि कहीं राज फिर से उसे परेशान करने के लिए उसके साथ कोई प्रैंक तो नहीं कर रहा है। वह गुस्से में राज को घूरने लगी और वो उस पर चिल्लाने ही वाली थी कि तभी उसने सुना।
तुम राज से कुछ भी नहीं कहोगी, उसने कुछ भी नहीं किया है।
आप कौन हैं?
मैं नागगुरु हूँ और तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ।
नागगुरु, आप मुझे कैसे जानते हैं और आप मुझे क्या बताना चाहते हैं?
मैं तुम्हें सब कुछ बताऊँगा, लेकिन पहले तुम यहाँ से वापस अपने घर पहुंचो।
उसी समय राज उसके पास पहुँच गया और उसे बड़बड़ाता हुआ देखकर उससे पूछ बैठा।
किससे बात कर रही हो काव्या?
काव्या घबराते हुए अ, नहीं अ, नहीं तो किसी से भी तो नहीं, लेकिन मैं तुमसे बात कर ही क्यों रही हूँ? राज अभी कुछ बोलने ही जा रहा था कि तभी लेक्चरर ने सबको डिनर के लिए बुला लिया और काव्या वहाँ से चली गई। राज वहीं पर खड़ा रह गया। वह मन ही मन कुछ सोच रहा था। राज अपने मन में।
मुझे कुछ तो करना ही पड़ेगा। मैं किसी तरह से अपने मन की बात, काव्या से अपने दिल की बात करके ही रहूँगा।
फिर डिनर के बाद उन्होंने आसपास से लकड़ियां इकट्ठी करके कैंप फायर का अरेंजमेंट किया और वहां पर वो लोग इकट्ठे होकर तरह तरह के गेम्स खेलने लगे। फिर उन्होंने दो ग्रुप्स बना लिए। एक ग्रुप में लड़के और दूसरे में लड़कियां थीं और उन्होंने डम शराड्स खेलना स्टार्ट कर दिया। इसके लिए उन्होंने पेयर्स बना लिए थे, जिसमें एक लड़की एक्ट करती तो लड़का गैस करता और लड़का एक्ट करता तो लड़की गैस करती और जवाब नहीं दे पाने पर पेनल्टी पॉइंट्स थे। जिस टीम के पेनल्टी पॉइंट्स ज्यादा होते वो लूजर होता। धीरे धीरे सभी स्टूडेंट्स की चांस आ रही थी। फिर जब राज की बारी आई तो सामने काव्या थी। राज को एक फीलिंग को एक्ट करना था और उसने सबसे पहले तीन फिंगर्स दिखाई, जिसका मतलब था थ्री वर्ड्स थे। काव्या ने गेस कर लिया। फिर राज ने अपने हाथ को अपने सीने पर रखकर इशारा किया। काव्या ने सोचकर कहा, आई। राज ने अपने दोनों हाथों से हार्ट का साइन बनाया। लव। फिर राज ने काव्या की तरफ इशारा किया, जिससे काव्या समझ नहीं पाई। राज ने फिर से बताया, लेकिन उसे समझ नहीं आया। गेम में गेस करने के लिए तीन ही चांस थे। काव्या दो को गंवा चुकी थी। राज ने स्टार्टिंग से आई और लव का इशारा किया और जब फिर से काव्या की तरफ इशारा किया तो काव्या रिप्लाई नहीं कर पाई और उसकी टीम पर पेनल्टी पॉइंट आ गया। फिर राज ने रिप्लाई करने के साथ बहुत ही पैशनेट वॉइस में कहा, जैसे कि वो उसे प्रपोज कर रहा हो, जिसे सुनकर सभी लोग शॉक्ड हो गए। इस पेनल्टी पॉइंट की वजह से गर्ल्स की टीम हार गई थी। फिर वो लोग अपने अपने टेंट्स लगाकर सो गए। अगले दिन अपने रूटीन के हिसाब से सुबह जल्दी उठकर काव्या टेंट से बाहर निकल आई और देखा कि अभी कोई जगह ही नहीं था। वह वाटरफॉल के पास चली गई। थोड़ी देर तक वह इधर उधर वहीं घूमती रही। तभी राज फिर से उसके पास आ गया और उसने उससे अपने प्यार का इजहार कर दिया।
काव्या, मैं तुमसे कैसे कहूँ कि मुझे तुमसे प्यार हो गया है?
क्या? राज, स्टॉप इट! तुम हमेशा कोई ना कोई प्रैंक लेकर मेरे सामने होते हो। अब क्या नया मिल गया तुम्हें? इसके पहले कि वह कुछ और बोल पाता, काव्या वहां से चली गई। वो उसके पीछे जा ही रहा था कि तभी उसने देखा कि सभी जाग गए हैं, तो उसने अपना रास्ता बदल लिया और एक तरफ जाकर एक्सरसाइज करने लगा। फिर सभी स्टूडेंट्स वाटरफॉल में नहाने और मस्ती करने लगे। फिर दोपहर का खाना खाकर वो लोग वापस शहर जाने के लिए निकल गए। घर आने के बाद काव्या के दिमाग में नागगुरु और राज की ही बातें घूम रही थी, तो वह थोड़ी सैड हो गई थी। तभी उसकी दादी उसके पास आकर बैठ गई और उससे पिकनिक के बारे में पूछने लगी। काव्या ने सब कुछ बता दिया तो दादी थोड़ी परेशान सी हो गई। वो नहीं चाहती थी कि काव्या को उसके पास्ट के बारे में कुछ पता चले, लेकिन काव्या के साथ घटी उस घटना से साफ था कि अब वक्त नजदीक आ रहा था कि उसे सब पता चल जाएगा। फिर अचानक ही काव्या पूछ बैठी, दादी, मेरे मम्मी पापा को क्या हुआ था?
बेटा, मैंने तुम्हें बताया तो था कि उनकी एक कार एक्सीडेंट में मृत्यु हो गई थी। क्यों दादी? मेरे मम्मी पापा मुझे छोड़कर क्यों चले गए? बेटा, होनी पर कहाँ किसी का ज़ोर चलता है। कहकर दादी ने काव्या को अपने गले से लगा लिया और चुपके से अपनी आँखें पोंछ ली। वो काव्या के आगे खुद को कमज़ोर नहीं दिखाना चाहती थी। फिर दादी और पोती अपने अपने कामों में लग गईं। तभी अचानक काव्या को फिर से वही आवाज़ सुनाई देने लगी, जो कि नाग गुरु की थी।
हमें तुम्हें कुछ बताना है काव्या।
कौन? नाग गुरु आप?
हाँ हम तुम्हें अपने बारे में, अपने मम्मी पापा के बारे में सब जानना है ना?
काव्या कुछ सोचकर हाँ जानना तो है, लेकिन आप सामने क्यों नहीं आते? आप मेरे सामने आकर मुझे सब कुछ बताइए।
तो तुम आज शाम को सात बजे काली पहाड़ी पर बने शिव मंदिर में आ जाना। हम वहीं तुम्हें सब कुछ बताएँगे।
ठीक है। उसके ये कहते ही उसे वो आवाज़ सुनाई देनी बंद हो गई और वो शाम सात बजे का इंतज़ार करने लगी। शाम के लगभग पौने सात बजे काव्या अपनी दादी से बाज़ार से कुछ सामान लाने के लिए कहकर निकली और वह बाज़ार की तरफ़ न जाकर काली पहाड़ी के रास्ते में मुड़ गई। वह पहली बार उस पहाड़ी पर जा रही थी तो उसके मन में थोड़ा डर भी था, लेकिन उसे अपने माता पिता के बारे में सब कुछ जानना था तो वह आगे बढ़ती जा रही थी। थोड़ी ही देर के बाद वह पहाड़ी के नीचे पहुँच चुकी थी। फिर उसने सीढ़ियों से ऊपर जाने के लिए अपने कदम बढ़ा दिए। अभी वो कुछ कदम ही बढ़ा पाई थी कि तेज हवाएँ चलने लगी। मंदिर में लगी घंटियों की आवाज़ें आने लगी। जैसे जैसे वह मंदिर की ओर बढ़ती जा रही थी, हवा की रफ्तार और घंटियों की आवाज़ें बढ़ती जा रही थी। लेकिन काव्या ने अपने कदम रोके नहीं, बल्कि वह और तेज चाल से ऊपर की ओर बढ़ने लगी। और जब तक वो मंदिर में पहुँची तो सब कुछ जैसे शांत हो गया था। मानो बस उसके साहस की परीक्षा ली जा रही थी। वो पूरे मंदिर में घूम आई, लेकिन उसे कोई नज़र नहीं आया। फिर वह शिवजी की विशाल मूर्ति के सामने आकर खड़ी हो गई। तभी उसे फिर से वही आवाज़ सुनाई देने लगी।
तुम बहुत बहादुर हो काव्या। अब हम तुम्हें तुम्हारे बारे में सब कुछ बता सकते हैं, क्योंकि तुम अपने साहस से सारे काम सही कर सकती हो।
लेकिन आप मेरे सामने तो आइए।
ठीक है, अगर तुम ऐसा ही चाहती हो तो ऐसा ही सही।
तभी एक साधु शिवलिंग के पीछे से निकलकर उसके सामने आ गए और काव्या को चौंकता हुआ देखकर उससे बोले
लो, हम आ गए।
तो आप ही ना गुरु हैं?
हाँ
प्रणाम गुरुदेव।
तुम्हारा सदैव कल्याण हो।
बताइए गुरुदेव, आप मुझे क्या बताना चाहते थे?
मैं तुम्हें तुम्हारे जीवन की सच्चाई बताना चाहता हूँ, जिससे कि तुम किसी प्रकार की मुसीबत में ना पड़ो।
मुसीबत? किस तरह की मुसीबत गुरुदेव? और मैंने किसी का क्या बिगाड़ा है जो मैं किसी मुसीबत में पड़ूँगी?
अभी तुम्हें अपनी ज़िंदगी का सच नहीं पता, इसलिए तुम ऐसी बातें कर रही हो बालिके।
तो बताइए गुरुदेव, क्या है वो सच जिससे मैं अनजान हूँ?
लेकिन तुम्हें मेरी बातों पर यकीन करना होगा।
जी गुरुदेव।
काव्या, तुम एक नाग कन्या हो और तुम्हारे माता पिता नरगिस और नागेश इच्छाधारी नाग नागिन थे।
चौंकते हुए, क्या? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? क्योंकि मैं तो इंसान हूँ। गुस्से से।
लेकिन लेकिन कुछ नहीं, मैंने पहले ही कहा था कि तुम्हें मेरी बातों पर विश्वास करना ही होगा। अगर तुम्हें विश्वास नहीं तो मैं ही क्या, कोई भी तुम्हारी मदद नहीं कर सकता।
आप बताइए गुरुदेव।
तो सच्चाई यही है कि तुम एक नाग कन्या हो और तुम्हारे माता पिता नाग नागिन थे, जिनका उन्हीं के दोस्त रवीश ने कत्ल कर दिया था।
ऐसा कैसे हो सकता है गुरुदेव? मुझे तो दादी ने बताया था कि मेरे माता पिता की एक्सीडेंट में मृत्यु हुई थी, फिर कोई उन्हें कत्ल कैसे कर सकता था?
तुम्हारी दादी ने तुमसे झूठ बोला था, जिससे कि वो तुम्हें आने वाले खतरों से बचा सके, लेकिन वो नहीं जानती कि आने वाले खतरों से वो इस तरह से तुम्हें नहीं बचा सकती। तुम्हारी शक्तियाँ तुम्हारे अंदर आएँगी ही आएँगी, और जब आएँगी तब तुम्हें उन खतरों से सामना करना ही होगा।
कैसे खतरे गुरुदेव?
जब तुम्हारे माता पिता ने कालगुरु का सिर धड़ से अलग करके मौत के घाट उतारा था, उसी वक्त उनके दोस्त रवीश ने उन्हें पीछे से मारकर Nagmani हासिल कर ली थी। अब वो Nagmani वापस शिव शंकर के पास पहुंचानी है और उस कार्य में केवल तुम ही मदद कर सकती हो। लेकिन जब तुम उस काम को करने के लिए जाओगी, तब तुम एक काल गुरु जो कि तपस्या करके बहुत शक्तिशाली हो चुका है और रवीश जो तुम्हारे माता पिता का कातिल है, उन दोनों से ही तुम्हें लड़ना होगा और इसमें तुम्हारी जान को खतरा ही खतरा है।
नाग गुरु ने काव्या को सब कुछ बता दिया था और साथ ही आने वाले खतरों से सावधान भी कर दिया था। लेकिन अभी भी बहुत से सवाल काव्या के जहन में घूम रहे थे, जिन्हें नाग गुरु ताड़ गए थे।
तुम्हारे मन में जो भी सवाल है तुम मुझसे पूछ सकती हो और साथ ही जब भी कभी तुम्हें मेरी सहायता की आवश्यकता पड़े तो काली पहाड़ी पर बने इसी शिव मंदिर में आ जाना, मैं तुम्हें यहीं मिलूँगा।
लेकिन ये शक्तियाँ मुझे मिलेंगी कैसे?
ये सब शक्तियाँ तुम्हें अपने अठारहवें जन्मदिन पर नागराज के द्वारा प्रदान की जाएँगी, जिन्होंने तुम्हारे माता पिता को शक्तियाँ दी थी। और उस समय तुम्हें अपना विशेष ध्यान रखना होगा, क्योंकि उस दिन तुम्हें अपनी शक्तियों का पता चलेगा।
नागराज कौन है गुरुदेव?
नागराज नागों के राजा है और वे नागलोक में रहते हैं। वे हमेशा ज़रूरत पड़ने पर तुम्हारी मदद करेंगे। अब तुम जाओ, शिव शंकर सदा तुम्हारा कल्याण करें।
जी गुरुदेव, प्रणाम। कहकर काव्या वहाँ से चल दी, लेकिन फिर भी उसके दिमाग में बहुत से सवाल घूम रहे थे। वो नाग गुरु की ही बातों को याद कर रही थी। एक आदमी जिसके बड़े बड़े बाल, तीखे नाखून बड़ी बड़ी दाढ़ी मूछें थी, एक जगह बैठकर तंत्र मंत्र विद्या का प्रयोग करते हुए घोर तपस्या कर रहा था। उसके सामने एक कुंड में अग्नि प्रज्वलित हो रही थी और उसके आसपास राख से एक गोला बना हुआ था, जिसमें तंत्र मंत्र करने के लिए सब सामान रखा हुआ था। उस आदमी के सामने एक खोपड़ी रखी हुई थी और एक काले रंग के पात्र में कुछ द्रव्य भरा हुआ था। वो आदमी मंत्रोच्चार करते हुए उस द्रव्य के छींटे कभी उस खोपड़ी पर तो कभी उस अग्नि के कुंड में डाल रहा था। बीच बीच में अग्नि की लपटें तेज हो जाती तो कभी कम हो जाती, लेकिन वो आदमी सब तरफ़ से बेखबर अपनी तंत्र क्रिया में लगा रहा। तभी उसने कुछ मंत्र बोले और उस काले पात्र में से छींटे अग्नि कुंड में डाले और एक तेज आवाज़ के साथ कुंड में से सफ़ेद धुआँ निकलने लगा, जो धीरे धीरे रंगीन होता जा रहा था। ये देखकर वो आदमी मुस्कुराने लगा और ज़ोर से हँसते हुए बोला,
मेरी साधना सफल हुई। हा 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 हा।
तभी धुआँ कम होने लगा और उसमें से एक मोरनी प्रकट हुई।
मेरे लिए क्या आज्ञा है गुरुदेव?
स्नेहा, मैंने तुम्हें उस नागिन की बेटी को मारने के लिए बुलाया है और तुम जल्दी से जल्दी उसे खत्म करके मुझे खुशखबरी दो। हा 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 हा।
जैसी आपकी आज्ञा गुरुदेव।
कहकर मोरनी एक सुंदर सी लड़की में तब्दील हो गई और वहाँ से गायब हो गई और उसके जाने के बाद वो आदमी बोला,
अब तुम्हारी बेटी को मेरे प्रहार से कौन बचाएगा नरगिस?
जब काव्या घर पहुँची तो काफ़ी देर हो चुकी थी और उसकी दादी उसके लिए परेशान हो रही थी। उसके आते ही दादी बोल पड़ी। दादी परेशान होते हुए, कहाँ चली गई थी काव्या? तुम्हें पता भी है कि बाहर कितने खतरे हैं। दादी परेशानी में बोल तो गई, लेकिन जब तक वो समझ पाती, काव्या बोल उठी, कैसे खतरे दादी? कुछ भी नहीं बेटा। आप मुझे भले ही कुछ भी ना बताओ दादी, लेकिन मैं सब कुछ जान गई हूँ। मुझे सब पता चल गया है कि मेरे माता पिता कार एक्सीडेंट में नहीं मरे, बल्कि उन्हें उन्हीं के दोस्त रवीश ने उनकी Nagmani के लिए मारा था। दादी उसकी बात सुनकर बहुत परेशान हो गई और काव्या के दोनों कंधे पकड़कर अपनी तरफ़ करते हुए बोली, लेकिन तुझे तुझे ये सब किसने बताया? ये सुनकर काव्या ने उन्हें सारी बातें बता दी और उनसे रवीश के बारे में पूछने लगी। दादी, ये रवीश कैसा दिखता है और ये कहाँ मिलेगा? मैं उससे अपनी माता पिता की मौत का बदला लेकर रहूँगी। दादी उसे अपने सीने से लगाते हुए बोली, बेटा, ये तो मैं नहीं जानती कि वो कहाँ मिलेगा, लेकिन वो अपनी बहन निरूपा के साथ तुम्हारे माता पिता की शादी में आया था तो उनकी शादी की एल्बम में उसकी फ़ोटो ज़रूर होगी। ये कहकर दादी ने उसके माता पिता की शादी का एल्बम निकालकर उसे दे दिया और पन्ने पलटते हुए उसे रवीश और निरूपा की फ़ोटो दिखाई, जिसे देखकर काव्या को बहुत तेज गुस्सा आ गया और वो उस फ़ोटो को ऐसे देखने लगी कि उस फ़ोटो के ज़रिए ही वो रवीश को खत्म कर देगी। फिर दादी ने उसे धैर्य रखने के लिए और उसके अठारहवें जन्मदिन का इंतज़ार करने के लिए कहा। खाना खाकर दादी सो गई, लेकिन काव्या रात भर करवट बदलती रही। उधर राज ने पिकनिक से आने के बाद पिछले कुछ दिनों से काव्या के आसपास रहना शुरू कर दिया था और वो उसकी गुड बुक्स में आने लगा था, लेकिन राज ने फिर काव्या को प्रपोज नहीं किया। वो इंतज़ार कर रहा था कि काव्या खुद उससे कुछ कहे, लेकिन काव्या के मन में ऐसी कोई भी फीलिंग नहीं थी। वो तो रात दिन बस अपने माता पिता के कातिल को मारने के बारे में ही सोचा करती थी। कुछ दिन बाद राज कॉलेज शुरू होने से पहले बाहर खड़ा होकर काव्या के आने का वेट कर रहा था, क्योंकि वो उससे कुछ कहना चाहता था। लेकिन जब वो आई तो वो उससे यूँ ही बातें करने लगा। तभी वो मोरनी, जिसे तांत्रिक ने मंत्र शक्तियों से काव्या को मारने के लिए बुलाया था, एक लड़की के रूप में वहाँ से गुजरी और राज को वहाँ खड़ा हुआ देखकर रुक गई। राज को काव्या से बातें करते देखकर काव्या को ऊपर से नीचे तक घूरा और बोली,
अरे राज, तुम तुम यहाँ कैसे?
अरे स्नेहा, तुम बहुत दिनों बाद नज़र आई हो, कहाँ चली गई थी?
मैं तो पापा के साथ आउट ऑफ़ टाउन थी, लेकिन तुम ऐसे मिडिल क्लास लोगों से कब से बात करने लगे हो? ये तो तुम्हारे स्टैंडर्ड की भी नहीं है। तुम्हें कम से कम अपनी रेप्यूटेशन का ख्याल तो रखना चाहिए।
राज और स्नेहा बातें करने लगे और उसी बीच काव्या वहाँ से चली गई। राज को उससे बात न कर पाने का दुख था, लेकिन स्नेहा उसके पापा के फ्रेंड की बेटी थी और उसके बचपन की दोस्त भी तो वो उसे नाराज़ नहीं कर सकता था। फिर इधर उधर की बातें करने के बाद वो लोग वहाँ से अपने अपने रास्ते पर चले गए।
जब वो अंदर पहुँचा तो उसने देखा कि अंदर सभी लोग काव्या को घेर कर खड़े हैं। ये देखकर राज थोड़ा हैरान था। उसने पता किया तो पता चला कि दो दिन बाद काव्या का बर्थडे आने वाला था और सभी फ्रेंड्स उससे पार्टी देने के लिए कह रहे थे। लेकिन नाइट क्लब की पार्टी को अफोर्ड करना काव्या के बस में नहीं था, इसलिए वो बहाना बना रही थी। तभी राज बोल उठा,
काव्या की बर्थडे पार्टी मेरी तरफ़ से होगी और उसमें पूरी क्लास इनवाइटेड है। हम लोग बहुत मस्ती करेंगे।
लेकिन
काव्या, लेकिन वेकिन कुछ भी नहीं। अगर तुमने पार्टी एक्सेप्ट नहीं की तो मैं समझूँगा कि तुम अभी तक मुझे पहले वाला राज ही समझती हो और तुमने अभी तक मुझे माफ़ नहीं किया है।
ये सुनकर काव्या चुप हो गई और उसने पार्टी के लिए अपनी सहमति दे दी और ये सुनकर वहाँ मौजूद सभी लोग चिल्ला उठे, सभी एक साथ। हुर्रे! दो दिन बाद काव्या एक खूबसूरत सी ड्रेस पहनकर रेडी हो रही थी। वो ड्रेस आज ही राज ने उसके बर्थडे गिफ्ट के रूप में गिफ्ट की थी, जिसके लिए उसने मना तो बहुत किया था, लेकिन राज ने आखिरकार उसे न केवल वो ड्रेस लेने के लिए कन्विंस कर लिया था, बल्कि शाम को पार्टी में उसे पहनने के लिए भी मना लिया था। उसी ड्रेस के साथ ही मैचिंग एक्सेसरीज भी रखी हुई थी, जिन्हें पहनकर काव्या बहुत ही खूबसूरत लग रही थी, जैसे सामने कोई प्रिंसेस खड़ी हुई हो। आज वो बहुत खुश थी, जिसे देखकर दादी भी खुश हो रही थी, लेकिन साथ ही उनके मन में कुछ चल रहा था। दादी खुद से बोलते हुए, आज तो काव्या का जन्मदिन है, आज वो पूरे अठारह साल की हो जाएगी और उसे उसके माता पिता की सारी शक्तियाँ मिल जाएँगी और फिर उसकी ज़िंदगी में भी खतरे शुरू हो जाएँगे। ये सोचकर दादी की आँखों से आँसू आ गए, जिन्हें उन्होंने बड़ी ही सफ़ाई से साफ़ कर दिया, जिससे कि काव्या उन्हें देखकर दुखी न हो जाए। फिर राज ही तय वक्त पर उसे लेने उसके घर पहुँच गया था। काव्या अपनी दादी को बताकर पार्टी में चली गई। रास्ते में कार ड्राइव करते हुए राज बोला,
तुम इस ड्रेस में बहुत ही प्रिटी लग रही हो।
थैंक यू सो मच. उधर पार्टी में जब काव्या राज के साथ पार्टी में पहुँची तो वहाँ मौजूद सभी लोग मौज मस्ती कर रहे थे। सभी सॉफ्ट ड्रिंक्स पीते हुए डीजे के द्वारा बजाए हुए सॉन्ग्स पर डांस कर रहे थे। डीजे की रंग बिरंगी लाइट्स डांस फ्लोर पर गिर रही थी। सभी ने काव्या को देखकर उसे बर्थडे विश किया। फिर थोड़ी देर बाद केक आ गया। केक राज ने ही ऑर्डर किया था, जो कि बहुत बड़ा केक था, जिस पर काव्या की मूर्ति जैसी बनी हुई थी। सभी केक की तारीफ़ कर रहे थे। काव्या ने केक कट किया और फिर राज ने उसे केक खिलाया। फिर केक खाने के बाद सभी वापस डांस फ्लोर पर चले गए और डांस करने लगे।
डीजे ने पार्टी सॉन्ग्स बजा दिए, जिन पर सभी डांस कर रहे थे। धीरे धीरे रात गहराने लगी थी और तभी जैसे कुछ होने लगा। काव्या का रंग बदलने लगा था, लेकिन डीजे की रंग बिरंगी लाइट्स की वजह से किसी को कुछ भी पता नहीं चल पाया था। पहले तो खुद काव्या को भी पता नहीं चला, लेकिन उसे नाग गुरु की आवाज़ सुनाई दी।
काव्या, तुरंत इस जगह से बाहर निकलो।
नाग गुरु की इस आवाज़ से काव्या का ध्यान खुद पर गया तो अपने बदलते रंग को देखकर वो सब कुछ समझ गई और किसी को कुछ भी कहे बिना क्लब से बाहर निकल गई। किसी को कुछ भी पता नहीं चल पाया और फिर वो चुपचाप जंगल की तरफ़ बढ़ती चली गई। वो रास्ते में जा ही रही थी कि कुछ गुंडे जैसे लोगों ने उसे अकेले जाते हुए देखा तो वो लोग उसके पीछे पीछे चल दिए। काव्या का रंग जैसे जैसे बदलता जा रहा था, उसमें शक्तियाँ आने लगी थी। गुंडों को केवल सुंदर कपड़ों में जा रही लड़की नज़र आ रही थी, लेकिन उसका बदलता हुआ रंग वो लोग नहीं देख पा रहे थे। अगर देख लेते तो शायद उसके पीछे जाते ही नहीं। काव्या को अपनी शक्तियों की वजह से पीछे आ रहे लोगों का आभास हो गया था, इसलिए वो जल्द से जल्द उनकी निगाहों से ओझल हो जाना चाहती थी। इसके लिए उसने अपनी स्पीड तेज कर दी और जल्द ही वो उन लोगों से दूर निकल गई। वो लोग उसे ढूंढते ही रह गए। कुछ दूर जाने के बाद काव्या का रंग पूरी तरह से काला पड़ चुका था और वो नागिन में बदलती जा रही थी। तभी वहाँ पर उसे एक विशाल नाग नज़र आया। उसे देखकर काव्या डर गई और फिर देखते ही देखते वो पूरी तरह से काली नागिन में तब्दील हो गई। काव्या के नागिन में बदल जाने पर वो विशाल नाग काव्या के सामने आकर बैठ गया और उसे शांत करते हुए बोला,
काव्या, तुम्हें हमसे घबराने की आवश्यकता नहीं है। हम नागराज हैं, नागों के राजा।
काव्या को नाग गुरु ने नागराज के बारे में पहले ही सब कुछ बता दिया था, इसीलिए वो उन्हें प्रणाम करते हुए बोली, आपको मेरा प्रणाम राजन।
सदा खुश रहो और नाग जाति का कल्याण करो। आज तुम पूरे अठारह वर्ष की हो गई हो, इसीलिए हम तुम्हें तुम्हारी सभी शक्तियाँ देने आए हैं, जिससे कि तुम अपने और अपने नाग कुल के दुश्मनों का संहार कर सको।
ऐसा कहकर नागराज ने अपनी आँखों से कुछ अलग अलग रंगों की तरंगें काव्या के शरीर के अलग अलग अंगों पर डाली। उस जगह बहुत सारा प्रकाश फैल गया था, जैसे बहुत सारे सूरज एकदम से चमक उठे हों। कुछ समय बाद काव्या के शरीर में हो रही बेचैनी खत्म हो गई।
और वो खुद को बहुत ही ऊर्जावान महसूस करने लगी। उसके शरीर से एक चमकदार रोशनी निकल रही थी। नागराज ने काव्या को उसके माता पिता की सारी शक्तियाँ दे दी थी और फिर काव्या अपने मानव रूप में वापस आ गई। फिर उसने नागराज को प्रणाम किया और वो वहाँ से चले गए। काव्या भी वापस क्लब जाने के लिए निकल गई। वो आदमी जिसने मोरनी को अपनी साधना से प्रकट किया था, गुस्से में इधर से उधर घूम रहा था। उसे उसकी शक्तियों ने बता दिया था कि काव्या को उसकी सारी शक्तियाँ मिल गई हैं।
आखिरकार उस नागिन की बेटी को उसकी शक्तियाँ मिल ही गई। आज वो नागिन में बदल गई और अब इस दुनिया से पाप हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। हमेशा के लिए। ही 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 ही। हा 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 हा। नहीं, ये नहीं हो सकता। मैंने तो मोरनी को उसे खत्म करने के लिए भेजा था। मोरनी मोरनी।
वो गुस्से में चिल्लाया और अपने स्थान पर बैठकर उस काले पात्र में से पानी की कुछ बूंदें हवन कुंड में डाली, जिस वजह से धुआँ हो गया और मोरनी वहाँ प्रकट हो गई।
गुरुदेव, आपने मुझे याद किया?
वो आदमी गुस्से में
मैंने तुम्हें जो काम दिया था, वो वक्त पर क्यों नहीं हुआ?
मुझे मौका नहीं मिला गुरुदेव, लेकिन मैं जल्द ही काम पूरा कर दूँगी।
लेकिन अब उसके माता पिता की सारी शक्तियाँ उसे मिल चुकी हैं और वो बहुत शक्तिशाली हो गई है।
आप चिंता ना करें गुरुदेव, मैं जल्द ही उसे रास्ते से हटाकर आपको खुशखबरी सुनाऊँगी।
लेकिन मुझे नाकामयाबी नहीं चाहिए नहीं चाहिए नाकामयाबी।
जी गुरुदेव।
ये कहकर मोरनी वहाँ से गायब हो गई। रास्ते में वो गुंडे काव्या को ढूंढते हुए थक जाने की वजह से एक पेड़ के नीचे बैठ गए थे और आपस में बातें कर रहे थे। एक गुंडा।
यार हद हो गई, लड़की थी या हवा का झोंका, जाने कहाँ गायब हो गई। हाँ भाई, आसमान निकल गया या ज़मीन खा गई।
तभी एक गुंडा एक तरफ़ इशारा करते हुए बोला,
अरे भाई लोगों, वो देखो, वो आ रही, उधर से आ रही है। ऐसे चल रही है जैसे कि उसे किसी चीज़ का कोई डर ही नहीं है, ना रात का ना दिन का, ना हम जैसे शरीफों का। आने दो, आने दो भैया।
उसके ये कहते बाकी सब गुंडे हंसने लगे। तभी उनमें से एक गुंडा डरते हुए बोला,
भाई ये इतनी रात में बाहर घूम रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये कोई चुड़ैल हो और शिकार की तलाश में बाहर निकली हो। हम इसे अपना शिकार बनाने की सोच रहे हैं और पता चले कि ये हमें अपना शिकार बना ले।
बाकी गुंडे उसका मज़ाक उड़ाते हुए हंसने लगे और साथ ही काव्या की तरफ़ बढ़ने लगे। काव्या अपनी तरफ़ बढ़ रहे खतरे से अनजान नहीं थी।
लेकिन उसे ये भी नहीं पता था कि वो उनका सामना कैसे करेगी। इसीलिए वो बस क्लब की तरफ़ बढ़ती रही, लेकिन जब वो और आगे बढ़ी तो गुंडे पेड़ के पीछे से बाहर आ गए। सारे गुंडे उसे घेर कर खड़े हो गए और उसे छेड़ने लगे।
ओ चमक छल्लो, इतनी रात में कहाँ जा रही हो? जरा हमारे साथ भी थोड़ा सा वक्त बिता लो।
मुझे जाने दो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? काव्या अभी गिड़गिड़ाते हुए उसे छोड़ देने के लिए कह रही थी, लेकिन वो लोग उसे छेड़ते रहे। उधर जब सब लोग घर जाने के लिए निकलने लगे तो काव्या को गायब देखकर राज उसे ढूँढने लगा। राज ने बाकी सभी लोगों से पूछा, लेकिन किसी को भी उसका कुछ भी पता नहीं था। तभी नेहा ने कहा कि उसने काव्या को जंगल की तरफ़ जाते हुए देखा था। ये सुनकर राज भी जंगल की तरफ़ चल दिया। जब वो जंगल में पहुँचा तो उसने कुछ गुंडों को काव्या को घेरे हुए देखा। उधर काव्या कुछ कर पाती, उससे पहले ही राज उसे घिरा हुआ देखकर बीच में आ गया और गुंडों को ललकारने लगा।
अरे लड़की को क्या घेरते हो? हिम्मत है तो किसी मर्द से टक्कर लेकर दिखाओ।
गुंडों का सरदार।
तू कौन है बे? अगर अपनी जान की सलामती चाहता है तो यहाँ से निकल ले बेटा। निकलना तो तुम्हें पड़ेगा। जब तक शराफत से कह रहा हूँ मान जाओ और लड़की को छोड़कर दफ़ा हो जाओ यहाँ से।
ये सुनकर गुंडे गुस्सा हो गए और राज पर हमला कर दिया। भले ही राज कॉलेज का स्टूडेंट था, लेकिन फिर भी वो रोज एक्सरसाइज भी करता था। उसने थोड़ी ही देर में उन गुंडों को मारकर भगा दिया। ये देखकर काव्या काफ़ी इम्प्रेस्ड भी हुई थी और उसकी नज़र में राज का कद कुछ ऊँचा हो गया था। राज ने उन्हें भगा देने के बाद काव्या की ओर देखा।
तुम ठीक हो ना काव्या?
हाँ मैं ठीक हूँ, thanks a lot. मगर तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ हूँ?
तुम्हें नेहा ने जंगल में जाते हुए देखा था तो मैं भी आ गया। लेकिन तुम यहाँ इतनी रात को क्या कर रही हो?
काव्या अभी कुछ कह पाती, उससे पहले ही अचानक तेज बारिश शुरू हो गई और काव्या ने राहत की सांस ली कि उसे राज को कुछ भी नहीं बताना पड़ा। काव्या अपने मन में, thank God की बारिश आ गई, नहीं तो मैं अभी काव्या उस बारे में सोच ही रही थी कि राज बोल उठा।
अरे यहाँ से चलना भी है या बारिश में भीग कर अपनी तबीयत खराब करनी है?
तभी काव्या को ज़ोर से छींक आ गई, जिसे देखकर राज बोल पड़ा।
लो, अभी हो गई ना तबीयत खराब, अब तो थोड़ा जल्दी करो मैडम।
फिर दोनों जल्दी जल्दी चलकर राज की कार तक आ गए, लेकिन फिर भी दोनों काफ़ी भीग गए थे। राज उसे छोड़ने के लिए निकल गया, लेकिन काव्या बार बार छींक रही थी तो वो उससे बोला,
तुम्हें सर्दी हो गई है और जब तक हम तुम्हारे घर पहुँचेंगे तब तक सर्दी तुम्हें पकड़ लेगी। इसलिए ऐसा करते हैं कि पहले मेरे घर चलते हैं, तो पहले मेरे घर चलो, वहाँ से कपड़े सुखाकर मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूँगा।
नहीं मैं ठीक तभी उसे ज़ोर से छींक आ गई। ये देखकर राज ने कार अपने बंगले की तरफ़ मोड़ दी। बंगले पर आकर राज ने काव्या को दूसरे कपड़े दे दिए, जो उसकी कजिन के थे। और जब काव्या चेंज करके बाहर आई तो उसने टेबल पर एक फ़ोटो देखी, जिसे देखकर वो शॉक्ड रह गई। ये फ़ोटो किसी और की नहीं, रवीश की थी। ये तो रवीश की ही फ़ोटो है, जिसने मेरे माता पिता को मार दिया था और Nagmani चुरा कर ले गया था। मगर इसका राज से क्या ताल्लुक है? राज इसे कैसे जानता है? मुझे राज से पूछना चाहिए, लेकिन मैं उससे कैसे पूछूँ? मुझे कुछ तो करना ही होगा। किसी तरह से तो पता लगाना ही होगा कि आखिर इन दोनों के बीच क्या रिश्ता है। वैसे भी ये भगवान भोलेनाथ का ही चमत्कार है कि इतनी जल्दी मुझे अपने माता पिता के कातिल तक पहुँचने का रास्ता मिल गया है। अभी काव्या ये सब सोच ही रही थी कि तभी राज अपने हाथ में दो कॉफ़ी के मग्स लेकर वहाँ आ गया और उसे इस तरह से विचारों में खोया हुआ देखकर बोला,
अरे काव्या, तुम वहाँ क्यों खड़ी हो? देखो मैंने फायरप्लेस पर आग भी जला दी है। तुम यहाँ आकर खुद को थोड़ी गर्मी दो और साथ ही कॉफ़ी पियो, जो तुम्हें थोड़ा आराम देगी।
काव्या के मन में अचानक आया कि वो राज के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करेगी तो शायद रवीश के बारे में सब कुछ पता कर पाएगी। ये सोचकर उसने राज के हाथों से कॉफ़ी ले ली और उसके साथ ड्राइंग रूम में बने फायर प्लेस के सामने लगी दो कुर्सियों में से एक पर बैठ गई और कॉफ़ी सिप करने लगी। उसके एक सिप के बाद राज ने पूछा,
कॉफ़ी कैसी बनी है काव्या?
इट्स अमेजिंग राज, मुझे नहीं पता था कि तुम इतनी अच्छी कॉफ़ी बना लेते हो।
तुम कैसे कह सकती हो कि ये कॉफ़ी मैंने ही बनाई है?
क्योंकि जब से मैं आई हूँ, मुझे यहाँ कोई भी नज़र नहीं आया है, जिसका मतलब है कि हम दोनों के अलावा यहाँ तीसरा कोई भी नहीं है। राज उसकी इस बात पर हंसने लगा और बोला,
तुम काफ़ी स्मार्ट हो, तुमने बिल्कुल सही कहा, या हम दोनों के सिवाय कोई भी नहीं है, लेकिन तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी।
मैं क्यों घबराने लगी? काव्या मन ही मन सोच रही थी, वैसे भी घबराने की ज़रूरत तो तुम्हें होनी चाहिए। अगर तुम्हें पता चल जाए कि मैं एक नागिन हूँ तो तुम्हारी तो पैंट ही गीली हो जाएगी। तभी राज बोल पड़ा,
जब से तुम यहाँ आई हो, काफ़ी टेंस्ड लग रही हो, कुछ प्रॉब्लम है क्या?
अरे ऐसा कुछ भी नहीं है, बस थोड़ी ठंड सी महसूस हो रही थी। अभी तुम्हारी कॉफ़ी पीकर आराम हुआ है।
ओके, अगर तुम कहो तो फायरप्लेस की आग को बढ़ा दूँ।
काव्या उसे रिलैक्स होकर दिखाते हुए, अब मैं ठीक हूँ। वैसे तुमने बताया नहीं कि तुम यहाँ अकेले क्यों रहते हो और तुम्हारी फैमिली में कौन कौन है?
बस हम तीन लोग हैं, मॉम, डैड और मैं। बाकी मेरी बुआ और उनकी बेटी भी कभी कभी हमारे यहाँ आती रहती हैं।
तो अभी वो लोग कहाँ हैं?
मॉम, डैड तो शहर में रहते हैं और मैं अपने कॉलेज की वजह से यहाँ पर।
अच्छा तो रूम में जो फ़ोटो लगी है वो तुम्हारे डैड हैं?
हाँ वही है मेरे डैड, लेकिन तुम ऐसे क्यों पूछ रही हो?
एक बार को तो काव्या फिर से शॉक्ड हो गई, लेकिन फिर खुद को इजी करते हुए बोली, अरे जस्ट ऐसे ही। फिर काव्या बात बदलते हुए अच्छा मुझे देर हो रही है, मैं चलती हूँ।
मैं तुम्हें अभी छोड़ देता हूँ।
नहीं, मैं चली जाऊँगी, कहकर वो वहाँ से निकल गई। जाते हुए वो रवीश के बारे में ही सोच रही थी। फिर थोड़ी दूर जाकर उसने अपना नागिन रूप बनाया और काली पहाड़ी पर बने शिव मंदिर की तरफ़ चल दी। मंदिर में पहुंचकर वो नाग गुरु को पुकारने लगी। गुरुदेव गुरुदेव, मेरी पुकार सुनिए गुरुदेव।
क्या बात है काव्या, तुम इतनी रात को यहाँ पर?
प्रणाम गुरुदेव।
शिवशंकर सदा तुम्हारा कल्याण करें।
आज मैं बहुत परेशान हूँ गुरुदेव।
हम जानते हैं काव्या कि तुम्हारी परेशानी का कारण क्या है,
मुझे अपने दुश्मन का पता चल गया है और अब मैं उसे खत्म कर देना चाहती हूँ।
लेकिन ये इतना आसान नहीं है बेटा,
मगर क्यों गुरुदेव?
क्योंकि ये नागवंश का नियम है कि वो किसी पर भी पहले वार नहीं करते, भले ही वो दुश्मन ही क्यों ना हो।
जी गुरुदेव, प्रणाम। कहकर काव्या वहाँ से अपने घर के लिए निकल गई। घर पहुँचने पर उसने देखा कि दादी उसका इंतज़ार कर रही हैं। उसके घर पहुँचते ही दादी गुस्सा होते हुए बोली, काव्या, तुमने वक्त देखा है, तुम्हें पहले ही कहा था कि बाहर खतरा है और फिर भी तुम इतनी रात को वापस आ रही हो। काव्या दादी की इस बात पर उनके गले में हाथ डालकर उन्हें मनाते हुए बोली, ओ मेरी प्यारी दादी, आप तो यूँ ही नाराज़ हो रही हैं। आज नागराज की कृपा से मुझे माँ बाबा की सारी शक्तियाँ मिल गई हैं। अब घबराने की ज़रूरत नहीं है ना? इस पर दादी चौंक कर बोली, ये तू क्या कह रही है काव्या? हाँ दादी, मैं सच कह रही हूँ। ठीक है, फिर भी तू अपना ध्यान रखना और चल अब खाना खा ले। जी दादी। ये कहकर दादी उसके लिए खाना निकालने लगी और फिर काव्या खाना खाने लगी। खाना खाने के बाद वो दोनों सोने चली गई। रात के दो बज रहे थे, लेकिन काव्या को नींद नहीं आ रही थी, तो वो अपने बक्से में से अपने मम्मी पापा की शादी की एल्बम ले आई और इमोशनल होते हुए उनकी फ़ोटो से बात करने लगी। मम्मी पापा, आज मैं कितनी परेशान हूँ ये मैं आपको बता भी नहीं सकती। मुझे पता है कि आप दोनों का कातिल कौन है और यहाँ तक कि मुझे ये भी पता है कि वो कहाँ है, लेकिन मैं उससे आपके खून का बदला नहीं ले सकती। मैं उसे जान से नहीं मार सकती। बताइए मैं क्या करूँ? यही सब सोचते हुए कब उसकी आँख लग गई उसे पता ही नहीं चला।
उसे सोते हुए कुछ देर ही हुई थी कि उसे एक सपना आया। उसने सपने में देखा कि किसी की शादी हो रही थी और फिर उसने वहाँ एक आदमी को देखा जिसकी शक्ल रवीश से मिलती थी। इधर फेरे हो रहे थे और उधर उस आदमी को एक सांप ने काट लिया और वो आदमी वहीं मर गया। अचानक ही काव्या की नींद टूट गई और उसने घड़ी में देखा कि सुबह के चार बज चुके थे। वो अभी भी अपने सपने के बारे में सोच रही थी कि आखिर आज उसे ऐसा सपना कैसे आया और उसे ये याद कैसे है, क्योंकि उसे तो सपने कभी याद ही नहीं रहते थे। इस सपने के बाद काव्या सपने के राज को जानने के लिए नाग गुरु के पास जाने के लिए घर से बाहर निकलकर नागिन रूप ले लेती है और रेंगते हुए मंदिर तक पहुँचती है। उसके बाद वो मानव नागिन रूप में अंदर चलते हुए जाती है।
आओ काव्या, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था।
प्रणाम गुरुजी, मुझे आपको कुछ बताना है।
मुझे भी तुम्हें कुछ बताना है, पहले तुम बोलो।
गुरुजी, मैंने आज सुबह सुबह ही एक अजीब सा सपना देखा। क्या इसका मेरी ज़िंदगी से कोई लेना देना है?
हाँ, तुम में तुम्हारी माँ की ही सारी शक्तियां हैं, इसीलिए तुम्हें भविष्य में होने वाली घटनाओं का आभास हो रहा है।
जी गुरुजी, वैसे आप मुझे क्या बताना चाहते थे? इतने में गुरुजी अपना हाथ हवा में घुमाते हैं और एक रोशनी सी उनके हाथ में आ जाती है।
मैं तुम्हें ये शक्तियां देना चाहता हूँ, ये तुम्हें तुम्हारे मकसद को पूरा करने में मदद करेंगी। लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि अगर तुमसे किसी बेगुनाह का खून हुआ तो ये सभी शक्तियां चली जाएंगी। और हाँ, रवीश से बदला लेने के लिए अभी ये सही वक्त नहीं है, तो अभी तुम अपनी पहचान उसके सामने मत लाना।
जी गुरुजी। काव्या उन शक्तियों को लेकर मंदिर से बाहर निकल जाती है। गुरुजी, मैं अपना बदला लेने के लिए और इंतज़ार नहीं कर सकती। मैं उस रवीश को मार कर ही सांस लूँगी। इतना कहकर काव्या फिर अपने नागिन रूप में आकर रेंगते हुए रवीश के घर पहुँच गई, जहाँ रवीश हॉल में बैठकर अपनी चाय आने का वेट कर रहा होता है। तभी काव्या नागिन रूप लेकर किचन में चली जाती है और नौकरों की नज़रों से बचकर रवीश की चाय में अपना जहर डाल देती है।
रामू, मेरी चाय कहाँ है?
रवीश की आवाज़ सुनकर उसका नौकर चाय लेकर पहुँचता है। जैसे ही वो रवीश के पास जाता है, उसके हाथ से चाय गिर जाती है। ये देखकर काव्या का गुस्सा और बढ़ जाता है।
अरे कोई बात नहीं, आप दूसरी चाय बना लो।
थोड़ी देर में वहाँ एक बिल्ली आ जाती है और नीचे गिरी चाय को चाटने लगती है और देखते देखते वो मर जाती है। रवीश ये देखकर बहुत डर जाता है।
कुछ देर बाद रवीश नहाने को जाता है। इस बार तो तू बच गया, अब नहीं बचेगा। काव्या अपने नागिन रूप में रहकर बाथ टब के पास में रखे वायर को पानी में गिरा देती है, जिससे पूरे पानी में करंट आ जाता है। अब बस रवीश को पानी में आने की देर थी। तभी काव्या वहाँ से चली जाती है। रवीश टब में जाने ही वाला होता है कि बाहर से उसका नौकर आवाज़ देकर बुलाता है।
सर जी आपका फ़ोन आया है। आया। अच्छा रामू तुम जरा देखना पानी गर्म हुआ या नहीं मैं बात कर लूँ।
इतना कहकर रवीश फ़ोन लेकर बाथरूम से बाहर निकल गया और उसका नौकर अंदर चला गया और थोड़ी देर में चिल्लाने की आवाज़ आई।
आ!
रवीश भागते हुए बाथरूम में गया।
साहब वो देखो टब में बिजली की तार गिरी हुई है। अगर आप वहाँ नहाने जाते तो भगवान जाने क्या होता।
रवीश को कुछ भी समझ में नहीं आता कि आज उसके साथ ये क्या हो रहा है। परेशान होकर वो अपने रूम में चला जाता है, जहाँ पहले से ही काव्या नागिन रूप में होती है। जैसे ही रवीश अपने बेड पर बैठता है, काव्या उसके पीछे से आकर उसको डसने जा रही थी और जैसे ही काव्या ने डसने के लिए फन निकाला और आगे बढ़ी, काव्या को एक झटका सा लगा और इस बात से बेखबर रवीश कुछ सोचता हुआ रूम से बाहर की तरफ़ चला गया। उसके जाने के बाद काव्या अपने मानव नागिन रूप में आ जाती है। ये क्या हुआ? मैं रवीश को मार क्यों नहीं पाई? मुझे जल्द से जल्द नाग गुरु से मिलना होगा। इतना कहकर काव्या फिर नागिन रूप में आकर रेंगते हुए नाग गुरु के पास पहुँची। गुरुजी, मैं रवीश को मारने के लिए उसके घर गई थी, लेकिन जब मैं उसे डसने लगी तो मुझे कोई झटका सा महसूस हुआ, जैसे किसी ने मुझे रवीश को मारने से रोक दिया हो।
मेरे मना करने के बाद भी तुम रवीश को मारने गई, ये तो होना ही था, क्योंकि रवीश के ऊपर एक सुरक्षा कवच है जो उसे एक तांत्रिक ने दिया था। जब तक वो उसके पास रहेगा कोई भी नाग उसके करीब नहीं जा सकता।
गुरुजी, तो मैं उससे Nagmani का रहस्य कैसे जानूँगी और मेरा बदला कैसे पूरा होगा?
रवीश के गले में तांत्रिक का दिया हुआ एक लॉकेट है। वो लॉकेट सिर्फ़ रवीश अपनी मर्ज़ी से निकाल सकता है। तुम रवीश को सिर्फ़ तब मार पाओगी जब उसके गले में या उसके पास वो लॉकेट ना हो।
ऐसा कब होगा? आप ही कुछ बताइए।
तुम उसके बेटे राज से शादी कर लो, जिसके सहारे तुम रवीश के घर में जाकर रह पाओगी। और जब रवीश उस लॉकेट को उतारे, उस वक्त तुम उससे Nagmani के बारे में पूछना और अपना बदला भी ले लेना।
जैसी आज्ञा गुरुजी, मैं अपने माता पिता के खूनी से बदला लेने के लिए कुछ भी करूँगी।
नाग गुरु के कहे अनुसार काव्या राज से शादी करने के लिए राजी हो जाती है। काव्या वहाँ से सीधा अपने घर जाती है। इतना लेट आने पर काव्या की दादी बहुत गुस्सा करने लगती हैं। तभी काव्या दादी को सच बताने का सोच लेती है और अपने नागिन रूप में आकर दादी को सब सच बता देती है। काव्या, तुम भी तुम भी अपने माता पिता की तरह हो। जी दादी, और मुझे अब मेरे माता पिता के खूनी से बदला लेना है। वैसे दादी, मैं एक लड़के से प्यार करती हूँ, वो मुझसे शादी करना चाहता है। ठीक है, मैं तुम दोनों की शादी करा दूँगी। दादी राज और उसकी मॉम से मिलकर काव्या की शादी करा देती है। रवीश राज की शादी में नहीं आ पाता, क्योंकि वो उस तांत्रिक के पास जा रहा होता है। उसके साथ जो हो रहा था वो सब बताने के लिए। अगले दिन शादी के बाद काव्या अपने रूम से बाहर निकलकर रवीश की फ़ोटो देखते हुए कहती है, मैं तुम्हें इतनी आसान मौत नहीं दूँगी। तुम्हारी आँखों के सामने पहले तुम्हारे अपने मरेंगे, तब तुम मरोगे, ताकि अपनों को खोने का जो दर्द मैंने सहा, वो तुम भी सहो। रवीश अपनी कार से उतरकर जंगलों में जाने लगता है। थोड़ी दूर चलने पर सामने एक गुफा दिखाई देती है। रवीश उसमें चला जाता है और अंदर गुफा में एक तांत्रिक यज्ञ कर रहा होता है।
गुरुजी नमस्कार।
कहो, आज यहाँ कैसे आना हुआ?
गुरुजी, मुझे लगता है कोई मुझे मारना चाहता है। कुछ दिनों से मेरे साथ अजीब अजीब सी चीज़ें हो रही हैं।
बेवकूफ़, तुझे कोई और नहीं, एक नागिन मारने आई है।
ऐसा कैसे हो सकता है गुरुजी? हमने तो कई सालों पहले ही उस नाग और नागिन की कहानी खत्म कर दी थी।
नहीं, उसकी एक बेटी थी, जिसे 18 साल की होने के बाद उसके माँ और बाप की सभी शक्तियाँ मिल गई हैं और अब वो तुमसे बदला लेने आई है।
ओ तो ये नरगिस की बेटी है। जैसे माँ को मारा था, अब वैसे ही इसकी बेटी को भी मार दूँगा।
नहीं, हमें इसे नहीं मारना, इससे ही तो हमारा अधूरा काम पूरा होगा। वो Nagmani जो पत्थर की हो गई थी, हम अब उसकी सभी शक्तियाँ दोबारा से जागृत करा सकेंगे और फिर हम इस पूरी दुनिया पर राज करेंगे। हा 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 हा।
आज भी याद है मुझे वो दिन, कैसे मैंने नरगिस और नागेश को मारकर उनसे Nagmani छीन ली थी और उन्हें गोली मारकर मरने के लिए वहीं छोड़ दिया था, ताकि वो तड़प तड़प कर मरे। लेकिन जब मैं उस Nagmani को आपके पास लाया और उसका इस्तेमाल करने का सोचा, तभी एक जोरदार धमाका हुआ और वो Nagmani पत्थर की बन गई और उसकी सभी शक्तियाँ नष्ट हो गईं। आज तक हम उसका फ़ायदा नहीं उठा पाए।
चिंता मत करो, अब जैसा मैं कहूँ वैसा करो। इस बार Nagmani हमारी ही होगी, सिर्फ़ हमारी।
लेकिन मुझे एक बात तो समझ ही नहीं आई कि क्या वो आपसे बदला नहीं लेगी?
उस नरगिस की बेटी ही तो उसकी मौत का कारण बनेगी। हा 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 हा
तभी कालगुरु सामने आकर अपना चेहरा दिखा देते हैं।
वो नहीं जानती इन सभी साजिशों के पीछे मैं हूँ, क्योंकि उस दिन मैंने नरगिस पर वार किया तो वो वार पलटकर मुझ पर ही आ गया। लेकिन मैंने बड़ी चालाकी के साथ उस जगह खुद की परछाई को खड़ा कर दिया और खुद वहाँ से दूर जाकर खड़ा हो गया। और जैसे मेरी परछाई का सर और धड़ अलग हुआ, मैं वहाँ से चला गया। और उसके बाद तुमने वो किया जो मैं चाहता था। हम उस नागिन को कहाँ ढूंढेंगे? उस नागिन ने तुझे ढूंढ लिया है। वो इस वक्त तेरे घर में है। वो कोई और नहीं, तेरी बहू बनकर आई है तुझसे बदला लेने।
क्या? गुरुजी, अब मैं क्या करूँगा? कैसे रोकूँगा उस नागिन को?
वो सब मैंने कर दिया है। अब तू बस घर जाओ, नागिन जल्द ही हमारी कैद में होगी।
उसके बाद रवीश घर के लिए निकल गया। इतने में दूसरी तरफ़ रवीश के घर का डोर ओपन करते हुए स्नेहा अपने बैग के साथ आती है। तुम यहाँ क्या कर रही हो, मोरनी?
ओह, तो तुम जानती हो मेरे बारे में। चलो अच्छा ही है, दुश्मनी अब बराबरी की हुई।
तुम्हें पहली बार देखते ही जान गई थी मैं कि तुम एक मोरनी हो, लेकिन दुश्मन हो ये तुमने ही बता दिया। चलो निकलो यहाँ से। उसी वक्त स्नेहा अपने मोरनी रूप में आ जाती है। दूसरी तरफ़ काव्या भी नागिन रूप में आ जाती है। दोनों एक दूसरे पर हमला करने लगती हैं। इसी हमले में पास रखा फ्लावर पॉट गिरकर टूट जाता है। उसकी आवाज़ सुनकर राज की माँ और राज दोनों अपने अपने रूम से बाहर आ जाते हैं। राज की माँ काम्या। क्या हुआ? ये कैसी आवाज़ थी?
ये सब क्या हो रहा है?
राज और काम्या के आने से पहले ही मोरनी और काव्या अपने इंसानी रूप में आ जाते हैं और काम्या स्नेहा को अंदर लाते हुए कहती है, आओ बेटी, बहू, ये तुम्हारे ससुर के दोस्त की बेटी है स्नेहा, आज से ये यहीं रहेगी जब तक ये चाहे। और स्नेहा, ये मेरी बहू है, राज की पत्नी काव्या। मन ही मन में बहुत अच्छे से जानती हूँ मैं इस मोरनी को। काव्या स्नेहा को गुस्से वाली आँखों से घूरते हुए कि तभी स्नेहा अपना बैग अंदर लेकर आ जाती है। काव्या भी अपने रूम में जाने लगती है। मोरनी अपनी आँखों से लेजर निकालकर काव्या के पैरों पर मारती है। काव्या सीढ़ी से गिर जाती है और उसके सर और हाथ में चोट लग जाती है। तभी राज भागते हुए काव्या के पास आता है और काव्या को अपनी गोद में उठाकर अपने रूम में लेकर चला जाता है। ये सब देखकर मोरनी को बहुत गुस्सा आता है।
नागिन की बच्ची, मैं भी देखती हूँ राज तुझे कैसे मिलता है। राज सिर्फ़ मेरा है।
राज काव्या को ले जाकर बेड पर लेटा देता है। मैं ठीक हूँ राज, मुझे आराम की ज़रूरत नहीं है।
चुपचाप लेटी रहो, पता नहीं ध्यान कहाँ था तुम्हारा। देखो कितनी चोट लग गई है तुम्हें, मुझे दवाई लगाने दो।
इतना कहकर राज काव्या की पट्टी कर देता है मन ही मन में। मेरे जख्मों पर तो अब कोई मलहम असर नहीं करेगी। मैं यहाँ तुम्हारे बाप को मारने आई हूँ। जब तुम्हें ये मालूम होगा तो तुम भी अपने बाप का ही साथ दोगे। दूसरी तरफ़ रवीश भी घर आ जाता है। रवीश घर में आकर राज और काम्या को आवाज़ दे करके बुलाता है।
राज, ओ राज, काव्या, कहाँ हो तुम दोनों? जल्दी नीचे आओ।
रवीश की आवाज़ सुनकर काम्या और राज अपने अपने कमरों से बाहर आ जाते हैं।
क्या हुआ डैड, आप इतने गुस्से में क्यों लग रहे हैं?
इतने में रवीश हँसते हुए कहता है,
अरे भाई, कोई मुझे भी तो बहू से मिलवाओ, कहाँ है हमारी बहू? डैड वो अपने कमरे में है, आइए मैं आपको काव्या से मिलवाता हूँ।
तीनों मिलकर काव्या के रूम में जाते हैं।
काव्या, इनसे मिलो, ये है मेरे डैड।
काव्या रवीश से मिलती है। काव्या मन ही मन में, बहुत अच्छे से जानती हूँ इस इंसान को मैं। इसने ही मेरे माँ और बाप दोनों का खून किया है। आज अगर मेरे हाथ बंधे हुए ना होते तो मैं इसे आज ही मार देती। दूसरी तरफ़ रवीश मन ही मन में।
तो ये है नरगिस की बेटी। चलो कोई नहीं, खुद ब खुद अपने ही जाल में फंस गई है। अब देखता हूँ यहाँ से कैसे बचकर जाती है तू।
तभी रवीश सबके सामने पार्टी के बारे में बताता है।
राज बेटा, मैं तुम्हारी शादी में तो नहीं था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए एक शानदार पार्टी करूँ, इसीलिए मैंने कल रिसेप्शन पार्टी रखी है। तो तुम दोनों अपने सभी फ्रेंड्स को बुला लो, ठीक है? और हाँ, तुम दोनों जल्दी से तैयार हो जाओ, हम अपने कुल देवता के मंदिर जाएँगे।
इतना कहकर रवीश और काम्या वहाँ से चले जाते हैं। कुछ देर बाद चारों तैयार होकर मंदिर के लिए निकल जाते हैं। रवीश और काम्या अपनी कार में जाते हैं और राज काव्या को लेकर अपनी कार में। कुछ ही दूर जाने पर कुछ गुंडे उनको रोक देते हैं और कार को घेर लेते हैं। कुछ गुंडे काव्या पर हमला करने लगते हैं। इस हमले के दौरान काव्या को कुछ चोट भी लग जाती है। राज भी उन गुंडों से बराबर लड़ाई कर रहा होता है। ये सब क्या हो रहा है? राज के सामने तो मैं अपने नागिन रूप में भी नहीं आ सकती। कैसे रोकूं इन सबको? काव्या इतना ही कहती है कि अचानक वहाँ पर बहुत जोरों की आंधी आती है।
आंधी की वजह से किसी को कुछ भी नहीं दिख रहा होता है। राज को कुछ गुंडों ने पकड़ा हुआ होता है। गुंडे काव्या पर हमला करने ही वाले होते हैं, लेकिन आंधी आते ही वो लोग वहीं ठहर जाते हैं। कुछ न दिखने के कारण काव्या अपने नागिन रूप में आ जाती है और अपने आप को ठीक भी कर लेती है। काव्या सभी गुंडों को एक एक करके मारने लगती है। थोड़ी ही देर में आंधी खत्म हो जाती है।
ये सब क्या था? कौन थे वो लोग जो हमें मारने आए थे?
काव्या अपने इंसानी रूप में आ जाती है। शायद चोर होंगे। पैसे के लालच में उन लोगों ने हम पर हमला किया होगा। तुम चलो, हम मंदिर चलते हैं। वैसे भी काफ़ी देर हो गई है। इतना कहकर राज और काव्या मंदिर के लिए निकल जाते हैं। काव्या जैसे ही मंदिर की सीढ़ियों पर पैर रखती है, अचानक से ही सभी घंटियाँ बजने लगती हैं। ये सब क्या हो रहा है? घंटियाँ अपने आप कैसे बजने लगी?
ज़रूर किसी अद्भुत शक्ति ने हमारे मंदिर में प्रवेश किया है।
इतने में राज और काव्या दोनों काम्या और रवीश के पास आ जाते हैं और पूजा करके वापस घर चले जाते हैं। घर पहुंचकर काव्या ऊपर की तरफ़ जा रही होती है। इतने में स्नेहा अपने रूम से बाहर आ रही होती है। काव्या स्नेहा को उसके रूम में वापस ले जाती है और उससे पूछती है, तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आओगी ना? क्या चाहती हो तुम? और अगर हमला करना ही था तो सामने से करती, पीठ पीछे क्यों किया? पागल हो क्या तुम? स्नेहा काव्या को धक्का देकर वहाँ से गायब हो जाती है। इतने में काव्या भी स्नेहा का पीछा करते हुए वहाँ से गायब हो जाती है और सीधा जंगल में पहुँच जाती है। काव्या स्नेहा के सामने जाकर खड़ी हो जाती है और अपने नागिन रूप में आ जाती है। स्नेहा भी अपने मोरनी रूप में आ जाती है और देखते ही देखते दोनों में लड़ाई होने लग जाती है। इधर से काव्या डसने की कोशिश करती है, उधर से मोरनी बार बार अपनी चोंच से काव्या पर हमला करने लगती है। काव्या धीरे धीरे मोरनी पर भारी पड़ने लगती है। इतने में मोरनी अपने इंसानी असली रूप में वापस आ जाती है। छोड़ दो मुझे, मैंने तुम पर कोई हमला नहीं करवाया। मारना ही होगा तो मैं तुम्हें सामने से मारूँगी। स्नेहा के इतना कहते ही काव्या सोचने लग जाती है। तभी मौका पाकर स्नेहा भाग जाती है। काव्या अपने नागिन रूप में घर के अंदर खिड़की के रास्ते से आ जाती है। इतने में काव्या को ढूंढते हुए राज आ जाता है, लेकिन काव्या तब तक इंसानी रूप में आ जाती है।
काव्या, मैंने आज तुम्हारे लिए सरप्राइज़ डिनर अरेंज किया है। जल्दी से रेडी हो जाओ, हम डिनर के लिए चलेंगे।
थोड़ी ही देर में काव्या और राज डिनर के लिए निकल जाते हैं। दोनों रेस्टोरेंट में जाते हैं, जहाँ कई लोग डांस कर रहे होते हैं।
काव्या, क्या तुम मेरे साथ डांस करोगी? मना मत करना, दिल टूट जाएगा मेरा।
हाँ क्यों नहीं, चलो करते हैं डांस।
दोनों डांस करने लगते हैं कि कुछ ही देर में दोनों को रोकते हुए राज का एक दोस्त आता है।
राज, बहुत दिनों बाद दिखाई दिए हो, कहाँ गायब थे भैया? अरे कहीं नहीं यार, इनसे मिलो, यह है मेरी वाइफ काव्या।
इतने में शेखर का फ़ोन बजता है और वो वहाँ से चला जाता है। राज और काव्या फिर डांस करने लगते हैं। कुछ देर बाद ही दोनों डिनर टेबल पर बैठ जाते हैं कि तभी काव्या को एक अजीब सी आवाज़ कानों में सुनाई देने लगती है। वो एक बीन की आवाज़ होती है। उस आवाज़ की वजह से काव्या का नागिन रूप धीरे धीरे उस पर असर कर रहा था। न चाहते हुए भी काव्या नागिन के रूप में आने वाली होती है कि तभी,
राज, क्या तुम्हें कुछ सुनाई दे रहा है?
नहीं तो कुछ नहीं, कैसी आवाज़ की बात कर रही हो तुम?
राज, मैं अभी आई, तबीयत ठीक नहीं लग रही है।
क्या हुआ, मैं भी चलूँ?
नहीं, तुम यहीं वेट करो।
काव्या राज से झूठ बोलकर उसे रेस्टोरेंट से बाहर निकाल लाती है। साथ ही साथ अभी भी वो आवाज़ उसे सुनाई दे रही होती है। ना चाहते हुए भी काव्या अपने नागिन रूप में आ जाती है और नागिन बनकर ज़मीन पर फन मारने लगती है। तभी खुद पर कंट्रोल करने की कोशिश करती है।
ये क्या हो रहा है मुझे? ये कौन बजा रहा है बीन? मुझे जल्दी से जल्दी नाग गुरु के पास जाना होगा।
इतना कहकर काव्या वहाँ से रेंगते हुए सीधा नाग गुरु के पास पहुँच जाती है और अपने दूसरे नागिन रूप में आ जाती है।
गुरुजी, मेरी मदद करिए, ये आवाज़ मुझे पागल कर रही है।
कौन सी आवाज़? मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है।
काव्या की साँसें रुकने लगती हैं। काव्या हांफते हुए।
ये बीन की आवाज़ जैसे मेरी सांसों को रोक रही है, कुछ करिए।
नाग गुरु तुरंत पास में रखी हुई लाल गुलाल को उठाकर काव्या के ऊपर फेंक देते हैं, जिससे काव्या को वो बीन की आवाज़ सुनाई देनी बंद हो जाती है।
धन्यवाद गुरुजी। वैसे ये कौन सी आवाज़ थी? ये कोई मामूली बीन तो नहीं थी। इसकी आवाज़ मुझ पर इतना असर क्यों कर रही थी?
ये किसी तांत्रिक का काम है। कोई तुम्हें अपने जाल में फांसना चाहता है, ताकि वो तुम्हारा राज दुनिया के सामने खोल दे।
तुम्हें याद रखना होगा, तुम हर वक्त अपने दुश्मनों से घिरी रहती हो। हर एक कदम तुमको फूंक फूंक कर रखना होगा।
ठीक है नाग गुरु, अब मुझे चलना चाहिए।
काव्या वहाँ से फिर नागिन का रूप लेकर रेंगते हुए घर से बाहर निकल पड़ती है। घर आकर फिर इंसानी रूप लेकर घर के अंदर जाती है, जहाँ राज, रवीश और काम्या सभी काव्या का इंतज़ार कर रहे होते हैं।
काव्या, तुम ठीक तो हो?
हाँ मैं ठीक हूँ।
तुम रेस्टोरेंट से कहाँ गायब हो गई थी? तुम थी कहाँ अब तक?
वो मेरी तबीयत अचानक खराब हो गई थी, इसलिए मैं मेरी एक दोस्त जो डॉक्टर है उसके पास चली गई थी।
अभी तुम ठीक हो? चलो, तुम आराम करो। चलो।
राज काव्या को अपने साथ रूम में ले जाता है, जहाँ राज ने रूम को बहुत अच्छे से सजाया होता है काव्या के लिए।
ये सब क्या है?
तुम्हें लाइट्स बहुत पसंद है ना, इसलिए ये सब तुम्हारे लिए।
हाँ लेकिन इसकी क्या ज़रूरत थी?
तुम मेरे लिए बहुत खास हो, इसीलिए मैं तुम्हारी ज़िंदगी का हर एक पल खास बनाना चाहता हूँ। I love you Kavya.
राज, मैं बहुत थक गई हूँ, थोड़ा आराम कर लूँ तो शायद अच्छा लगे।
हाँ तुम सो जाओ।
राज और काव्या सो जाते हैं। रात के तीन बजे काव्या की आँख खुल जाती है और आँख खुलते ही काव्या देखती है राज के सीने पर एक काला नाग फन बनाकर बैठा होता है।
ओह माय गॉड, क्या करूँ मैं अब?
काव्या धीरे धीरे से उठकर खड़ी हो जाती है और एक झटके से उस सांप को पकड़कर ज़मीन पर फेंक देती है। इतने में राज भी उठ जाता है।
क्या हुआ काव्या? तुम परेशान क्यों लग रही हो?
इतने में राज उस नाग को खिड़की से बाहर जाते हुए देख लेता है और जैसे ही मुड़कर काव्या को देखता है, काव्या राज को गले लगा लेती है।
मैं तो बहुत डर गई थी, कहीं वो नाग तुम्हें।
मुझे क्या? चलो कम से कम इसी बहाने तुमने मुझे गले तो लगा लिया।
मुझे प्यास लगी है, मैं पानी पीने जा रही हूँ।
मैं ले आता हूँ पानी।
नहीं, मैं खुद ले आऊँगी।
काव्या नीचे किचन की तरफ़ जा ही रही होती है। जैसे ही काव्या नीचे उतर रही थी, वो देखती है कि मोरनी दबे पांव घर के बाहर चली जाती है।
इतनी रात को बाहर कहाँ गई? ज़रूर अपने साथी से मिलने गई है, मुझे इसका पता लगाना होगा।
काव्या भी धीरे धीरे मोरनी के पीछे जाने लगती है। तभी रूम से राज आवाज़ देकर काव्या को बुलाता है।
काव्या, मेरे लिए भी लेते आना पानी।
मैं कल देखती हूँ इस मोरनी को।
इतना कहकर पानी लेकर अपने रूम की तरफ़ चली जाती है।
दूसरी तरफ़ स्नेहा घर से बाहर निकलकर अपने असली रूप मोरनी में आकर कालगुरु के पास जाती है।
क्या करना है अब? इस नागिन ने तो नाक में दम कर रखा है। जल्दी ही इसे ठिकाने लगाना होगा, वरना ये राज को मुझसे छीन लेगी।
ये नागिन बहुत शातिर है, मुझे इसके लिए कुछ और सोचना होगा।
आप सोचते रहिए, मुझे पता है मुझे क्या करना है। अब देखो मैं इस नागिन का क्या हाल करती हूँ।
इस बात का ध्यान रखना कि हमें इस नागिन को मारना नहीं है, सिर्फ़ इसे कमज़ोर करना है, ताकि वक्त आने पर यह नागिन हमें Nagmani तक पहुँचा दे।
हाँ ठीक है ठीक है, तुम्हें Nagmani चाहिए, लेकिन मुझे तो सिर्फ़ राज चाहिए और मैं उसे पाकर ही रहूँगी किसी भी हाल में।
इसके बाद मोरनी घर चली जाती है। अगले दिन शाम को पार्टी में सभी लोग आ जाते हैं। पार्टी में बहुत सारा म्यूज़िक होता है। बहुत सारे लोग डांस कर रहे होते हैं कि तभी काव्या और राज सीढ़ियों से नीचे उतरकर आते हैं। दोनों ही दिखने में बहुत सुंदर लग रहे होते हैं। पार्टी में सभी लोग उनकी तारीफ़ करने लगते हैं। रवीश और काम्या नीचे ही खड़े होते हैं। तभी रवीश काव्या को देखकर मन ही मन में कहता है,
खुश हो ले, आज तेरी खुशी का आखिरी दिन है। आज के बाद तू सिर्फ़ सपेरे की टोकरी में बंद रहेगी। देख ले, जितनी चकाचौंध तुझे देखनी है, देख ले।
इतना कहकर रवीश काव्या और राज का स्वागत करता है। उसके बाद राज काव्या के साथ कपल डांस कर रहा होता है। मन ही मन में, राज, तुम्हारा प्यार मेरे मकसद को कमज़ोर कर रहा है। ना चाहते हुए भी मैं तुम्हारी तरफ़ खींची जा रही हूँ। ये क्या हो रहा है मुझे? मैं यहाँ सिर्फ़ अपने माँ बाप की मौत का बदला लेने आई हूँ। खुद को मज़बूत बनाना होगा मुझे।
क्या सोच रही हो काव्या?
इतना कहते ही राज के ठीक पीछे से शेखर आ जाता है।
हाय राज, हाय काव्या, कैसे हो तुम दोनों? यार जब भी मिलते हो तुम दोनों डांस ही करते रहते हो। तुम भी डांस कर लो। मेरे पास कोई डांस पार्टनर नहीं है ना। क्या अपना डांस पार्टनर कुछ देर के लिए मुझे दोगे?
हाँ हाँ बिल्कुल। लेकिन काव्या से पूछ लो, क्या वो तुम्हारे साथ डांस करना चाहती है?
काव्या, क्या आप मेरे साथ डांस करेंगी? इसी बहाने मैं आपको और आप मुझे जान लेंगे।
राज काव्या को डांस करने का इशारा करता है। काव्या शेखर के साथ डांस करने के लिए तैयार हो जाती है।
राज अपने परिवार के लोगों से बात करने लगता है। इतने में शेखर और काव्या डांस कर रहे होते हैं, लेकिन काव्या अपनी नज़र इधर से उधर घुमाकर देख रही होती है।
क्या हुआ? किसे ढूंढ रही हो?
किसी को भी नहीं।
कहीं तुम उस नाग को तो नहीं ढूंढ रही जो तुमने कल रात को देखा था?
तुम्हें कैसे पता कि कल रात मैंने एक नाग को देखा था?
क्योंकि वो कोई और नहीं, मैं ही हूँ। मुझे नागगुरु ने भेजा है तुम्हारी मदद के लिए। उन्होंने मुझे बताया कि तुम दुश्मनों के बीच में घिरी हुई हो।
लेकिन मुझे किसी की भी ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी भी नहीं। दूसरी तरफ़ स्नेहा एक गिलास में कुछ मिला रही होती है।
लो, हो गया काम तमाम। इस जहर से तू मरेगी तो नहीं, लेकिन कुछ दिनों के लिए तेरी शक्तियाँ नष्ट हो जाएँगी।
इतना कहकर स्नेहा हाथ में दो गिलास लेकर काव्या की तरफ़ बढ़ती है और स्नेहा एक कोल्ड ड्रिंक का ग्लास काव्या को देती है और एक कोल्ड ड्रिंक का ग्लास अपने पास रखती है। काव्या कोल्ड ड्रिंक पीने वाली ही होती है कि तभी अचानक से ही लाइट चली जाती है। एकदम से लाइट जाने पर शेखर अपने फ़ोन का टॉर्च ऑन कर लेता है और राज के पास चला जाता है और तभी कोई काव्या के पीछे से आकर उसके मुँह को दबाकर उसे बाहर ले जाता है। उसी दौरान काव्या के हाथ से वो जहर वाला ग्लास छूटकर ज़मीन पर गिर जाता है।
लगता है काम करना शुरू कर दिया है जहर ने। अब आएगा मज़ा।
राज, ये लाइट कैसे चली गई? तूने बिजली का बिल नहीं भरा था क्या? नहीं भरा, क्योंकि वो मेरे मामा के घर से आती है। मामा के घर से? वो कैसे? जब बिजली जाती है, तब डैड कहते हैं कि काट दी बिजली साले ने।
दोनों ये सुनकर बहुत हँसते हैं। दूसरी तरफ़ कोई काव्या को उसके मुँह पर काला कपड़ा बांधकर ले जा रहे होते हैं। कौन हो तुम लोग? छोड़ दो मुझे।
कैसे छोड़ दें तुम्हें? तुम्हें तो हम बॉस के पास ले जाएँगे और वो हमें माला माल कर देंगे।
काव्या के मना करने पर वो लोग काव्या को अपनी कार में बिठाकर ले जाते हैं। मन में, चलो अच्छा है, ये मुझे लेकर जा रहे हैं। कम से कम ये तो पता लग जाएगा कि इस सब के पीछे कौन है। वैसे भी मैं इन सब पर हमला नहीं कर सकती, जब तक ये मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएँ। दूसरी तरफ़ घर में
चल मज़ाक बहुत हो गया, लाइट का कुछ कर।
दोनों बाहर निकलकर साइड में लगे हुए लाइट बोर्ड तक पहुँच जाते हैं और देखते हैं कि वहाँ कोई बेहोश है और उसके हाथ में कोई स्विच है।
ये क्या, इसने ही निकाला है ये स्विच? लेकिन क्यों? शायद स्विच निकलने की वजह से इसे बिजली का झटका लग गया है, इसीलिए बेहोश है।
राज स्विच को लगा देता है और लाइट आ जाती है। स्नेहा देखती है कि वहाँ काव्या नहीं होती।
इतने में स्नेहा ऊपर देखती है काव्या के रूम में किसी को जाते हुए और फिर वहाँ सभी पार्टी एंजॉय करने लगते हैं और राज अपने आदमियों को बुलाकर उस आदमी को हॉस्पिटल भेज देता है।
चलो अच्छा है, कम से कम रूम में मरेगी तो कोई मुझ पर शक नहीं करेगा।
दूसरी तरफ़ शेखर मन ही मन में कि इसने ऐसा क्यों किया, कहीं काव्या किसी खतरे में तो नहीं। इतने में राज और शेखर घर में वापस आ जाते हैं और काव्या को वहाँ ना देखकर
स्नेहा, ये काव्या कहाँ चली गई? वो तो तुम्हारे साथ ही थी ना।
उसके कपड़ों पर कोल्ड ड्रिंक गिर गई थी, वो साफ़ करने गई है। तुम चलो मेरे साथ डांस करो, वो आ जाएगी।
राज स्नेहा के साथ डांस करने लगता है। शेखर काव्या को ना देखकर समझ जाता है कि काव्या किसी मुसीबत में है। वो तुरंत वहाँ से बाहर निकलकर नाग बन जाता है और काव्या को खोजने निकल पड़ता है। काफ़ी दूर जाकर उसको काव्या की आवाज़ सुनाई देती है और वो देख लेता है कि कुछ लोग काव्या को कार में ले जा रहे हैं। शेखर तभी एक पेड़ को कार के सामने गिरा देता है ताकि कार आगे ना जा सके और कार रुकते ही शेखर इंसानी रूप में सामने आ जाता है।
छोड़ दो इसे। क्या तुम जानते नहीं हो कि तुमने अपनी मौत को कैद किया है? अगर तुम अभी छोड़ दो तो हम चुपचाप चले जाएँगे।
तू डराएगा मुझे। चलो, इसे सबक सिखाते हैं दोस्तों।
सभी गुंडे कार से उतरकर शेखर को मारने लगते हैं। शेखर उनसे लड़ाई करता है कि तभी सभी गुंडे एक साथ शेखर को मारने लगते हैं। तभी काव्या कार से निकलकर उन्हें रोकने जाती है। एक गुंडा काव्या को धक्का दे देता है और ये देखकर शेखर को गुस्सा आ जाता है और वो अपने विशाल नाग रूप में आ जाता है। एक एक कर सभी गुंडों को मार देता है। उसके बाद दोनों घर वापस आ जाते हैं। शेखर गेट के अंदर आता है और काव्या अपने रूम से बाहर आती है।
कहाँ थी तुम? इतना टाइम लगा दिया कपड़े साफ़ करने में।
काव्या को ठीक देखकर स्नेहा और रवीश दोनों गुस्से में आ जाते हैं।
ये कैसे बच गई? या इसने वो जहर पिया ही नहीं?
ये ज़िंदा कैसे है? वो सब गुंडे बेकार निकले। किसी काम के नहीं थे वो लोग।
इतने में रवीश अपना फ़ोन निकालकर एक गुंडे को फ़ोन करता है।
तुम लोगों से एक काम नहीं हुआ? किस बात के पैसे लिए तुमने?
बॉस, हमने उसको पकड़ लिया था। पता नहीं कहाँ से विशाल सांप आ गया और सभी को मार दिया और फिर इंसानी रूप लेकर लड़की को साथ ले गया।
मन ही मन में।
इसका मतलब एक नाग और है, जो इस काव्या की हेल्प कर रहा है। मुझे इसका पता लगाना ही होगा।
अगले दिन सुबह सुबह ही रवीश और स्नेहा काल गुरु के पास जाते हैं।
गुरुजी, कल मैंने उसे वो जहर भी दिया, लेकिन वो कैसे बच गई?
कोई है जो उसकी रक्षा कर रहा है।
कल मेरा भी आदमी बता रहा था कि उसने काव्या के साथ किसी नाग को देखा था।
पहले ही इस नागिन ने कम परेशान किया हुआ था क्या, जो अब ये नाग भी पीछे पीछे आ गया?
तुम लोग चिंता मत करो, अंत निकट ही है। पहले हम इस नाग को मारेंगे, फिर नागिन की सब शक्तियाँ नष्ट कर देंगे, फिर वो हमें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकती है।
लेकिन ये सब होगा कैसे?
काल गुरु अपनी पोटली से राख निकालते हैं।
ये क्या है?
यही है वो चीज़ जिसके आगे नाग और नागिन कमज़ोर हो जाते हैं। पहले हमें इस राख से एक चक्र बनाना होगा। इसमें हम उस नागिन को कैद करेंगे और उसके बाद उस नाग को बुलाएँगे और वो नागिन को बचाने ज़रूर आएगा और मारा जाएगा। <laughs>
लेकिन नाग के मरने के बाद काव्या की शक्ति कैसे नष्ट करेंगे?
इस राख को नागिन पर डालते ही वो अपनी कैंचुली छोड़ देगी। तब तुम उसकी कैंचुली को उठा लेना। जब तक उसकी कैंचुली तुम्हारे पास रहेगी, वो नागिन नहीं बन पाएगी।
वाह, काल गुरु धन्य है, एक साथ दो काम।
इस काम को तुम दोनों को अंजाम देना होगा। मुझे ऊपर सिद्धि के लिए तप करना है।
अब आप सब हम पर छोड़ दो। उस नाग और नागिन की कहानी हम कल ही खत्म कर देंगे।
मोरनी राज का रूप लेकर घूमने के बहाने काव्या को लेकर खंडर के अंदर जाती है।
तुम्हारे लिए सरप्राइज़ है, वेट करो।
इतने में ही मोरनी काव्या को बातों ही बातों में उस जगह पर ले जाती है, जहाँ राख से ज़मीन पर चक्र बना हुआ होता है और जैसे ही काव्या आगे बढ़ने लगती है, उसे जोरदार करंट लग जाता है। राज, ये सब क्या है? इतने में मोरनी अपने असली रूप में आ जाती है।
ये सब तुम्हारी मौत की तैयारी है।
<laughs> इतने में मोरनी राख को काव्या पर फेंकती है और काव्या दर्द से चिल्लाने लगती है और ये आवाज़ शेखर सुन लेता है और वो भी उसी जगह पर पहुँच जाता है। शेखर नाग रूप में काव्या को बचाने के लिए वहाँ पहुँच जाता है, लेकिन इससे पहले शेखर कुछ कर पाता, मोरनी उस राख को बार बार फेंकने लगती है और देखते ही देखते शेखर मरने लगता है और उसको कमज़ोर होते देखकर मोरनी अपने असली रूप में शेखर पर वार करने लगती है। काव्या उस चक्र में बंद रहती है, इसलिए वो शेखर को बचा नहीं पाती और देखते ही देखते मोरनी शेखर को मार देती है।
शेखर को मारने के बाद मोरनी काव्या को मारने की कोशिश करती है, लेकिन काव्या भी बदले में लड़ाई करती है। काव्या अपने असली रूप में आकर मोरनी को डसने की कोशिश करती है, लेकिन मोरनी भी अपने असली रूप में आ जाती है और काव्या को चोंच में दबा लेती है। ये लड़ाई बहुत देर चलने के बाद काव्या घायल हो जाती है और लड़की बन जाती है। मोरनी भी लड़की बन जाती है। मोरनी काव्या को मारने के लिए आगे बढ़ती है और चाकू से काव्या को मारने के लिए जैसे ही हाथ उठाती है, तभी एक तेज तूफ़ान आता है। मोरनी का हाथ पकड़े हुए एक लंबे बालों वाली कोई लड़की है, जिससे मोरनी खुद के हाथ को छुड़ाने की कोशिश कर रही है। अरे तुम यहाँ? मोरनी दर्द से चिल्लाने लगती है और जब उसने साइड मुड़कर उस नई लड़की की ओर देखा तो वो डर गई और हाथ छुड़ाकर गायब हो गई। एक पतली लंबी लड़की जिसने सलवार और कोटी पहने हुई है, बाल खुले हुए, कानों में बड़े झुमके, माथे पर एक टीका, हाथों में प्लेन ब्रेसलेट और पैरों में जूती है, जो दिखने में बहुत सुंदर है। उसकी आँखें नशीली हैं। ने आकर काव्या की मदद की है। अरे कोमल, तुम यहाँ कैसे? तुमको याद नहीं है क्या?
काव्या, तुम जा रही हो। मेरी शिव से प्रार्थना है कि तुम मकसद में कामयाब होकर लौटो।
जी गुरुदेव।
तुम वहाँ क्या कर रही हो, मैं सब यहाँ बैठकर देखता रहूँगा। और अगर तुम कभी भी अकेले पड़ी तो मैं तुम्हारी मदद के लिए शेखर और कोमल को भेज दूँगा।
जी गुरुदेव, आज्ञा दीजिए। हाँ कोमल, मुझे सब याद आ गया। तुम बहुत सही समय पर आई हो। मैं अब तुम्हारे साथ ही रहूँगी, लेकिन हमें बहुत संभल कर चलना होगा। चलो अब चलते हैं। कोमल और काव्या दोनों घर चले जाते हैं। दोनों ही साधारण लड़की के जैसे कपड़े पहन लेते हैं। काम्या से, नमस्ते आंटी जी। नमस्ते, माफ़ करना बेटा, लेकिन मैंने पहचाना नहीं। कोमल बोलने की कोशिश करती है, लेकिन काव्या बीच में रोकते हुए, माँ जी, ये मेरे दोस्त है कोमल। मैंने पहले तो कभी नहीं सुना इसके बारे में। माँ जी, वो ध्यान नहीं रहा होगा। काव्या तो अपनी फ्रेंड के लिए किचन में जाकर कुछ बना लाओ। काव्या किचन में चली जाती है और कोमल सोफा पर ही बैठ जाती है। तभी रवीश ऊपर से उतर कर आता है। रवीश और कोमल एक दूसरे को देखते हैं और मन में,
ये कौन आ गई? इतनी स्वीट, हॉट और कितनी प्यारी लग रही है। इसके बाल और आँखें बहुत खूबसूरत हैं।
रवीश ये सब सोच ही रहा होता है, तभी वहाँ स्नेहा आ जाती है और वो रवीश को कोमल को घूरते हुए देख लेती है। रवीश से
क्या हुआ कि आप भी पागल हुए जा रहे हो?
अरे आ गई तुम, काम हुआ?
स्नेहा किचन की ओर इशारा करती है।
कालगुरु ने तो बोला था कि ये खत्म हो जाएगी।
लेकिन ऐसा नहीं हो पाया।
तभी काम्या आ जाती है। स्नेहा, आ गई तुम? कहाँ चली गई थी?
वो कुछ नहीं आंटी, बस थोड़ी सी शॉपिंग करनी थी।
ठीक है, अब बैठो, काव्या नाश्ता लाती ही होगी। तभी काव्या सभी के लिए टेबल पर नाश्ता लगा देती है। राज नहीं आया अभी, जाओ काव्या उसको भी बुला लाओ।
बुलाने की ज़रूरत नहीं है माँ, मैं खुद ही आ गया।
सभी हंसने लगते हैं। राज की नज़र कोमल पर पड़ती है, काव्या को इशारा करते हुए।
ये कौन है?
राज, इससे मिलो, ये है मेरी दोस्त कोमल।
मैं इनसे कॉलेज के दिनों में तो नहीं मिला था।
नहीं, ये मेरी कॉलेज की नहीं, स्कूल की फ्रेंड है।
ओह नाइस। क्या नाम बताया?
कोमल, मन में।
वैसे तो अपने नाम की तरह ही हॉट और कोमल है।
कोमल से।
हाय कोमल।
अब सभी नाश्ता कर लेते हैं। राज और रवीश ऑफ़िस चले जाते हैं और काव्या कोमल को उसका रूम दिखा देती है। स्नेहा को कॉल करके।
स्नेहा कालगुरु के पास जाओ और काव्या के बारे में और इस नई कोमल के बारे में जानकर आओ कि ये कौन है और कहाँ से आई है।
ठीक है, मैं अभी मौका देखकर निकलूँगी।
स्नेहा काम्या के पास आती है और बाहर जाने का बताती है। स्नेहा गाड़ी उठाकर बाहर चली जाती है, लेकिन कालगुरु के यहाँ पहुँचने से पहले ही स्नेहा की गाड़ी के ब्रेक फेल हो जाते हैं और गाड़ी पेड़ से टकराकर खाई में जाने ही वाली होती है, लेकिन एक पत्थर की वजह से रुक जाती है। तभी कार से कोमल निकलकर बाहर आती है और कैसा लगा मिस स्नेहा?
तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो तुमने किया है ये सब?
गाड़ी तुम्हारे हाथ में है तो मैं कैसे कर सकती हूँ? गाड़ी खाई और ज़मीन के बीच में झूल रही है।
प्लीज़ बचाओ!
फ़ोन निकालकर फ़ोन करती है। फिर कोमल एक रस्सी की मदद से स्नेहा को बचा लेती है।
Thanks.
कहाँ जाना है तुम्हें? तुम मेरे साथ चल सकती हो। स्नेहा कुछ बता पाती, लेकिन उससे पहले ही रवीश पहुँच जाता है।
क्या हुआ स्नेहा? तुम ठीक तो हो ना?
हाँ मैं ठीक हूँ। कोमल ने मेरी बहुत मदद की।
रवीश कोमल की ओर देखता है और बस देखता ही रह जाता है।
तुमने सही समय पर पहुंचकर बहुत अच्छा किया। मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुम्हें थैंक्स कैसे बोलूँ।
बहुत हो गई बातें, चलो अब कहीं घूमने चलते हैं।
तीनों एक रेस्टोरेंट में पहुँच जाते हैं और फिर मॉल जाकर शॉपिंग करते हैं। रवीश की निगाह सिर्फ़ कोमल पर ही है। मन में।
मैं कितनी बड़ी गलती कर रहा था स्नेहा को कालगुरु के पास भेजकर। कोमल कितनी अच्छी लड़की है और दिखने में भी कितनी अच्छी है।
तीनों एक साथ घर आ जाते हैं और काम्या तीनों को एक साथ देखकर, क्या बात है, तीनों एक साथ कैसे?
कुछ बात नहीं है, बस साथ साथ शॉपिंग की थी तो साथ ही घर आ गए।
काम्या थोड़ा मन में चिढ़ जाती है। काव्या बेटा, चाय बना दो।
काव्या तुम रहने दो, आज चाय मैं बना देता हूँ। और कोमल, चाय में शुगर कितनी लेती हैं आप?
कोमल बता देती है, लेकिन काव्या, काम्या और स्नेहा आश्चर्य में पड़ जाते हैं कि ये क्या हो रहा है। तभी राज भी घर आ जाता है और कोमल से बातें करने लगता है।
सबकी गर्मा गर्म चाय आ रही है।
रवीश कोमल को अपने हाथों से चाय देता है। मन में,
क्या बात है डैड, कोमल के पीछे ही पड़े हुए हैं आजकल।
राज, तुम ऑफ़िस से जल्दी आ गए?
हाँ माँ, आज कुछ काम नहीं था और मैं आपको बताना भूल गया कि आज हमारे गुरुजी आने वाले हैं और वो कुछ दिन यहीं रुकेंगे।
ये तो बहुत अच्छी खबर है।
तो राज, तुम गुरुजी को कब लेने जा रहे हो? बस डैड अभी निकल रहा हूँ।
राज गुरुजी को लेने निकल जाता है और घर की तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं। पूरा घर सजा दो, सुंदर कर दो। स्नेहा और काव्या पूरे घर को सजा देते हैं और पूजा घर की भी अच्छे से सफ़ाई की जाती है और बहुत स्वादिष्ट भोजन तैयार किए गए हैं।
माँ, सारी तैयारियाँ हो चुकी हैं, बस गुरुजी आते ही होंगे।
तभी गेट पर गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ आती है।
लगता है राज गुरुजी को ले आए हैं, मैं उनके स्वागत की तैयारी करती हूँ।
काम्या, रवीश और काव्या सभी गुरुजी को अंदर लाते हैं, लेकिन जैसे ही स्नेहा की नज़र गुरुजी पर पड़ती है, स्नेहा आश्चर्य में बहुत तेज बोल पड़ती है।
आप यहाँ भी?
स्नेहा के तेज बोलने पर सभी स्नेहा की ओर देखने लगते हैं। क्या तुम गुरुजी को पहले से जानती हो?
क्या तुमने गुरुजी को पहले कहीं देखा है?
हमें कौन नहीं जानता, हम तो अंतर्यामी हैं। देखा होगा बेटी ने कहीं।
इतने में स्नेहा भी समझ जाती है।
हाँ हाँ गुरुजी सही कह रहे हैं। देवता तुल्य इंसान को आँखों से देखना कहाँ ज़रूरी है? शायद मन की आँखों से देखा होगा।
कोमल और काव्या भी गुरुजी के चरण स्पर्श करने आते हैं, लेकिन जैसे ही कोमल और काव्या गुरुजी का चेहरा देखते हैं तो उन्हें एक लंबे, बिखरे बालों, काले कपड़े, गले में बहुत सारी मालाएँ पहने एक तांत्रिक नज़र आता है। ये राज इस तांत्रिक को क्यों लाए हैं? ये तांत्रिक यहाँ कुछ तो गड़बड़ है।
आइए गुरुजी, अंदर आइए।
गुरुजी अंदर आ जाते हैं। उनका अच्छे से स्वागत किया जाता है और बहुत प्रेम से उन्हें भोजन कराया जाता है।
गुरुजी, आप अब कुछ समय आराम कर लीजिए।
राज गुरुजी को उनके कमरे तक छोड़ आता है। काम्या रवीश को कोमल से बात करते हुए देख लेती है। कोमल, तुम अपने रूम में जाओ। क्यों तुम इतना पागल हुए जा रहे हो?
मैंने क्या कर दिया?
तुम कोमल के पीछे इतना क्यों पड़े हो?
तुमको कोई गलतफहमी हुई है। वो घर पर मेहमान बनकर आई है बस इसीलिए। उसका इतना ख्याल रखना हमारी ज़िम्मेदारी है।
तभी स्नेहा आती है।
अंकल, आप सोई नहीं अभी?
सब सोने चले जाते हैं। अगली सुबह काव्या टेबल साफ़ करके सभी के लिए नाश्ता लगाती है। पहली थाली गुरुजी को दी जाती है। बुरा सा मुँह बनाते हुए।
किसने बनाया है ये?
क्या हुआ गुरुजी?
इतना नमक है इसमें। गलती से हो गया होगा। मैं अभी कुछ और बनवा देता हूँ गुरुजी। ये जानबूझकर किया गया है और इसकी सजा उसे ज़रूर मिलेगी। काव्या, क्यों किया तुमने ये?
राज, मैंने कुछ नहीं किया। मैंने तो नॉर्मल ही डाला था। ये कैसे तेज हुआ पता नहीं।
एक काम ढंग से नहीं होता तुम पर।
रुको राज, तुम सुबह सुबह अपना मूड मत खराब करो। मैं जल्दी से कुछ और बना लाती हूँ।
चलो मैं भी तुम्हारी हेल्प करता हूँ।
किचन में जाकर स्नेहा नाश्ता बनाने लगती है।
क्या बात है स्नेहा मैडम, आज तो सुबह सुबह ही मनोरंजन करा दिया।
और वो भी बहुत सफ़ाई से।
लेकिन किया कैसे तुमने ये?
ये काव्या और राज कुछ ज़्यादा ही गुरुजी की सेवा में लगे हैं। इनका कुछ तो करना ही होगा।
काव्या बेटा, जल्दी से नाश्ता बना दो। राज ऑफ़िस के लिए लेट हो रहा है।
जी माँ जी, बस कर रही हूँ।
काव्या मेरी ब्लू शर्ट नहीं मिल रही है।
अभी आ रही हूँ।
ये सही मौका है, काव्या किचन में नहीं है।
स्नेहा किचन में जाती है और खाने में नमक डालकर वापस आ जाती है।
अरे वाह स्नेहा, क्या दिमाग लगाया है।
जैसे ही रवीश पीछे मुड़ता है, वो कोमल को खड़े हुए देख लेता है।
तुम यहाँ क्या कर रही हो?
कोमल बिना कुछ बोले ही वापस चली जाती है।
अगर कोमल ने सुन लिया होगा तो क्या होगा?
तुम ज़्यादा परेशान मत होया करो। सुन भी लिया होगा तो कुछ नहीं होगा। बोल देंगे कि झूठ बोल रही है। और वैसे भी कामया तो उससे कितना चिढ़ चुकी है। उसकी बात कोई नहीं मानेगा।
रवीश और स्नेहा नाश्ता लेकर बाहर जाते हैं और राज और रवीश नाश्ता करके ऑफ़िस जाने लगते हैं।
राज और रवीश, तुम दोनों ने मुझे इतना मान सम्मान दिया है तो मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे घर के सभी कष्ट मैं दूर करके जाऊँ। ये तो बहुत अच्छी बात है गुरुजी, हम सदैव आपके आभारी रहेंगे। गुरुजी, वैसे भी सदा से आपका ही आशीर्वाद हमारे ऊपर रहा है तो हमें कोई कष्ट नहीं है। मैं कुछ देख पा रहा हूँ। क्या देख पा रहे हो गुरुजी? मैं तुम सबको भी दिखा दूँगा, लेकिन उसके लिए हमें क्या करना होगा? चार पांच दिनों तक पूजा करानी होगी। ठीक है गुरुजी, हम ऑफ़िस से जल्दी आ जाएँगे।
राज और रवीश ऑफ़िस चले जाते हैं। काम्या पौधों को पानी दे रही होती है।
आंटी जी, मैं कुछ मदद करूँ?
नहीं बेटा,
आंटी, आप कुछ परेशान लग रहे हो।
नहीं बस आज गुरुजी का अनादर हो गया, उसी से दुखी हूँ।
आंटी, बुरा मत मानना, काव्या तो है ही ऐसी, और साथ में उस आधे कपड़े पहनने वाली कोमल गोर ले आई है।
तभी स्नेहा के फ़ोन पर राज का फ़ोन बजता है।
मेरा एक फ्रेंड विनीत आ रहा है, क्या तुम उसे घर पर लेकर आ सकती हो?
हाँ बिल्कुल।
विनीत को लेने स्नेहा चली जाती है। दूसरी तरफ़, काव्या, तुम परेशान क्यों हो रही हो? तुम तो जानती हो ना कि मैं ऐसा नहीं कर सकती, लेकिन आज राज और रोने लगती है। जल्द ही सब ठीक हो जाएगा, मुझ पर विश्वास रखो। शाम को सभी आ जाते हैं और पूजा शुरू होती है। गुरुजी पूजा कर रहे हैं और आँख बंद करके बता रहे हैं।
काम्या, तुम्हारे बच्चों पर कोई खतरा मंडरा रहा है।
विनीत ऊपर देखता है।
मुझे तो आपके ऊपर खतरा नहीं दिख रहा आंटी जी। आपके ऊपर तो मुझे एक प्यारी सी, हॉट सी लड़की दिखाई दे रही है।
सभी हँसते हैं। कोमल मुस्कुरा जाती है।
कौन है ये दुष्ट बालक जो हमारी बातों का मखौल बना रहा है?
माफ कीजिए गुरुजी, ये राज का दोस्त है, अभी पढ़ाई करके शहर से आया है, थोड़ा नटखट है।
काम्या, तुम्हारे घर में मुझे शक्तियों का वास दिख रहा है, जो तुम्हारे लिए अनर्थ भी हो सकता है।
कोई उपाय बताइए गुरुजी।
कल जब पूजा पर बैठूँगा तब बताऊँगा।
पूजा खत्म हो जाती है और सभी डिनर करते हैं।
मेरा आज कोई मूवी देखने का मन है।
अरे तुम्हारा ही तो घर है, जो मर्ज़ी चलाओ।
कोमल टीवी ऑन करके चैनल चेंज करने लगती है। गुरुजी कोमल से उसके बारे में जानने लगते हैं।
छोड़िए गुरुजी, कोमल हमारी मेहमान है और उसको कोई मूवी देखनी है तो हम उसे डिस्टर्ब नहीं करेंगे।
कोमल मूवी देखने लगती है, तभी
मुझे ये पसंद नहीं आ रही, मैं अपनी पेन ड्राइव लेकर आती हूँ।
कोमल पेन ड्राइव लेने चली जाती है।
हाँ ले आओ पेन ड्राइव, आपकी पसंद की कोई आपके जैसी मूवी देखने को मिलेगी।
तब तक सभी विनीत से हँसी मजाक करते हैं, लेकिन काव्या चुप रहती है।
काव्या, तुम कुछ बोल नहीं रही हो।
काव्या चुप रहती है।
अच्छा तुम ही बताओ, क्या सुबह तुम्हारी गलती नहीं थी?
इससे पहले कि काव्या कुछ जवाब दे पाती, कोमल पेन ड्राइव लेकर आ गई।
चलो चलाओ कोमल तुम मूवी, हम भी तो देखें तुम्हारी पसंद।
हाँ बस अभी चलाती हूँ।
सभी बहुत आराम से बैठ गए और कोमल की पसंद की मूवी देखने के लिए उत्सुक हैं।
पता नहीं क्या हुआ इस पेन ड्राइव को भी, चल क्यों नहीं रही है?
मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूँ?
हाँ बिल्कुल,
वैसे मैं कोई इंजीनियर नहीं हूँ, लेकिन कोशिश कर लेता हूँ।
इसमें इंजीनियर की ज़रूरत नहीं है।
विनीत पेन ड्राइव चेक करता है और वो चल जाती है। कोमल पेन ड्राइव में फ़ाइल ढूंढकर चला देती है।
बंद करो, ये क्या चलाया है तुमने?
इतना कुछ मैं सोच भी नहीं सकती थी। स्नेहा जाकर टीवी बंद कराती है।
डैड आप भी। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि डैड भी काव्या को परेशान करने के लिए स्नेहा का साथ देंगे।
क्यों किया तुमने ऐसा? काव्या रोकर कमरे में चली जाती है।
आप सभी मेरी बात तो सुनो।
मुझे कुछ नहीं सुनना। राज और रवीश ऑफ़िस चले जाते हैं।
तुम मेरे लिए यहाँ घर के बाहर बगीचे में गद्दी लगवा दो, तब तक मैं यहाँ सिद्धि करता रहूँगा।
काम्या गुरुजी के लिए सारा इंतज़ाम बाहर ही करा देती है। राज अपने दोस्त विनीत को कॉल करता है।
विनीत, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। हाँ बोलो भाई। तुम तो जानते ही हो कि कल सबके सामने मैंने काव्या को बिना गलती के डांट दिया था। मैं उसे मनाना चाहता हूँ। तो क्या प्लान किया है तुमने?
राज विनीत को सारी प्लानिंग बता देता है।
हाँ सही है, हम ऐसा ही करेंगे और इसमें कोमल भी हमारी मदद करेगी।
स्नेहा और रवीश सॉरी कार्ड बनाते हैं और काम्या को सॉरी बोलते हैं।
सॉरी।
मुझसे माफ़ी मांगने से क्या होगा? काव्या का क्या, जिसे तुम्हारे कारण इतना दुख पहुँचा है?
पहले आप तो माफ़ कर दो आंटी जी, हम काव्या से भी बात कर लेंगे।
काम्या दोनों को भेज देती है।
मैं काव्या से माफ़ी नहीं मांगूँगी।
दिल से थोड़ी ही मांगनी है, सिर्फ़ ड्रामा करना है।
स्नेहा रवीश की बात मानकर काव्या के पास चली जाती है।
मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। हाँ बोलो। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे माफ़ कर दो।
काव्या के कुछ बोलने से पहले ही कोमल आ जाती है।
काव्या, तैयार हो जाओ, हमें बाहर घूमने चलना है। नहीं, मेरा मन नहीं है, लेकिन तुम्हें चलना ही होगा, उससे तुम्हारा मन ठीक हो जाएगा। ठीक है, मैं तैयार होकर आती हूँ। ठीक है, मैं गाड़ी के पास तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ।
कोमल नीचे आकर खड़ी हो जाती है और काव्या भी पिंक कलर की साड़ी पहने बाल खुले हुए अच्छे से तैयार होकर आ जाती है।
वाओ, ब्यूटीफुल, तुम बहुत अच्छी लग रही हो।
काव्या मुस्कुरा देती है।
चलो अब चलें, वैसे हम कहाँ जा रहे हैं? तुम खुद चलकर ही देख लेना। ठीक है।
कोमल गाड़ी चलाती है और काव्या साइड में बैठ जाती है।
ये स्नेहा क्यों आई थी तुम्हारे पास? बस ज़्यादा कुछ नहीं, वही ड्रामा कि मुझे माफ़ कर दो। अच्छा,
क्या हो जाएगा वैसे इस सबसे?
चलो छोड़ो, हम उनके बारे में ज़्यादा बात करके अपना मूड खराब नहीं करेंगे।
लेकिन तुम तो जानती हो, एक तो वो तांत्रिक भी घर में ही है और रवीश और स्नेहा भी घर में ही है।
हाँ, ये मिलकर कुछ तो गड़बड़ कर सकते हैं।
इसमें क्या राज है? हमें इसकी जड़ तक जाना होगा। कोमल और काव्या बात कर ही रहे होते हैं कि तभी काव्या की नज़र आसमान में उड़ते एक गुब्बारे पर जाती है।
मुझे गुब्बारे बहुत पसंद है, देखो कितना प्यारा लग रहा है ना? हाँ, बहुत सुंदर।
कोमल देखो, और गुब्बारे आ गए और इन पर किसी ने काव्या भी लिखा है। कितनी खुशनसीब होगी वो लड़की जिसके लिए ये लिखा गया है।
दुखी क्यों हो रही हो? क्या तुमने अभी तक राज को माफ़ नहीं किया?
काव्या चुप रहती है और अब एक साथ लाल रंग के दिल की आकृति वाले बहुत सारे गुब्बारे जिन पर आई लव यू काव्या लिखा है, आकर गाड़ी के ही ऊपर उड़ने लगे। ये देखकर कोमल गाड़ी की स्पीड कम कर देती है।
बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। क्या तुम गाड़ी साइड में रोकोगी? हाँ ज़रूर, वैसे भी हम यहाँ घूमने आए हैं।
कोमल गाड़ी साइड में रोक देती है। काव्या गाड़ी से बाहर निकलकर एक गुब्बारे को पकड़ने की कोशिश करती है। तभी ऊपर से एक हेलीकॉप्टर जाता है और उसमें से गुलाब और कमल के सुंदर फूल काव्या के ऊपर गिरने लगते हैं। काव्या ऊपर देखते हुए गोल गोल घूमने लगती है और खुशी में झूम रही है। मैं कोई सपना देख रही हूँ क्या? कोमल दूर गाड़ी के पास खड़ी होकर मुस्कुराती है। कितना अच्छा लग रहा है आज काव्या को इतना खुश देखकर। तभी काव्या के पास एक पिंक कलर का बड़ा सा गुब्बारा आता है और काव्या उसको पकड़ने की कोशिश करती है, लेकिन गुब्बारा वापस पीछे की ओर जाने लगता है और काव्या भी उसके पीछे जाने लगती है। गुब्बारा तेजी से आगे बढ़ता है। काव्या भी हंसते हुए उसे पकड़ने की कोशिश करती है। जब काव्या गुब्बारे को पकड़ते हुए दौड़ती है तो काव्या का पैर फूलों के ढेर पर लगता है और उसका ध्यान सड़क की तरफ जाता है। वाओ, सो ब्यूटीफुल! वहाँ सुंदर सुंदर गुलदस्ते और गुलाब के फूलों से जमीन पर दिल बना हुआ है। एक काव्या से भी बड़ा टेडी बियर है जिसके हाथ में एक गुलाब का फूल और एक कार्ड है। दिल के बराबर में कलर और दीप की मदद से सॉरी लिखा है और साथ में गुब्बारों की सहायता से काव्या का नाम लिखा है और एक बड़ा सा चॉकलेट का डब्बा है। इतना सब देखकर काव्या सब भूल चुकी है और खुशी से सभी चीजों को देख रही है। यहाँ मेरा नाम लेकर सॉरी भी लिखा है, कहीं ये राज ने तो नहीं? हाँ, जरूर ये राज ने ही किया होगा और वो यहीं कहीं छिपे होंगे। काव्या दौड़कर जाती है और टेडी बियर को गले लगाती है और टेडी बियर के हाथ से कार्ड नीचे गिर जाता है जिसमें लिखा होता है, काव्या कार्ड पढ़ती है, मैं जानता हूँ कि तुम मुझसे बहुत गुस्सा हो, लेकिन मुझे प्यार भी करती हो। मुझे बिना जाने बिना सोचे समझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तुम्हारे साथ साथ मुझे भी इस बात का दुख है। मुझे माफ कर दो। तुम्हारा राज। कार्ड पढ़कर काव्या की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो वापस टेडी बियर को गले लगा लेती है, जहां उसे गुलाब का फूल मिलता है और राज आ जाता है।
काव्या, क्या तुमने मुझे माफ कर दिया?
काव्या अब राज के भी गले लग जाती है। कोमल और विनीत दूर खड़े होकर चेहरे पर मुस्कान लिए ये देख रहे होते हैं।
अब पार्टी शुरू की जाए।
हाँ, करते हैं।
राज और विनीत ने एक टेबल चेयर और खाने की व्यवस्था भी की हुई थी। सभी मिलकर खाना खाते हैं।
कोमल, वैसे तुम बहुत रोमांटिक हो यार।
हाँ, आइडिया अच्छा था और देखो काम भी कर गया।
अच्छा, तो इसलिए कोमल मुझे यहाँ लेकर आई। अब समझ में आया मुझे। सभी खुश हैं और हंसते हुए घर आ जाते हैं। गुरुजी पूजा का प्रबंध करते हैं और पूजा शुरू हो जाती है।
राज सभी पूजा में आ चुके हैं, लेकिन काव्या अभी तक नहीं आई है।
मैं बुलाकर लाता हूँ माँ।
लेकिन तभी काव्या आते हुए दिख जाती है। लो आ गई। गुरुजी ने शिवलिंग को बेल पत्रों से सजाया और हवन का आयोजन किया। लेकिन काव्या को एक बड़ा झटका लगा और वो रुक गई।
आओ काव्या, बैठो।
लेकिन काव्या आगे नहीं बढ़ पाती है। क्या हुआ काव्या? आगे आओ। लेकिन काव्या की आँखों में बेलपत्रों की तस्वीर घूम रही है और वो उसको अपने नागिन रूप में आने के लिए मजबूर कर रही है। कहानी जारी रहेगी। कैसा लगा आपको हमारा आज का एपिसोड? हमें लाइक और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएँ। आगे के एपिसोड देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Anim Stories. और हाँ, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाले सारे एपिसोड्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। New episodes only Anim Stories पर।
सही है, अब ज़रूर कोई राज खुलेगा। क्या हुआ काव्या? आगे आओ।
हवन की आग के कारण घर में धुआँ हो गया है। मैं खिड़की खोल देता हूँ।
विनीत उठकर जैसे ही खिड़की खोलता है, एक तेज आंधी आ रही होती है और घर में बहुत तेज हवा आती है। विनीत वापस दौड़ कर जाता है और खिड़की बंद कर देता है। जब हवा कुछ शांत होती है तो काव्या पूजा पर बैठी होती है और बेलपत्र भी हवा के साथ उड़ गए हैं।
अच्छा तो असली रूप सामने आने ही लगा।
क्या हुआ गुरुदेव?
गुरुजी, आप तो जानते ही हो कि काव्या ने कुछ नहीं किया। गुरुजी काव्या को नागिन मानव रूप में देख पा रहे हैं, जबकि पूरा परिवार काव्या को एक सामान्य स्त्री के रूप में ही देख रहा है।
मैं कुछ समझा नहीं गुरुजी।
अरे कुछ नहीं कुछ नहीं, छोड़ो। मैं तो ये कह रहा था कि काव्या बहुत अच्छी है। <laughs>
इस बात में कोई शक भी नहीं है। हमारी भाभी हैं ही बहुत अच्छी और उनकी दोस्त कोमल के बारे में तो शब्द ही कम रह जाती हैं।
कंट्रोल यार, कंट्रोल। सबके सामने ही शुरू हो गया तू तो।
सभी हंसने लगते हैं विनीत को बीच में रोकते हुए।
बहुत दुष्ट हो तुम विनीत, हमेशा सारे काम बिगाड़ते हो।
वो गुरुजी, मैं तो बस
अब चुप होकर बैठो, अब मुझे शांति से पूजा करने दो। रवीश और काम्या, तुम्हारे घर में मुझे किसी नाग या नागिन का साया दिख रहा है।
आप ये कैसी बातें कर रहे हो?
नहीं गुरुजी, हमारे घर में तो ऐसा कुछ नहीं है।
तुम्हें विश्वास करना ही होगा।
असंभव है।
गुरुजी के ज़्यादा कहने पर सभी ने मान लिया।
गुरुजी, आप और अधिक चिन्ह बताइए कि घर में नागिन का साया है।
मैं आज से तीन दिन बाद उस नागिन को पकड़कर तुम्हें दिखा दूँगा।
आज की पूजा खत्म होती है। पूजा के बाद कोमल काव्या के कमरे में आती है। ये पक्का तांत्रिक ही है। इसका कुछ तो करना ही होगा। लेकिन राज तो समझता है कि ये उसका गुरु है। हमारे पास तीन दिन ही बचे हैं। अगर तीसरे दिन उस तांत्रिक ने कुछ किया तो क्या होगा? तुम अभी घबराओ मत, जल्द ही इसका कोई उपाय ढूंढते हैं। अभी तुम सो जाओ, सुबह बात करते हैं। सभी सो जाते हैं और अगली सुबह रवीश गेट खोलता है और स्नेहा की मम्मी कामिनी और पापा सुधीर आ जाते हैं।
बहुत बढ़िया, तुमने यहाँ आकर सही किया।
ऑफ़िस के काम से यहाँ पास में ही आना हुआ था तो सोचा कि स्नेहा और तुम सबसे ही मिलते चलें।
आपका घर है, आप आते रहा करो। भाभी जी, स्नेहा कहीं नहीं दिख रही है। यही होगी, अभी बुलाती हूँ। स्नेहा, यहाँ आओ बेटा, देखो कौन आया है। स्नेहा आती है, लेकिन वो किसी को पहचान नहीं पाती और चुप रहती है।
क्या हुआ स्नेहा? तुम दूर क्यों हो? हाँ चुप क्यों हो?
क्या हुआ बच्चे, बोलो। स्नेहा रवीश की ओर देखती है तो रवीश समझ जाता है कि स्नेहा इन लोगों को पहचान नहीं पा रही है।
बेटा स्नेहा, तुम मम्मी पापा से किसी बात को लेकर गुस्सा हो क्या? तुम इनसे दूर क्यों खड़ी हो? कुछ बोलो बेटा।
स्नेहा समझ जाती है और मम्मी पापा के पास जाती है।
पापा, आप अचानक से आए तो मैं इसलिए खुशी में कुछ बोल नहीं पा रही थी।
कोई बात नहीं बेटा, हम भी तुम्हें देखकर बहुत खुश हैं।
अच्छा मम्मी, मैं आपके लिए कुछ बनाकर लाती हूँ।
बेटा, घर तो तुमने कभी कुछ बनाया नहीं, यहाँ खाना बनाने लगी।
स्नेहा बहुत घबराने लगी कि कहीं उसके नकली स्नेहा होने का राज खुल ना जाए।
हमने स्नेहा को सब सिखा दिया। स्नेहा, तुम अब किचन में जाओ।
तभी काव्या और कोमल नीचे उतरकर आते हैं और सुधीर और कामिनी से बातें करते हैं।
वैसे बहू बहुत सुंदर लाई हो।
हाँ, और अच्छी भी बहुत है। रवीश किचन में जाता है।
क्या हुआ स्नेहा? क्यों इतना घबरा रही हो? देखो तुम्हें पसीने भी कितने आ रहे हैं।
मैं यहाँ नकली स्नेहा बन सकती हूँ, लेकिन उसके मम्मी पापा तो पहचान लेंगे ना।
हाँ, कुछ सोचते हैं।
तभी रवीश सोच में पड़ जाता है। रवीश स्नेहा को स्टेशन लेने जा रहा होता है। तभी रास्ते में गाड़ी के सामने मोरनी मानव रूप में खड़ी हो जाती है।
तुम मेरी गाड़ी के सामने मरना क्यों चाहती हो?
मुझे काल गुरु ने काव्या की शक्तियाँ नष्ट करने भेजा है। मैं तुम्हारे घर में रहूँगी।
लेकिन ये कैसे संभव है?
मोरनी स्नेहा के रूप में आ जाती है और फिर वापस मोरनी रूप में आ जाती है।
मैं स्नेहा बनकर तुम्हारे घर में रहूँगी।
अच्छा आइडिया है, हम स्नेहा को मेरे गेस्ट हाउस में कैद कर देंगे।
रवीश स्नेहा को गाड़ी में ले आता है और उसकी आँखों पर काली पट्टी बांधकर उसे गेस्ट हाउस में कैद कर दिया जाता है। स्नेहा बाहर आकर अपने मम्मी पापा के साथ बात करने लगती है।
स्नेहा इतनी क्यों बदल गई है? अजीब सा व्यवहार कर रही है।
तभी काव्या और स्नेहा का सामना होता है। बहुत जल्दी तेरा सच सबके सामने आ ही जाएगा। स्नेहा मोरनी उठकर छत पर जाती है। वहाँ कोमल पहले से ही बैठी है। स्नेहा के मम्मी पापा को भी धोखा दे ही दिया।
क्यों? तुम बिना धोखे के यहाँ रह रहे हो?
कोमल गुस्से में आकर स्नेहा को मारने लगती है और जीभ बाहर निकालकर आग फेंकती है। स्नेहा भी अपने मोरनी रूप में आ जाती है और पलटकर वार करती है। कोमल नागिन बनने लगती है, लेकिन तभी विनीत की आवाज़ आती है और दोनों वापस मानव रूप में आ जाते हैं।
अरे तुम दोनों कहाँ छिपे हो? जल्दी चलो, घूमने चलते हैं।
नहीं, मेरा मन नहीं है।
लेकिन कहाँ जा रहे हैं?
ये तो मैं भी नहीं जानता, राज का ही सरप्राइज़ है।
राज, विनीत, कोमल और काव्या चल देते हैं और राज के कहने पर स्नेहा भी तैयार हो जाती है। घूमने वाली जगह पर पहुंचकर राज गाड़ी रोक देता है। तभी स्नेहा चौंक कर,
यहाँ क्यों लाए हो?
भाई क्यों? तुम्हें ये जगह पसंद नहीं है क्या?
नहीं, सब ठीक है।
ये हमारा गेस्ट हाउस है, हम यहाँ कभी कभी आते हैं।
अब बाहर से ही तारीफ़ करोगे या अंदर भी लेकर चलोगे? मुझे बहुत भूख लगी है।
सॉरी भाई, भूल गया था मैं कि विनीत एकदम भुक्कड़ है और गेस्ट हाउस में भी खाने का प्रबंध देख रहा है।
सभी हंसने लगते हैं। सभी गेस्ट हाउस में जाते हैं। वहाँ बाहर बहुत धूल दिखाई दे रही है।
यहाँ बहुत धूल और गंदगी है। तो चिंता की क्या बात है, इसको साफ़ कर देते हैं।
मैं तो खाने का सोच रहा था, लेकिन अब सफ़ाई करनी पड़ेगी। हम्म।
नहीं नहीं, मुझे धूल से इन्फेक्शन है।
यहाँ कोई आता जाता नहीं है, इस वजह से इतना गंदा है, लेकिन हम इसे जल्दी ही साफ़ कर सकते हैं।
कहीं ये सफ़ाई करने लगे तो कुछ गड़बड़ ना हो जाए। हे भगवान, बचा लो।
तभी कोमल पीछे से स्नेहा को बुलाती है। कहाँ खोई हो मैडम?
वो आ, कुछ नहीं, बस कुछ चीज़ें देखकर घर की याद आ गई थी।
इट्स ओके डियर, तुम एक जगह आराम से बैठ जाओ।
चलो ठीक है, अगर स्नेहा का मन नहीं है तो हम यूँ ही घूम लेते हैं।
अच्छा जी, बहुत सही। मतलब मैं खाने की जगह धूल खाऊं और आप आराम करोगे?
<laughs> तू मेरे साथ चल।
राज, अपना गेस्ट हाउस घुमाओ ना।
देखिए, ये आपका ही है, जहाँ मर्ज़ी आप खुद ही घूम सकते हो।
कोमल एक बड़े से हॉल का दरवाज़ा खोल देती है।
वाह, यहाँ इंडोर गेम्स भी हैं।
हम एक काम करते हैं, मैं और विनीत दूसरे कमरे में जा रहे हैं। तुम दोनों तब तक यहीं बैठकर बातें करो। हमें तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ तैयार करना है। सारा काम करके हम आपको जल्दी ही बुलाते हैं।
विनीत और राज एक दूसरे कमरे में चले जाते हैं, जहाँ बाहर की ओर से एक बालकनी है और अच्छा व्यू आ रहा है।
इसमें तुम लोगों की कोई चाल है, मैं अच्छे से समझती हूँ।
वैसे भी तुम कब तक बचोगी? बेकार में मत उलझो, वरना ज़िंदा नहीं बच पाओगी।
तुम्हारी इतनी हिम्मत कि मुझे चुनौती दोगी? तुम्हें अभी बताती हूँ।
स्नेहा आँखें बंद करके हाथ में कोई शक्ति लेकर काव्या और कोमल के ऊपर फेंकती है। बदले में कोमल भी गुस्से से आँखें लाल करके अपनी लंबी जीभ बाहर निकालती है और स्नेहा की शक्तियों को रोकती है। काव्या को ये सब देखकर गुस्सा आ जाता है और काव्या नागिन रूप में आकर बहुत गुस्से से चिल्लाते हुए हाथ पीछे करके मुँह आगे करके मुँह से आग के साथ साथ शक्तियाँ फेंकने लगती है, जिससे स्नेहा झुलसने लगती है और पूरे हॉल में भागने लगती है, जिसके शोर से विनीत और राज भी दौड़कर आने लगते हैं। काव्या उन दोनों को देखकर ये सब रोक देती है।
अचानक से इतना शोर क्यों आया? सब ठीक है ना? हाँ।
हाँ, सब ठीक है।
अरे यार, आप क्या कर रहे थे ऐसा कि तुम्हारा शोर सुनकर हम दोनों को काम बीच में ही छोड़कर आना पड़ा?
हम फुटबॉल खेल रहे थे।
ओह, हमारे बिना फुटबॉल और हमको काम पर लगा दिया। इस मामले में लड़कियाँ बहुत तेज होती हैं और हम लड़के ठहरे बेचारे बुद्धू जो तुम्हारे इशारों पर नाचते हैं। ता थैया ताता थैया।
हाँ हाँ भाई, अब चल भी ले काम पर वापस।
इन तीनों को भी ले चलते हैं, वरना दोबारा खेलेंगी तो भूकंप आ जाएगा।
विनीत की बात सुनकर सभी हंसने लगते हैं।
<laughs>
कहाँ है आपका सरप्राइज़?
पहले आप अंदर तो आइए।
काव्या के साथ सभी कमरे में आ जाते हैं। कमरा काफ़ी बड़ा है, जिसमें सोफे के साथ एक बेड भी है। विनीत और राज ने उसमें बहुत सारे गुब्बारे लगाए हैं और एक हैप्पी बर्थडे का बड़ा सा स्टिकर है। एक तरफ़ खाने पीने के लिए स्नैक्स और कोल्ड ड्रिंक रखे हैं। सोफे के सामने एक मेज है, जिस पर एक बड़ा सा बॉक्स रखा है। कुछ मोमबत्तियाँ जल रही हैं। बाहर की तरफ़ एक गेट है, जो बालकनी में खुलता है और बालकनी से बाहर देखने पर पानी के झरने, पेड़, फूल, पक्षी दिख रहे हैं।
ये सजावट किसके लिए की गई है?
अभी आप आगे तो देखिए।
केक?
जी हाँ।
आज किसका बर्थडे है?
भाभी जी, आज मेरा बर्थडे है और यही आपके लिए सरप्राइज़ है।
बर्थडे तुम्हारा और सरप्राइज़ मेरे लिए?
यस, मैंने मेरे जन्मदिन का खुद ही पार्टी करके सरप्राइज़ दिया है, क्योंकि आपको पता ही नहीं था कि मेरा जन्मदिन कब आता है।
हाँ जी, बहुत अच्छा सरप्राइज़ है।
आओ तो अब केक काटते हैं। राज, तुझे एक बार याद है जब हम छोटे थे तो तेरे जन्मदिन पर <laughs>
हाँ और ये बातें मैं काव्या को ज़रूर बताऊँगा।
अब तो ज़रूर जानना है, बताओ राज।
नहीं भाई, ये मत बताना।
और मुझे भी जानना है।
अच्छा मैं खुद ही बता देता हूँ। जब मैं और राज छोटे थे तो एक बार राज के जन्मदिन पर केक काटने से पहले ही मैंने अपने पूरे हाथ से उठाकर केक खा लिया था। सबने समझा था कि बिल्ली का हाथ है और जब बाद में मेरे मुँह पर केक लगा देखा तो मम्मी ने मेरी बहुत पिटाई की थी।
सभी बहुत तेज हंसने लगते हैं। राज की नज़र स्नेहा पर जाती है और वो देखता है कि स्नेहा दूर खड़ी रह गई है।
क्या बात हुई स्नेहा, तुम सबसे अलग क्यों खड़ी हो?
नहीं, कुछ नहीं, बस थोड़ा सा सिर में दर्द है।
आ जाओ, अभी केक काट कर फिर घर चलते हैं।
स्नेहा भी सोफे पर जाकर बैठ जाती है।
चल विनीत, शुरू कर।
विनीत हाथ में चाकू लेता है, लेकिन तभी वहाँ कोई एक अजीब सा पक्षी आता है और केक में चोंच मारकर बालकनी से बाहर निकल जाता है।
हद है यार, मुझसे पहले ही मेरा केक कोई और काट गया।
<laughs> तेरे साथ यही होता है, तुझसे सब मज़ाक करते हैं।
राज की नज़र केक पर जाती है और राज सोच में पड़ जाता है।
मज़ाक तो ठीक है, लेकिन मेरे एक बात समझ नहीं आ रही है। क्या इस केक में चौंच एक पक्षी ने मारी और निशान तीन के हैं?
काव्या, कोमल, स्नेहा और विनीत सभी केक को देखते हैं।
हाँ, निशान तो तीन ही हैं।
इसका मतलब है कि पक्षी तीन है या चोंच तीन है?
नहीं, चोंच तीन है। ये कोई लॉजिक नहीं है।
तभी पक्षी वापस आता है और केक पर बैठकर उड़ जाता है।
एक पक्षी है जिसका रंग काला है और उसकी गर्दन से तीन मुँह लगे हुए हैं। उसकी लाल आँखें हैं बड़े बड़े पंख हैं। दो मोटे पंजे हैं जिसमें नुकीले नाखून हैं। फिर से एक नई आफत।
ओ तो ये है वो महाशय जिन्होंने मेरा केक खराब किया। आ जाओ आ जाओ, अब खा लो, अब क्यों दूर बैठे हो? साहब ने मुँह भी तीन तीन ले रखे हैं। मज़ाक का टाइम नहीं है यार।
डरावना पक्षी तेज तेज आवाज़ें निकालता है और मुँह से एक भाप राज पर फेंकता है। राज एक तरफ़ हट जाता है। काव्या राज के सामने खड़ी हो जाती है और कोमल पक्षी पर वार करती है। राज, विनीत, काव्या और कोमल पक्षी से लड़ाई करते हैं और अंत में राज अपनी पिस्तौल निकालकर डरावने पक्षी पर चलाता है। गोली पक्षी के बराबर से होकर निकल जाती है और दीवार में जाकर लगती है। फिर काव्या भी अपनी शक्तियों का प्रयोग सबसे छुपाकर करती है, जिससे पक्षी डर कर भाग जाता है।
<sighs> चलो जान छूटी। यार ये सब मुझे ही क्यों मिलता है? देखो ना कितनी मेहनत की थी और अब सब बेकार हो गया। तो तुम यहाँ हमेशा रहना चाहते हो क्या? नहीं भाई नहीं, मेरी तो आज वाले सीन से ही हालत खराब हो गई है।
अच्छा अब गेस्ट हाउस घुमा दो। नहीं नहीं, मुझे घर जाना है।
रुको स्नेहा, कुछ समय बाद चलते हैं।
राज सभी को गेस्ट हाउस दिखाता है।
बस यार अब नहीं घूमना, मैं थक गया हूँ। और वैसे भी तेरे इस गेस्ट हाउस का कुछ नहीं पता कि ना जाने कहाँ से कब क्या निकल आए। हम्म, तू थोड़ा कम इतराए कर विनीत, और चल अब घुमाता हूँ तुझे भी।
राज सभी को पूरा गेस्ट हाउस घुमा देता है, लेकिन एक कमरे का ताला नहीं खुलता। तो राज घर चलने के लिए बोलता है।
नहीं राज, ये कमरा भी दिखाओ कि इसमें कौन सा राज छुपाया है तुमने।
ताला नहीं खुल रहा है।
काव्या ताला अपनी शक्ति से खोल देती है।
ये ताला क्यों खुल गया?
लो खुल गया ताला। चलो अब चलकर देखते हैं खजाना।
नहीं नहीं, अंदर मत जाना।
स्नेहा अंदर जाने के लिए मना करती है तो सभी उसे आश्चर्यचकित होकर देखते हैं।
कोई अंदर नहीं जाएगा।
क्यों, अंदर भूत है क्या? <laughs> क्या पता यार, इन्होंने भी कोई सरप्राइज़ तैयार किया हो। अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। अच्छा तो बताओ अब अंदर क्या है?
नहीं नहीं, अब मेरी तरफ़ से कोई सरप्राइज़ नहीं है, लेकिन पहले मैं अंदर जाना चाहती हूँ।
ओ अब समझा, आप लेडीज़ फ़र्स्ट वाला फॉर्मूला अपना रहे हो। हाँ भाई, बिल्कुल सही।
तो ठीक है, जाने दो।
स्नेहा कमरे के अंदर जाती है और जाकर नज़र इधर उधर दौड़ाती है, लेकिन उसे कहीं कुछ नहीं दिखता।
ओह, आज भगवान ने बचा लिया।
तब तक बाकी सब भी अंदर आ जाते हैं।
ये स्टोर रूम है।
हाँ देखो ना, यहाँ सिर्फ़ पुराना सामान और धूल है।
काव्या और कोमल स्टोर रूम में कुछ देखने की कोशिश करती हैं, लेकिन उन्हें कुछ नहीं दिखता।
चलो अब घर चलते हैं।
तभी वहाँ से एक चील उड़कर जाने लगा।
यार तेरा ये गेस्ट हाउस है या चिड़ियाघर? <laughs>
सभी स्टोर रूम से बाहर निकलने लगते हैं। तभी कोमल की नज़र एक अलमारी पर पड़ती है। अलमारी में कपड़े का एक छोटा सा किनारा बाहर निकला हुआ है।
स्नेहा का गेस्ट हाउस से जल्दी जाने की जिद करना, स्टोर रूम में किसी को जाने से मना करना और अब ये अलमारी से बाहर दिखता हुआ कपड़ा, कुछ तो गड़बड़ है और वो पक्षी।
कोमल अपनी शक्तियों का प्रयोग करके देखती है।
ओह, तो वो पक्षी मायावी बहरूपिया है। इसका मतलब एक और नई चाल।
तब तक सभी गाड़ी तक पहुँच जाते हैं।
ओहो, अभी भी खोई हो। कभी हमसे भी बात कर लिया करो मैडम।
कोमल विनीत की तरफ़ देखकर मुस्कुराने लगती है। सभी गाड़ी में बैठकर घर आने लगते हैं। दूसरी तरफ़ राज के घर।
ये बच्चे नहीं आया अभी।
आते ही होंगे।
स्नेहा भी आजकल इनमें ही घुल मिल गई है। मम्मी पापा घर पर हैं, उसे पता होते हुए भी कुछ याद नहीं है। हाँ वैसे भी रात ज़्यादा होने वाली है, आ ही रहे होंगे।
राज को तो अभी ये भी नहीं पता कि उसके गुरुजी चले गए हैं।
गुरुजी तो कुछ बुरे साए हटाने वाले थे, इतनी जल्दी क्यों चले गए?
उनको कुछ काम आ गया था, जल्दी ही वापस लौटेंगे। भाभी जी, आपके हाथ के बने गर्मा गर्म पकौड़े बहुत याद आते हैं। अब तुम जाकर पकौड़े बनाकर ले भी आओ।
हाँ हाँ बस जा रही हूँ। काम्या पकौड़े बनाने किचन में चली जाती है।
राज, गाड़ी रोको।
क्या हुआ? सब ठीक तो है?
मेरी यहीं पास में एक फ्रेंड रहती है, उसकी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, मुझे उससे मिलकर आना है।
अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो क्या हम भी आ सकते हैं तुम्हारे साथ?
तुम वैसे भी बहुत थके हुए हो, तो घर चले जाओ, मैं जल्द ही वापस आ जाऊँगी।
स्नेहा गाड़ी से उतर जाती है और कोमल व काव्या एक दूसरे की ओर देखकर मुस्कुराते हैं और सभी घर जाते हैं। शिवजी का एक पुराना मंदिर है, जहाँ अब तक कोई आता जाता नहीं है। स्नेहा मंदिर की तरफ़ जाने लगती है और एक चील उसका पीछा करता है। मंदिर में पहुंचकर चील से
कौन हो तुम और मेरा पीछा क्यों कर रहे हो?
चील मानव रूप में आ जाता है।
मैं तुम्हारा मित्र हूँ।
कैसे?
मुझे यहाँ
राज के घर में अपनी शक्तियों से देख रहे हैं।
स्नेहा पर कोई खतरा मंडरा रहा है। ये इन दोनों नागिनों की नई चाल है। मैं इनके मकसद को पूरा नहीं होने दूँगा।
गुरुजी के रूप में काम्या से।
मैं अभी अपनी गुफा में वापस लौटना चाहता हूँ।
क्या हुआ गुरुदेव? मुझसे या मेरे परिवार से कोई भूल हुई है?
आप सभी ने मुझे बहुत सम्मान दिया, उसका मैं आभारी हूँ। मुझे कोई जरूरी काम है इसलिए जा रहा हूँ। मैं जल्दी ही वापस लौटूँगा।
ठीक है गुरुदेव।
कालगुरु वहाँ से आ चुके हैं?
हाँ, और उन्होंने फिर गुफा में जाकर एक हवन किया।
काल गुरु गुफा में आकर हवन करते हैं और अपनी सभी शक्तियों का प्रयोग करके हवन कुंड की आग से एक इच्छाधारी चील को जन्म देते हैं।
मैंने तुम्हारी उत्पत्ति के समय ही तुम्हारे अंदर हमारा मकसद और विचारों को डाल दिया था। तुम्हें सब समझ आ गया है ना?
मुझे सब समझ आ गया। अब मुझे गेस्ट हाउस जाकर स्नेहा की मदद करनी है।
सिर्फ़ गेस्ट हाउस ही नहीं, हमारे मकसद में कामयाब होने तक तुम्हें स्नेहा के साथ ही रहना होगा।
ठीक है, जैसा आपकी आज्ञा।
तुम वेश बदलने में सक्षम हो और तुम्हारा जन्म आग से हुआ है तो अब कोई आग भी तुम्हें नहीं जला पाएगी।
कालगुरु चील को हाथ में पकड़कर उड़ा देते हैं।
अच्छा, तो केक के ऊपर तुम ही थे?
सिर्फ़ केक के ऊपर ही नहीं, स्टोर रूम में भी मैंने ही तुम्हें बचाया।
मैं समझ गई थी पहले ही।
जब तुम लोग गेस्ट हाउस आए, मैंने स्टोर रूम में जाकर असली स्नेहा को बेहोश करके अलमारी में रख दिया और बाहर आकर वेश बदलकर विनीत का केक खराब कर दिया ताकि ये लोग जल्दी वहाँ से भाग जाएँ और तुम्हारा सच किसी के सामने ना आए।
थैंक गॉड के काल गुरु को ये पता चल गया और उन्होंने ये सारी योजना बनाई और तुम्हें भी मेरी मदद के लिए भेजा। अब बहुत रात हो चुकी है, मैं घर जा रही हूँ।
मैं तुम्हारे आसपास ही रहूँगा।
ठीक है।
स्नेहा अब घर जाने लगती है। स्नेहा घर पहुँच गई और कोमल उसके लिए गेट खोलती है। दोनों एक दूसरे को घूरते हैं। तभी कामिनी आती है।
स्नेहा, तुम इतनी लापरवाह कैसे हो सकती हो? ये घर आने का समय है क्या?
उसे सच में कोई काम रहा होगा।
सॉरी।
हम जब से आए हैं, स्नेहा हमसे पहले के जैसे बात ही नहीं कर रही है। हमें भी तो बुरा लग रहा है ना ये देखकर। आप टेंशन ना लीजिए, हम सुबह बात करेंगे।
सभी सोने चले जाते हैं, लेकिन आधी रात को अचानक ही कोमल की आँखें खुलती हैं और उसे बाहर बीन की आवाज़ आने लगती है। कोमल खुद को रोकने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो फिर भी उस आवाज़ के पास जाने लगती है। आवाज़ उसके घर के पीछे से ही आ रही है।
जैसे ही कोमल ने पीछे वाला गेट खोला, तभी एक बहुत तेज तूफ़ान आने लगा। लेकिन कोमल बीएम के पास पहुँच गई, जहाँ स्नेहा पहले से ही मोरनी मानव रूप में है।
तुम्हारी कोई भी चाल मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाई और देखो मेरे एक इशारे पर तुम खुद यहाँ चली आई हो।
अच्छा तो ये तुम थी, लेकिन मत भूलो कि तुम भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती हो। दूसरी तरफ़ विनीत की आँख खुल जाती है।
अरे यार, ये गेट किसने खुला छोड़ दिया? इतनी हवा आ रही है। ऊ।
विनीत भी पीछे की तरफ़ गेट बंद करने जाता है। तभी बालकनी से उसे कोमल दिखती है।
ये कोमल इतनी रात में यहाँ क्या कर रही है?
वहाँ कोमल और स्नेहा भी आपस में लड़ने लगते हैं। विनीत उनकी ओर आगे बढ़ता है। विनीत को देखकर स्नेहा और कोमल अचानक से गायब हो जाते हैं।
कोमल अभी तो यही थी और अब अचानक से कहाँ गई? कहीं भूत तो नहीं? ओ मम्मी!
विनीत डरकर वापस भागकर आता है और कोमल के कमरे में जाता है। कोमल बेड पर ही सोई हुई है।
यार सच में ही कोई भूत था। ओ।
विनीत सारे दरवाजे बंद करके वापस अपने कमरे में आकर सो जाता है। भगवान का शुक्र है कि विनीत आज कुछ नहीं देख पाया, लेकिन अब मुझे गेस्ट हाउस जाना होगा। कोमल रात में ही गेस्ट हाउस में जाकर स्टोर रूम में पहुँच जाती है और उसी अलमारी को जाकर खोलती है, लेकिन तभी उसे पीछे से कुछ गिरने की आवाज़ आती है। कोमल ने अलमारी खोली, तभी उसे कुछ गिरने की आवाज़ आती है। कोमल ने पीछे मुड़कर देखा तो उसे वहाँ एक बॉक्स दिखाई दिया जो अभी गिरा था। कोमल अनसुना करके फिर अलमारी में देखती है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि वो सिर्फ़ मेरा वहम ही हो, यहाँ कुछ तो था। कोमल सोच ही रही होती है कि तभी उसे पीछे से फिर एक आवाज़ आती है। कोमल पीछे मुड़कर देखती है, एक चील स्नेहा को वहाँ से लेकर जा रहा है। रुको, इसे कहाँ लिए जाते हो? चील बाहर की ओर उड़कर जाने लगता है। तभी कोमल अपनी शक्ति से वार करती है। चील और असली स्नेहा नीचे आकर गिर जाते हैं। नीचे गिरने के कारण स्नेहा को कुछ होश आने लगता है। चील मानव रूप में आ जाता है।
वापस चली जाओ नागिन।
सिर्फ़ नागिन ही नहीं, जहरीली नागिन। कोमल क्रोध में आ जाती है, जिसके कारण उसकी आँखें नीली हो गई हैं। एक बड़ी जीभ बाहर निकल आई है। चेहरे का रंग भी नीला पड़ता जा रहा है।
मुझे यहाँ से जाने दो।
मेरा सामना करो। स्नेहा ये सब चुपचाप देख रही है।
तुम स्नेहा को हमसे नहीं बचा सकती हो।
तुम खुद को मुझसे नहीं बचा सकते हो। कोमल क्रोध में आकर अपनी जीभ को बहुत लंबा कर लेती है और चील की गर्दन पर वार करती है। चील भी बदले में कोमल की जीभ पर वार करता है, लेकिन कोमल नागिन रूप में आकर अपनी पूंछ से चील को बांधने लगती है। चील भी अपने चील रूप में आकर कोमल के ऊपर चोंच से वार करता है और कोमल को साथ ले जाना चाहता है। कोमल मुँह से आग फेंक कर उसे जलाना चाहती है, लेकिन चील पर इसका कोई असर नहीं पड़ता। कोमल के ऊपर हंसने के लिए चील वापस मानव रूप में आता है और स्नेहा पीछे से एक गमला उठाकर चील को मारती है, जिससे वो नीचे गिर जाता है और कोमल स्नेहा को लेकर घर आ जाती है। अरे, इतनी सुबह सुबह तुम दोनों कहाँ से आए हो? हम तो सुबह सुबह बाहर टहलने गए थे।
बहुत बढ़िया कोमल जी, हम तो समझे कि आप अभी तक अपने कमरे से बाहर नहीं आई हो और तुम हो कि सारी ऑक्सीजन लेकर आ रही हो।
हाँ जी, एक कहावत है कि जो सोता है वो खोता है। सभी हंसने लगते हैं। तभी स्नेहा की नज़र सुधीर और कामिनी पर जाती है। पापा मम्मी, कैसे हो आप? आज आप कितने दिन बाद मिले हो? कंट्रोल स्नेहा। सॉरी, अचानक से देखकर भावुक हो गई थी।
क्या बात है स्नेहा, जब से हम आए हैं तब से ही तुम दूर दूर भाग रही थी और आज अच्छे से बात कर रही हो।
अचानक से इतना परिवर्तन कैसे बेटा?
स्नेहा अपनी मम्मी के गले से लिपटकर रोने लगती है। तभी वहाँ काव्या, राज और रवीश भी पहुँच जाते हैं। काव्या और राज के हाथ में एक बड़ा बैग है।
कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुई है ज़रूर, कहीं मोरनी भाग तो नहीं गई और ये असली स्नेहा यहाँ आ गई।
ये स्नेहा आज अचानक रोने क्यों लगी? काव्या अपनी शक्तियों का प्रयोग करके देखती है तो उसको सारी घटना समझ आ जाती है। स्नेहा, क्या हुआ? तुम अचानक से क्यों रो रही हो?
अरे आ गया होगा कुछ ख्याल, तुम माँ बेटी के बीच में क्यों बोल रही हो?
कुछ नहीं, ऐसे ही रोना आ गया था।
अब घर चले स्नेहा।
ठीक है पापा। स्नेहा, रवीश और कामिनी तीनों अपने घर चले जाते हैं। काव्या और राज भी अब कुछ दिनों के लिए बाहर घूमने जा रहे हैं। काव्या, तुम ये बड़ा सा बैग लेकर कहाँ जा रही हो? ओह सॉरी कोमल, मैं बताना भूल गई थी। मैं और राज शादी के बाद कहीं नहीं गए हैं, तो हमने सोचा कि कहीं घूम आते हैं।
हम छह सात दिनों के लिए जा रहे हैं।
तुम्हारी यात्रा शुभ हो। आओ गले तो मिल लो काव्या। काव्या गले मिलने के लिए कोमल के पास आती है। तुम बिल्कुल भूल गई हो कि तुम इस घर में क्यों आई हो।
राज के कारण तुम अपने मम्मी पापा के भी दुश्मनों को भूल गई हो। तुम तो जानती ही हो कि राज मेरा कितना ख्याल रखता है।
कोमल बिना कुछ बोले ही गुस्से में अपने कमरे में चली जाती है। राज और काव्या घूमने जा रहे हैं, लेकिन गाड़ी में पीछे चुपचाप मोरनी बैठ जाती है।
मुझे ये अजीब सी गंध क्यों आ रही है?
काव्या अपनी आँखें बंद करके देखती है तो उसे मोरनी दिख जाती है।
तुम कहाँ खोई हो?
कहीं तो नहीं।
फिर चुप क्यों हो?
कुछ नहीं, मैं बस ये सोच रही थी कि हम किस होटल में रुकने वाले हैं।
ओहो, तुम्हें अभी से होटल की चिंता है। पहले रास्ता तो एंजॉय करो।
राज एक होटल के सामने गाड़ी रोक देता है।
काव्या, तुम यहीं रुको, पहले मैं बात करके आता हूँ।
ठीक है, जल्दी आना।
राज चला जाता है, तभी मोरनी गाड़ी में पीछे बैठकर हंसने लगती है।
तुम अभी हमारे साथ क्यों आ रही हो?
स्नेहा को तो जहरीली नागिन कोमल ने बचा लिया और मुझे तुम्हारे साथ ही रहना है। अब मैं कहाँ जाऊँ?
तभी मोरनी को राज आता हुआ दिख जाता है और मोरनी गायब हो जाती है।
काव्या, हम इसी होटल में रुकेंगे, चलो चलते हैं।
राज और काव्या अपना सामान होटल के एक कमरे में रख देते हैं। दूसरी तरफ़
तुमसे हमें बहुत उम्मीदें थी, लेकिन तुम एक स्नेहा पर भी नज़र नहीं रख पाए।
मैं तो कोमल को आता देख स्नेहा को गायब करने ही वाला था, लेकिन कोमल ने देख लिया।
अब मोरनी का काव्या के साथ रहना कितना मुश्किल है। हम अब कैसे अपने लक्ष्य में सफल हो पाएँगे?
मुझसे गलती हुई है काल गुरुजी, लेकिन अब मकसद को पूरा करने की ज़िम्मेदारी भी मेरी है। मैं इसमें कामयाब होकर रहूँगा।
मैं अपनी शक्तियों से देख पा रहा हूँ कि काव्या तो अब घर पर नहीं है।
हाँ काल गुरु, और मोरनी भी उनके साथ गई है।
तुम जाकर कोमल पर नज़र बनाकर रखो।
तभी गुफा में रवीश आता है।
कहो रवीश, कैसे आना हुआ?
कालगुरु जी, जो मैं समझ रहा हूँ क्या वो सत्य है?
हाँ रवीश, ये सौ प्रतिशत सत्य है।
आप आखिर कर क्या रहे हो? आपकी शक्तियाँ क्या इतनी छोटी हो गई हैं?
ना मेरी शक्तियाँ छोटी हैं और ना मैं छोटा हूँ, लेकिन वो काव्या बहुत तेज है और तुम जानते हो कि काव्या का अभी ज़िंदा रहना कितना ज़रूरी है।
फिर इससे कैसे बचा जाए?
तुम घबराओ मत, जल्दी ही इसका खात्मा करेंगे, मुझे कोई उपाय सोचने दो।
ठीक है, अब मैं चलता हूँ।
रवीश घर आ जाता है और कोमल अब गुस्से में खुद ही रवीश को मारने का सोचती है।
आंटी जी, मुझे बाहर कुछ काम है, मैं एक दिन बाद लौटूँगी।
अरे यार, अब ये कोमल कहाँ जाने लगी? जैसे तैसे तो कोमल से बात करने का मौका मिला है। पहले तो काव्या ही इसे नहीं छोड़ती थी।
कोमल, तुम अभी क्यों जा रही हो? आ, मेरा मतलब है कि अकेले क्यों जा रही हो? पहले तो तुम्हारी मदद के लिए काव्या होती थी, लेकिन अब मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। अंकल आप रहने दीजिए, क्योंकि आपको और भी तो काम होंगे। मैं कोमल के साथ चला जाऊंगा। अब इस विनीत का भी कुछ करना पड़ेगा। हम्म, ठीक है, तुम छोड़ दो।
रवीश गुस्से में बोलकर चला जाता है। दूसरी तरफ मोरनी जादू से काव्या के कमरे में मच्छर छोड़ देती है और खुद भी वहीं छुप जाती है।
ओह, यहाँ इस कमरे में मच्छर बहुत हैं।
हाँ, पता नहीं कैसे आ गए। अच्छा रुको, मैं ऑल आउट लेकर आता हूँ।
पहले आप चाय पी लीजिए, ऑल आउट बाद में ले आना।
पहले मैं ऑल आउट ले आता हूँ, ठीक है? उसके बाद आकर चाय पीऊंगा।
जैसे ही राज कमरे से बाहर चला जाता है तो तुरंत ही मोरनी कमरे में बाहर निकल आती है। तुम यहाँ भी?
हाँ, और मैं यहीं रहूंगी। राज सिर्फ मेरा है, मैं राज को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। वो तुम्हारी इतनी केयर करता है, ये देखकर मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है।
काव्या मोरनी को एक थप्पड़ मारती है और मोरनी पास ही रखे मेज के पास जाकर गिरती है।
तेरी इतनी हिम्मत!
मोरनी गुस्से में गर्म चाय उठाकर काव्या के मुंह पर फेंक देती है। काव्या दर्द से चिल्लाने लगती है। आवाज सुनकर राज भी वहां आ पहुंचता है और जोर से चिल्लाता है। काव्या दर्द से तड़प रही है और मुंह पर हाथ रखे कमरे में इधर से उधर दौड़ रही है, जिससे कुछ कुछ सामान भी नीचे गिर गया है।
काव्या, काव्या, क्या हुआ तुम्हें? ऐसे क्यों रो रही हो?
काव्या अभी भी रोती रहती है और राज काव्या के पास जाकर उसका हाथ चेहरे से अलग हटाता है और तेज आवाज में चिल्लाता है,
काव्या, ये क्या हो गया? <laughs>
राज अपना फोन निकालकर होटल की इमरजेंसी में कॉल करता है और वहां से एम्बुलेंस की सहायता से काव्या को हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है। कोमल भी एक दिन के लिए बाहर आ चुकी है। मैं मेरे प्लान के अनुसार ही चल रही थी, लेकिन विनीत ने सारा काम खराब कर दिया। कितना अच्छा रहता ना यदि रवीश यहाँ आता और अब तक मैं काव्या के मम्मी पापा का बदला ले चुकी होती। तभी विनीत आ जाता है।
कोमल, मेरे एक बात समझ नहीं आई कि तुम यहाँ क्यों आई हो। मैं कब से समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस जगह तुम्हें क्या काम हो सकता है।
तुम अपना ज्यादा दिमाग मत लगाओ, मैं पहले से ही परेशान हूँ। हंसते हुए।
<laughs> अब शहर से दूर जंगल में रहोगी तो परेशान तो होना ही है। यहाँ किसका मन लगेगा?
ये मेरी प्रिय जगह है और तुम ज़्यादा शहरी बनकर इसकी बेइज्जती मत करो।
ओह सॉरी, चलो मैं कवि बनकर इसकी तारीफ़ कर देता हूँ।
तुम शांत नहीं रह सकते?
हाँ जी, इस बड़े खूबसूरत जंगल में घूमते हुए ये खूबसूरत पक्षी, लंबे सींगों वाले ये सुंदर जंतु इस जंगल की शोभा बढ़ा रहे हैं और ये अश्व से तेज बहती हवाएँ जंगल की खूबसूरती में चार चाँद लगा रही हैं।
<laughs> वाह वाह, क्या बात है। परंतु आप अपनी वाणी को विराम भी दीजिए कविवर। विनीत और कोमल दोनों हंसने लगते हैं। राज और काव्या को एक बार फ़ोन करके पूछ तो लो कि वो लोग अच्छे से पहुँच तो गए हैं और ठीक से तो रह रहे हैं ना।
ठीक ही होंगे, क्यों फालतू में चिंता कर रही हो?
मेरा दिल घबरा रहा है।
ठीक है, कर रहा हूँ।
रवीश कॉल करने के लिए फ़ोन निकालता है, लेकिन राज का फ़ोन खुद ही आ जाता है।
राज का खुद ही फ़ोन आ गया।
रवीश और राज फ़ोन पर बात करते हैं।
तुम दोनों कैसे हो? मैं अच्छा हूँ, लेकिन काव्या को थोड़ी सी चोट लगी है।
ये बात काम्या सुन लेती है और रवीश के हाथ से फ़ोन लेकर राज से बात करती है। क्या हुआ काव्या को?
माँ
हाँ बोलो राज, क्या हुआ काव्या को?
माँ वो काव्या के हाथ से कांच का गिलास गिर गया था और वो पैर में जा लगा।
ज़्यादा तो नहीं लगी?
नहीं माँ, थोड़ी सी लगी है। ट्रीटमेंट मिल चुका है, जल्दी ठीक हो जाएगी।
ठीक है बेटा, काव्या का ध्यान रखना। फ़ोन कट जाता है।
आज काव्या को चोट लगी है, इसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। लेकिन चोट थोड़ी सी क्यों लगी है? ज़्यादा लगनी चाहिए थी ना।
रवीश मन में यही सोचते सोचते सो जाता है। हॉस्पिटल में
मिस्टर राज, हमने इन्हें दवाइयाँ दे दी हैं, जल्दी ही आराम पड़ेगा। तब तक तुम बाहर जाकर बैठो।
राज बाहर जाकर बैठ जाता है और बाहर वाली खिड़की से मोरनी काव्या के पास आ जाती है। काव्या को डॉक्टर ने नशे का इंजेक्शन दिया हुआ है। काव्या अभी भी बेहोश है। दूसरी तरफ़ मेरा दिल घबरा रहा है, यहाँ से अभी चलते हैं।
लेकिन हुआ क्या है? तुम अचानक से इतना परेशान क्यों हो गई हो?
अभी तो मुझे कुछ भी नहीं पता, लेकिन तुम घर चलो। विनीत गाड़ी चलाता है और कोमल आँखें बंद करके अपनी शक्तियों से देखती है कि काव्या पर कोई खतरा मंडरा रहा है।
विनीत, गाड़ी तेज चलाओ,
चला तो रहा हूँ।
फुल स्पीड में चलाओ,
तुमको हो क्या रहा है? मैं गाड़ी का हवाई जहाज़ तो नहीं बना सकता ना।
गाड़ी रोको।
अब क्या हुआ?
मैंने कहा गाड़ी रोको। विनीत गाड़ी रोक देता है और कोमल गाड़ी को हवा में उड़ाने लगती है, डर से चिल्लाते हुए।
पागल हो गई हो तुम।
हाँ।
ये क्या कर रही हो? ऐसे गाड़ी कौन चलाता है?
कोमल विनीत की बातों का जवाब नहीं देती है और गाड़ी को बहुत तेज स्पीड से लाकर घर के बाहर रोक देती है। विनीत राहत की सांस लेते हुए एक कहावत बोलता है,
जान बची भैया लाखों पाए, लौट कर बुद्धू घर को आए।
गाड़ी से नीचे उतरो,
तो ऐसे नखरे क्यों दिखा रही हो? वो तो आपको भी उतरना है।
घर जाओ और अगर कोई मेरे बारे में पूछे तो बता देना कि मैं अपनी किसी फ्रेंड के पास ही रुक गई।
वैसे तुम जा कहाँ रही हो?
तुम्हें सब कुछ बताना जरूरी है क्या?
ठीक है, जाओ।
कोमल जल्दी से काव्या के पास पहुँच जाती है। मोरनी काव्या की ओर बढ़ ही रही होती है कि कोमल उसे पकड़कर खींच लेती है और वहाँ से उठाकर ले जाती है। मोरनी कोमल की पकड़ से खुद को छुड़ाने की कोशिश करती है, लेकिन कोमल ने बहुत गुस्से में मोरनी को पकड़ा हुआ है। मोरनी अपने असली रूप में आ जाती है और फिर कोमल भी नागिन बन जाती है। दोनों लड़ाई करने लगते हैं। कोमल अपनी जीभ को बाहर निकालती है, जो बहुत ही लंबी है। मोरनी उससे डरकर थोड़ा सा दूर भागती है और फिर कोई योजना बनाती है। मोरनी वापस मानव रूप में आकर एक बड़ा सा पत्थर उठाकर कोमल पर फेंकती है। कोमल अभी भी अपने नागिन रूप में है, इसलिए घायल हो जाती है, लेकिन हार नहीं मानती और मानव रूप में आ जाती है। अगर तुझे लगता है कि तू मुझे चोट पहुंचाकर खुद आराम से रह सकती है तो सुन, गलत है तू।
तू खड़ी नहीं हो सकती और खुद को ताकतवर समझती है।
कोमल ये बात दिल पर ले लेती है और गुस्से में आकर खड़ी हो जाती है। कोमल अपने मुँह से फूंक मारने लगती है, जिससे एक तूफान आ जाता है और इस तूफान में मोरनी भी कहीं उड़ जाती है। कुछ समय बाद ये तूफान रुकता है। कोमल काव्या के कमरे में जाती है। काव्या अभी भी बेहोश है और कोमल ये देखकर वापस आकर अपने कमरे में चुपचाप सो जाती है। कोमल के कमरे की पीछे वाली खिड़की पर एक चील मंडराता रहता है। कोमल के कानों में ये आवाज गई और वो जाग जाती है। कोमल जाग कर चील की आवाज को ध्यान से सुन रही है। तभी चील शीशे की खिड़की को तोड़कर अंदर आ जाता है और कोमल भी बेड से खड़ी हो जाती है।
तुम हमारा पीछा क्यों नहीं छोड़ रहे हो?
यही सवाल तो मुझे तुमसे करना चाहिए कि तुम मोरनी और काव्या का पीछा क्यों नहीं छोड़ रही हो?
मैं काव्या के साथ हमेशा रहूँगी।
लेकिन बहुत जल्द मारी जाएगी।
वो तो वक्त बताएगा। चील अपने चील रूप में आ जाता है और कोमल को घूरने लगता है। कोमल भी नागिन रूप में आ जाती है। चील उसे अपनी चोंच में उठाकर ले जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन नागिन बड़ी होती जा रही है। चील नागिन को उठा नहीं पाता, वो उसे ज़बरदस्ती उठाकर ले जाने की कोशिश करता है। लेकिन नागिन और चील बची हुई दूसरी शीशे की खिड़की में जाकर लगते हैं, जिसके कारण बहुत तेज आवाज़ करते हुए ये खिड़की भी टूट जाती है और चील कोमल को छोड़कर भाग जाता है। तुमने कुछ आवाज़ सुनी क्या?
कुछ नहीं, तुम सो जाओ।
सुबह के छह बजे हैं, वैसे भी अब उठना ही है। काम्या खड़ी होकर घर के कामों में लग जाती है।
वैसे आवाज़ के पीछे ज़रूर कोई कारण है, और यह आवाज़ शायद कोमल के कमरे से आ रही थी। जाकर देखता हूँ।
रवीश उठकर जाता है, लेकिन दरवाजे की घंटी बजती है। गेट खोलकर देखना कि दरवाजे पर कौन है। कहीं आज इतनी जल्दी सुबह दूध वाला तो नहीं आ गया?
आज दूध देने वाले को भी इतनी सुबह ही आना था। हम्म।
रवीश जाकर गेट खोलता है, लेकिन गेट पर राज है।
राज, बेटा तुम इतनी सुबह सुबह कैसे आ गए?
आवाज़ सुनकर काम्या भी बाहर आ जाती है। राज, तुम तो कुछ दिन बाद आने वाले थे, और काव्या कहाँ है? राज गाड़ी की ओर इशारा करता है, लेकिन गाड़ी से एक बहुत ही खूबसूरत लड़की बाहर निकलती है, जो दरवाजे की तरफ़ चली आ रही है। राज, मैंने तुझसे काव्या के बारे में पूछा है कि काव्या कहाँ है, और तेरे साथ ये लड़की कौन है? काम्या के सवाल पर राज चुप हो जाता है। मैं कुछ पूछ रही हूँ राज, काव्या कहाँ है? तब तक वो लड़की राज के पास आ पहुँचती है और रवीश वह काम्या के चरण स्पर्श करने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन काम्या अपने पैर पीछे हटा लेती है।
माँ, आप काव्या के साथ ऐसा व्यवहार क्यों कर रही हो?
लगता है तुम पागल हो चुके हो। इस लड़की की ओर ध्यान से तो देखो कि ये कौन है।
माँ, ये काव्या ही है। पहले आप हमें अंदर तो आने दीजिए, फिर हम आपको सारी बात बताते हैं।
काम्या दरवाजे से अलग हट जाती है। राज और वो लड़की सोफे पर आकर बैठ जाते हैं।
जब मैं होटल में ऑल आउट लेकर वापस लौटा तो काव्या दर्द से चिल्ला रही थी। काव्या काव्या, क्या हुआ तुम्हें?
राज काव्या को लेकर हॉस्पिटल चला जाता है और वहाँ डॉक्टर काव्या का ट्रीटमेंट शुरू कर देते हैं। राज बाहर बैठकर इंतज़ार कर रहा है और तभी डॉक्टर भी बाहर आ जाता है।
डॉक्टर साहब, अब काव्या कैसी है?
काव्या आप तो ठीक है वैसे, लेकिन
लेकिन क्या?
गर्म चाय गिरने से काव्या का चेहरा बुरी तरह झुलस गया है और इसके लिए हमें चेहरे की सर्जरी करनी होगी।
ये क्या कह रहे हो आप? ऐसा नहीं हो सकता।
खुद को संभालो मिस्टर राज और जल्द ही निर्णय लीजिए।
आप सर्जरी कर दीजिए डॉक्टर साहब, मुझे सिर्फ़ मेरी काव्या ठीक चाहिए और कुछ नहीं।
डॉक्टर चला जाता है। काम्या काव्या को गले से लगा लेती है। मयूरी कालगुरु के पास जाती है।
काल गुरुजी, मैं उस कोमल से बहुत परेशान हो गई हूँ। कुछ कीजिए, मेरी शक्तियाँ कमज़ोर पड़ती जा रही हैं।
तुम्हारे पास पर्याप्त शक्तियाँ हैं, लेकिन अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम कमज़ोर हो तो मैं तुमको और शक्तियाँ दिए देता हूँ। और अब तुम काव्या की शक्ति नष्ट करने से पहले उस कोमल को ही रास्ते से हटा दो।
ठीक है काल गुरुजी, मैं अब कोमल को मारकर ही वापस लौटूँगी।
मयूरी कालगुरु से शक्तियाँ लेकर आ जाती है राज के घर।
कोई बात नहीं काव्या, तुम ज़्यादा परेशान मत होना। कभी कभी हमें भी पता नहीं होता है कि अगले ही पल क्या होने वाला है और दुर्घटना हमारा इंतज़ार कर रही होती है।
काव्या, तुम्हारे चेहरे पर यह चाय गिरी कैसे?
हाँ ये बात तो मैं भी पूछना भूल गया। चाय तो मेज पर रखी थी, फिर वो तुम्हारे चेहरे पर कैसे पहुँची?
काव्या कुछ बोलती उससे पहले ही रवीश बोल पड़ता है।
हाँ हो सकता है कि काव्या फिसल कर गिर गई हो।
हाँ, मैं फिसलकर मेज से टकराई और नीचे गिर गई और ऊपर से चाय का कप मेरे चेहरे पर गिर गया। तभी तो मैं हमेशा कहती हूँ कि देख कर चला करो। तभी वहाँ कोमल आ जाती है और राज कोमल को भी सब बताता है, लेकिन कोमल पहले से ही ये जानती है। कोमल उठकर अपने कमरे में चली जाती है और विनीत भी पीछे पीछे आ जाता है। काव्या ने आज भी रवीश को बचा लिया और मोरनी के बारे में किसी को कुछ नहीं बताया। मैं आज मोरनी को खत्म करके रहूँगी। कोमल नागिन बनकर पीछे खिड़की से निकल जाती है और विनीत ये सब देख लेता है। मुझे शायद किसी ने तो देखा है और पक्का ये विनीत ही है। अब अगर इसने किसी को कुछ बता दिया तो मुझे यहाँ से जाना होगा और काव्या अकेली रह जाएगी। तभी विनीत खिड़की से नीचे झांकता है और कोमल भी ऊपर देखती है। विनीत कुछ नहीं बोलता। इस विनीत को तो मैं आकर ही देखूँगी, पहले उस मोरनी से निपट लूँ। कोमल मोरनी के पास चली जाती है। मोरनी और कोमल गुस्से में एक दूसरे की तरफ़ बढ़ रहे हैं। तभी आकाश में एक बिजली कड़कती है।
ये बहुत अच्छा हुआ कि तू खुद मौत के पास चलकर आ गई है।
मौत किसकी होगी ये तो अभी पता चल जाएगा।
कोमल बहुत गुस्से में अपनी आँखें लाल कर लेती है और जीभ बाहर निकाल लेती है। मोरनी अपनी शक्तियों से एक बड़ा सा गोला उत्पन्न करती है, जिसमें आग निकल रही है और उसे कोमल के ऊपर फेंक कर मारती है। कोमल मुँह से आग फेंक कर उस गोले को बीच में ही नष्ट करती है। कुछ समय तक ये वार प्रतिवार चलता रहता है और अंत में कोमल अपनी जीभ को मोरनी के गले में लपेट देती है और सांस रुकने के कारण मोरनी मर जाती है। राज के घर काव्या खुद को शीशे में देख रही है, तभी पीछे से राज आ जाता है।
क्या हुआ काव्या? इतने समय से क्या देख रही हो?
वो कुछ नहीं, बस ऐसे ही।
तुमसे कहा है ना कि उस बात के लिए ज़्यादा परेशान मत हो। ये बात भूल जाओ और और सो जाओ।
काव्या सो जाती है, लेकिन तभी वो देखती है कि उसके सर के पीछे एक नाग का जोड़ा बैठा हुआ है और वो डरकर उठती है।
ओह, ये सपना था।
तभी राज की भी आँख खुल जाती है।
क्या हुआ? कोई बुरा सपना देखा क्या?
हाँ।
काव्या राज को सपने का हाँ करके सो जाती है और फिर कुछ देर बाद उसे फिर से वही सपना दिखता है कि उसके सिर के पास नाग नागिन बैठे हैं। काव्या बार बार सोने का प्रयास करती है, लेकिन उसे बार बार एक ही सपना आ रहा है।
मुझे इसके बारे में नाग गुरु को बताना होगा, लेकिन यहाँ से नाग गुरु के पास जाऊँगी कैसे?
काव्या सुबह को राज से कहीं जाने के लिए पूछती है।
मैं मंदिर जा रही हूँ।
अगर तुम्हें अकेले जाने में कोई प्रॉब्लम है तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ।
नहीं नहीं, तुम ऑफ़िस जाओ, मैं चली जाऊँगी।
काव्या कोमल को बिना बताए नाग गुरु के पास चली जाती है। काल गुरु इस समय बहुत क्रोधित हैं और चील को बुलाते हैं।
तुम जानते हो कि तुम्हें हमने मयूरी के साथ रहने के लिए बुलाया था और अब कोमल ने मयूरी को ही मार दिया।
चील चुप खड़ा रहता है।
अब तुम जाओ और उस कोमल को खत्म करके आओ।
चील काल गुरु से आज्ञा लेकर कोमल को मारने निकल जाता है। दूसरी तरफ़ नाग गुरु के पास, काव्या नाग गुरु के पास पहुंचकर उनको शीश झुकाकर प्रणाम करती है।
आओ काव्या,
गुरुजी, रात मुझे स्वप्न दिखा।
तुमने सपने में क्या देखा?
गुरुजी, मुझे मेरे सर के पास नाग नागिन बैठे हुए दिखे।
वो इच्छाधारी नाग और नागिन है,
लेकिन वो मेरे सपने में क्यों आ रहे हैं?
क्योंकि वो तुम्हारे मम्मी पापा हैं।
क्या मेरे मम्मी पापा?
हाँ तुम्हारे मम्मी पापा ज़िंदा हैं।
लेकिन मेरे मम्मी पापा तो
वो ज़िंदा कैसे हुए ये तुम्हें मैं कल बताऊँगा।
मुस्कुराते हुए काव्या वहीं बैठकर अपने मम्मी पापा के बारे में सोचने लगती है। दूसरी तरफ़ विनीत को मारने से पहले एक बार विनीत से बात कर लेती हूँ कि वो ये बात छुपा कर रखेगा या नहीं। विनीत बाहर गाड़ी के पास खड़ा होकर राज के बाहर आने का इंतज़ार कर रहा है। तभी वहाँ कोमल आ जाती है और विनीत को उसका नागिन वाला रूप याद आ जाता है। विनीत वहाँ से हटकर थोड़ा दूर खड़ा हो जाता है। क्या हुआ? तुम मुझे ऐसे अनदेखा क्यों कर रहे हो? विनीत कोई जवाब नहीं देता और दूसरी तरफ़ देखकर खड़ा हो जाता है। मैं कुछ बोल रही हूँ विनीत, और तुम ऐसे व्यवहार कर रहे हो कि जैसे तुमने कुछ सुना ही नहीं।
क्या बोलूँ मैं तुमसे? मुझे तो डर लगने लगा है और मैं ये बात राज को बताऊँगा।
तभी राज भी वहाँ आ पहुँचता है।
<laughs> हाँ विनीत, बताओ, क्या बताने वाले हो? कहीं कोमल से शादी का तो नहीं सोच रहे हो? <laughs> अभी चलते हैं, रास्ते में बताऊँगा।
विनीत और राज के साथ कोमल भी गाड़ी में पीछे चुपचाप बैठ जाती है। रास्ते में अचानक से गाड़ी खराब हो जाती है और राज बाहर निकलकर मैकेनिक को फ़ोन करता है और वो फ़ोन पर बात करते हुए दूर चला जाता है। कोमल बाहर निकलकर गाड़ी के सभी शीशे और खिड़कियाँ अपनी शक्ति से लॉक कर देती है। विनीत भी गाड़ी से बाहर निकलने की कोशिश करता है, लेकिन वो निकल नहीं पाता और कोमल अपनी आँखों से एक रोशनी के जैसी शक्ति गाड़ी पर डालती है, जिसके कारण गाड़ी खुद खाई की ओर चलने लगती है। विनीत गाड़ी के शीशे में हाथ मारता है और राज पीछे मुड़कर देखता है कि गाड़ी खाई में जा रही है। राज चीखता हुआ गाड़ी की तरफ़ दौड़ता है।
बचाओ बचाओ! तुम गाड़ी को अंदर से रोकने की कोशिश करो।
विनीत के कोशिश करने पर भी गाड़ी नहीं रुकती है, बल्कि वो दूसरी ओर मुड़ जाती है और वो खाई में नहीं गिरती, लेकिन सामने खड़े पेड़ और पत्थरों से टकरा जाती है। राज विनीत को हॉस्पिटल पहुंचाता है, दूसरी ओर नाग गुरु के पास। गुरुजी, अब बताइए कि मेरे मम्मी पापा कहाँ हैं? रवीश, नागेश और नरगिश को गोली मार देता है और कालगुरु भी वहाँ से बचकर भाग जाता है। ये सब देखकर वहाँ नागराज आते हैं। नागराज नरगिश और नागेश को उठाकर नागलोक ले जाते हैं और वहाँ उनका इलाज करते हैं। नागराज बहुत सारी जड़ी बूटियों और शक्तियों से नागेश और नरगिश के प्राण बचाने में सफल होते हैं।
नागराज, आपने हमारे प्राण बचाए, हम आपके आभारी हैं।
नागराज, हम धरती लोक पर ही अपनी बेटी के पास जाना चाहते हैं।
नहीं, तुम वहाँ नहीं जा सकते।
हमारी बेटी बहुत छोटी है और वो शत्रुओं से घिरी हुई है। वो अकेली कैसे रहेगी?
तुम घबराओ नहीं, तुम्हारी बेटी का पृथ्वीलोक पर रहना बहुत ज़रूरी है। भोलेनाथ ने उसे एक उद्देश्य के लिए भेजा है। नागराज, हम अपनी बेटी के पास कब जा सकते हैं? तुम अभी नागलोक में ही रहकर भोलेनाथ के प्रसन्न होने तक तपस्या करो, क्योंकि भोलेनाथ से प्राप्त शक्तियों से ही कालगुरु का अंत हो सकता है, अन्यथा उसे मारना असंभव है।
कालगुरु इतना शक्तिशाली कैसे हो गया?
कालगुरु ने सिद्धि करके अमर रहने का वरदान प्राप्त कर लिया है, तो हम उसे कैसे मार सकते हैं? तुम सिर्फ़ भोलेनाथ की तपस्या करो। कालगुरु का अंत काव्या के हाथों से होगा और प्रसन्न होकर भोलेनाथ तुम्हें खुद शक्तियाँ देकर नागलोक से पृथ्वीलोक पर भेज देंगे।
नरगिश और नागेश तपस्या पर बैठे हैं।
गुरुजी, मुझे आज ही नागलोक जाना है।
इतना आसान नहीं है काव्या, और ना ही कोई सीधा रास्ता है जहाँ हम चलकर चले जाएँ।
मैं उन तक कैसे पहुंचूँगी?
हमें इसके लिए नागराज की पूजा करके उनको प्रसन्न करना होगा और नागराज खुद उनको हम तक लेकर आएँगे।
मेरे मम्मी पापा को अपने पास बुलाने के लिए मुझे जितना भी तप करना होगा, मैं करूँगी।
ठीक है काव्या, इस पूजा में मैं भी तुम्हारे साथ रहूँगा।
काव्या और नागगुरु पूजा पर बैठ जाते हैं। राज घर पर सबको फोन कर देता है और सभी हॉस्पिटल पहुँच जाते हैं।
विनीत को अब इतने लोगों के सामने कैसे मारा जा सकता है? क्या करूँ मैं ऐसा?
विनीत कैसा है अब? विनीत ठीक है अब, आप जाकर उससे मिल लीजिए।
राज, रवीश और काम्या विनीत के पास जाने लगते हैं और कोमल पीछे खड़ी रह जाती है।
कोमल, तुम भी साथ आ जाओ।
हाँ, आ रही हूँ।
सभी विनीत के पास पहुँच जाते हैं।
अब कैसे हो विनीत, और ये एक्सीडेंट कैसे हुआ?
गाड़ी खुद से ही कैसे चल गई?
अंकल, मुझे कुछ भी सही से याद नहीं आ रहा।
कोमल मन में मुस्कुराती है।
चलो अच्छा हुआ कि पहले ही भूल गया सब कुछ, अब मारने की ज़रूरत नहीं है।
विनीत, तुझे कुछ भी याद नहीं है? नहीं, ज़्यादा कुछ याद नहीं है।
कोई आखिरी बात बताओ जो तुम्हें याद हो।
घर पर जब गुरुजी पूजा कर रहे थे, मुझे सिर्फ़ वही याद है। उसके बाद तो मैं हॉस्पिटल में ही हूँ। जाओ तुम डॉक्टर को बुला लाओ।
डॉक्टर आता है। राज डॉक्टर को विनीत की स्थिति के बारे में बताता है।
दिमाग पर चोट लगने की वजह से विनीत की कुछ मेमोरी डिलीट हो गई है और अब इसे वापस नहीं लाया जा सकता।
सभी विनीत को लेकर घर आ रहे होते हैं।
आंटी जी, मुझे रास्ते में कुछ काम है, मैं जल्द ही निपटाकर वापस आती हूँ।
कोमल रास्ते में रुक जाती है और सभी विनीत को लेकर घर आ जाते हैं। चील भी कोमल को मारने रास्ते में आ रहा होता है और नागिन रूप में आकर कोमल भी जा रही होती है। चील कोमल के ऊपर मंडराने लगता है और मौका पाकर चील नागिन को चोंच से उठाने की कोशिश करता है, लेकिन कोमल तुरंत मानव रूप में आ जाती है और चील भी आ जाता है। कोमल और चील के बीच कुछ समय तक लड़ाई चलती है और फिर अंत में कोमल चील को मार देती है।
काव्या नहीं आई अभी तक? हाँ सुबह से गई हुई है। हाँ मंदिर ही तो गई थी। तुझे सब याद आ गया? पता नहीं, बस खुद ही मन में आया तो। चल तुझे तेरे कमरे में छोड़ आता हूँ।
काव्या और नाग गुरु पूजा कर रहे हैं। प्रसन्न होकर नागराज आते हैं और एक तेज प्रकाश काव्या के सिर पर डालते हैं। नागराज काव्या को आवाज़ देते हैं और वो आँखें खोलकर देखती है।
प्रणाम नागराज।
मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न होकर तुम्हारे मम्मी पापा को ले आया हूँ।
काव्या उठकर जाती है और नरगिश और नागेश से गले लग जाती है। नरगिश, नागेश और काव्या की आँखों से खुशी के आँसू बह रहे हैं।
अब आप घर चलो, मैं बहुत वर्षों तक आपके बिना रही हूँ, अब नहीं रहना चाहती।
काव्या, तुम इन्हें मात्र पाँच दिन ही अपने पास रख सकती हो। उसके बाद इन्हें वापस नागलोक जाना होगा। परेशान मत हो तुम काव्या, हमारा आशीर्वाद सदैव तुम्हारे साथ है बेटा।
अब हम दादी के घर चलते हैं।
काव्या नागेश और नरगिश को लेकर विभा के पास पहुँच जाती है। विभा उनको देखकर बहुत खुश होती है। उनको विभा के पास छोड़कर काव्या अपने घर आ जाती है। राज विनीत को कमरे में आराम से लिटाकर वापस जा रहा होता है। तभी विनीत उसे रोक लेता है।
रुक राज, कुछ बताना है। हाँ बोलो। मैं ठीक हूँ और मेरे दिमाग को भी कुछ नहीं हुआ है। मैं तो बस ऐसे ही कर रहा था। फिर तुमने झूठ क्यों बोला?
विनीत सोच में पड़ जाता है।
कोमल नागिन है और ये इसीलिए ही मुझे मारने की कोशिश कर रही है कि कभी मैं कुछ राज को बता दूँ। इससे अच्छा है कि मैं सब भूलने का नाटक करता हूँ और मौका देखकर राज को सब बता दूँगा। <laughs> सही मज़ाक कर रहा है तू भाई। मज़ाक नहीं, सच है।
तभी काव्या की आवाज़ आती है।
लो, काव्या भी आ गई।
राज नीचे आता है।
तुमने वापस आने में बहुत समय लगा दिया।
वो कुछ बताना है।
तभी राज का फ़ोन बजता है। फ़ोन पर उसकी बुआ निरूपा होती है।
कल निरूपा बुआ आ रही है। हाँ तुम बताओ क्या बता रही थी?
मेरे मम्मी पापा ज़िंदा हैं।
क्या सच में? लेकिन कैसे? वो अब तक कहाँ थे?
हाँ, मैं सारी बात बाद में बताऊँगी। अभी वो दादी के घर हैं।
निरूपा बुआ भी आ रही है। तुम अपने मम्मी पापा को बुला लो।
काव्या दादी के पास फ़ोन कर देती है। राज, काव्या और रवीश निरूपा को लेने निकल जाते हैं। स्टेशन पर रवीश गाड़ी से उतर जाता है। तभी काव्या की नज़र रवीश पर पड़ती है और राज गाड़ी में बैठे हुए फ़ोन पर किसी से बात कर रहा है। काव्या देखती है कि दूर से कोई तेज रफ्तार कार आ रही है और रवीश रास्ते में खड़ा है। काव्या जल्दी से जाकर रवीश को अपनी ओर खींच लेती है और राज भी पीछे मुड़कर देखता है।
काव्या, तुमने मुझे बचाया है।
तब तक वहाँ राज भी पहुँच जाता है।
पापा, आप ठीक हो ना? काव्या ने आज मुझे बचाया है और मैंने हमेशा से ही मन में जहर पाल रखा है। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मगर आज यहाँ काव्या नहीं होती तो पता नहीं क्या होता।
तभी राज के फ़ोन पर निरूपा की कॉल आ जाती है और राज और रवीश निरूपा को लेने स्टेशन के अंदर चले जाते हैं और काव्या उनका वहीं इंतज़ार करती है। काव्या अकेले ही खड़ी है कि तब तक वहाँ कोमल पहुँच जाती है और कोमल को भी चोट लगी है।
कोमल, तुम यहाँ और तुम्हें ये चोट कैसे लगी है? सब कुछ भूल गई तू।
कोमल काव्या को थप्पड़ मारती है। काव्या को भी गुस्सा आ जाता है और वो भी बदले में कोमल को मारती है। दोनों लड़ने लगते हैं।
अच्छा तो तू अब कालगुरु के पास से आई है। तू गलत समझ रही है। कालगुरु मेरा कल भी दुश्मन था और आज भी दुश्मन है। नाग गुरु ने कहाँ भेजा था भूल गई? तू तो अपने जीवन का उद्देश्य ही भूल गई। रवीश को मारने आई थी और बार बार उसको बचा रही है। अब छोड़, अब किसी को मत मार। आज तो तूने उसे गाड़ी के सामने आकर मरने से बचा लिया, लेकिन आगे से नहीं बचा पाएगी। रवीश को कुछ मत करना।
लेकिन कोमल बिना कुछ सुने ही वहाँ से गायब हो जाती है और तभी वहाँ राज और रवीश निरूपा को लेकर आ जाते हैं।
काव्या निरूपा से मिलती है, फिर सभी घर आ जाते हैं।
इस कोमल ने चील को भी मार दिया। काव्या की शक्तियाँ भी अभी नष्ट नहीं हो पाई हैं। अब मुझे खुद ही कुछ करना होगा।
काव्या, तुमने मम्मी पापा को नहीं बुलाया?
मैंने फोन कर दिया है, बस आते ही होंगे।
राज, तुम जाकर पौधों में पानी लगा दो, फिर सभी एक साथ बैठते हैं।
राज पौधों में पानी लगा रहा होता है कि तभी वहाँ काल गुरु आ जाता है और राज के सिर में एक गमला उठाकर मारता है। राज की आवाज़ सुनकर रवीश छत से नीचे देखता है तो उसे कालगुरु दिख जाता है। रवीश नीचे दौड़कर आता है और तब तक कालगुरु वहाँ से भाग जाता है।
राज, तुम ठीक हो ना? हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन मुझे चोट कैसे लगी? पता नहीं, मैं तुम्हारी आवाज़ सुनकर आया हूँ। कालगुरु, ये तुमने अच्छा नहीं किया। काव्या से दुश्मनी थी, काव्या तक रखनी थी, लेकिन मेरे बेटे राज को भी इसमें शामिल कर लिया।
तभी निरूपा बाहर आ जाती है। निरूपा राज की चोट देखती है और घर लाकर उस पर दवाई लगाकर पट्टी कर देते हैं। सभी डिनर करने के लिए टेबल पर बैठे हैं।
काव्या, आज तुमने टेबल पर ये तीन प्लेट ज़्यादा क्यों रखी है? आज मेरे मम्मी पापा आ रहे हैं।
काव्या भी शायद पागल हो गई है, जिनको मैं वर्षों पहले मार चुका हूँ, वो अब कैसे वापस आएँगे?
तभी दरवाजे की घंटी बजती है। राज दरवाज़ा खोलने जाता है। काव्या के मम्मी पापा अंदर आकर सभी से मिलते हैं। लेकिन जैसे ही वो दोनों निरूपा के पास जाते हैं, सभी एक दूसरे को देखकर आश्चर्य में पड़कर खड़े हो जाते हैं।
नरगिश, नागेश, तुम आज कितने दिनों बाद दिखे हो? क्या आप इन्हें जानती हो? हाँ, ये नाग नागिन है और इन्हें मैं और रवीश बहुत अच्छे से जानते हैं। ये हमारे बचपन के दोस्त हैं। नागिन?
काव्या भी नागिन है।
निरूपा नरगिश और नागेश के गले लग जाती है।
नागिन?
हाँ, नाग नागिन।
बुआ, आपको कोई गलतफहमी हुई है।
बचपन में हम सभी दोस्त थे। रवीश, तुम राज को कुछ बताते क्यों नहीं हो?
रवीश अभी कुछ भी कहने की हालत में नहीं है। वो चुपचाप खड़ा है। काम्या ये सुनकर डर जाती है और काव्या की ओर देखती है। राज भी काव्या की ओर देखता है।
काव्या, फिर काव्या भी।
ये काव्या के मम्मी पापा हैं।
काव्या तुम्हारी बेटी है?
हाँ, काव्या हमारी बेटी है और वो हमारे जैसी है।
विनीत और कोमल भी चुपचाप खड़े हैं। ये बात सुनकर राज आग बबूला हो जाता है और चिल्लाकर बोलने लगता है।
तुमने मुझसे इतना बड़ा झूठ बोला है। क्यों किया तुमने ऐसा? मुझे तुमसे उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी।
काव्या बिना कुछ बोले ही चुपचाप खड़ी होकर रोने लगती है। राज घर के बाहर चला जाता है।
मैंने तो बस कोमल को नागिन बनते देखा था। काव्य भाभी भी नागिन है, ये तो मैं सोच भी नहीं सकता था।
विनीत के पास किसी की कॉल आती है और वो भी बाहर चला जाता है। गुरुजी की बात एकदम सही थी, हम सभी ने ही ध्यान नहीं दिया था। आप सभी ने मिलकर इस बात को इतना बड़ा क्यों बना दिया? ये दोनों हमारे बचपन के दोस्त हैं। रवीश के फोन पर कालगुरु का फोन आता है और रवीश बाहर चला जाता है।
रवीश, अगर अपने बेटे की सलामती चाहते हो तो तुरंत ही खंडहर में आ जाओ।
कालगुरु, आपने राज को क्यों पकड़ा है? इसे छोड़ दो।
तुम पहले सीधे खंडहर में पहुंचो।
रवीश किसी को कुछ भी बताए बिना खंडहर पहुँचता है और देखता है कि वहाँ राज नहीं है।
राज राज कहाँ हो तुम? अंकल, यहाँ मैं हूँ। विनीत, अंकल मुझे बचा लो।
तभी कालगुरु हँसते हुए आता है।
खुद को बहुत होशियार समझते हो।
अब हमने क्या किया है?
मैं तुम्हारे घर में नागेश और नरगिस को देख पा रहा हूँ। अब तुम सब मरोगे, कोई नहीं बचेगा।
कालगुरु, तुम्हारी लड़ाई सिर्फ़ काव्या से है।
अब तुमसे भी है, मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूँगा।
कालगुरु एक मंत्र पढ़ते हुए कुछ धूल रवीश पर फेंकता है और रवीश हवा में उड़ने लगता है और एक खंबे पर जाकर बंध जाता है।
अंकल अंकल आप ठीक हो?
तभी कालगुरु विनीत के ऊपर भी कुछ फेंकता है और विनीत बेहोश होकर नीचे गिरने लगता है। भाभी, आप इनके साथ ऐसा व्यवहार नहीं कर सकते हो। आपको पता भी नहीं है कि इन लोगों ने हमारी कितनी मदद की है। तभी वहाँ राज भी आ जाता है। काव्या पहले से ही गुस्से में है और अब वो बोल पड़ती है। आप लोगों ने क्या किया? मेरे मम्मी पापा को ही गोली मार दी? ये क्या कह रही हो तुम?
काव्या सच कह रही है, रवीश ने हमें गोली मार दी थी।
फिर तुम? हैरानी हो रही होगी ना देखकर कि ये ज़िंदा कैसे बच गए हैं, है ना? काव्या, तुम निरूपा से ऐसे बात मत करो, उसको इस बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है। मुझे सच में ही इसके बारे में कुछ नहीं पता था। मैं तो समझती थी कि तुम लोग नागलोक चले गए हो।
हम नागलोक ही गए थे, लेकिन गोली लगने के बाद नागराज हमें लेकर गए।
तुम इतने दिन बाद क्यों लौटे हो?
हम वहाँ महादेव की तपस्या में लीन थे।
नरगिश और नागेश बैठकर तपस्या कर रहे हैं। कई वर्षों के बाद भोलेनाथ प्रकट होते हैं।
उठो नरगिस और नागेश।
नरगिश और नागेश भोलेनाथ को देखकर बहुत खुश होते हैं।
तुम दोनों ने बहुत तपस्या की है। मैं तुमसे प्रसन्न हुआ। मांगो, तुम क्या वर चाहते हो?
हम पृथ्वी लोक पर अपनी बेटी के पास जाना चाहते हैं। वो वहाँ दुश्मनों से घिरी हुई है।
तुम जा सकते हो और अपनी बेटी की तरफ़ से निश्चिंत हो जाओ। उसे कुछ नहीं हो सकता। मेरी कृपा हमेशा उस पर है।
भोलेनाथ नरगिश और नागेश को आशीर्वाद देकर अंतर्ध्यान हो जाते हैं और फिर नागराज दोनों को पृथ्वी लोक ले आते हैं। मुझे माफ़ कर दो नरगिश और नागेश कि तुमने हमारी इतनी मदद की और मेरे भाई ने तुम्हें बदले में मौत दी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। नहीं निरूपा, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि आप लोगों के साथ ऐसा किया होगा। मुझे ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए था। मुझे तो रवीश से नफरत ही हो गई है।
तुम सब इतना परेशान मत हो। रवीश तो सिर्फ़ कठपुतली है। उसकी डोर तो किसी और के हाथ में है।
काल गुरु के पास खंडहर में। काल गुरु अकेले ही ज़ोर ज़ोर से हँसते हुए
हा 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 हा।
खंडर में घूम रहा है। तभी वहाँ एक नागिन आती है और काल गुरु के पैर में काट लेती है। काल गुरु पैर की तरफ़ देखता है और पहले चुप रहता है, फिर नागिन की बेवकूफ़ी पर हंसता है।
हा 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 हा। बेवकूफ़ जहरीली नागिन, क्या तू इतना भी नहीं जानती कि काल गुरु अमर है और उस पर किसी भी जहर का असर नहीं होगा? हा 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 हा।
काल गुरु हंसता है और नागिन अपने मानव रूप में आ जाती है और वो नागिन कोई और नहीं, कोमल ही होती है। कोमल बहुत गुस्से में आ गई है और उसका चेहरा नीला पड़ चुका है। तेरा अंत बहुत नज़दीक है कालगुरु, तू अब नहीं बच पाएगा।
तू ज़िंदा बचेगी तब ना। हा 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 हा।
तभी विनीत थोड़ा होश में आने लगता है। कालगुरु ये देखकर फिर से कुछ धूल विनीत पर फेंकता है, लेकिन विनीत पर गिरने से पहले ही कोमल अपनी आँखों से एक प्रकाश भेजती है और कालगुरु की शक्ति को बीच में ही नष्ट कर देती है। कालगुरु गुस्से में इस बार कोमल के ऊपर शक्तियों से वार करता है, लेकिन कोमल इस बार भी कालगुरु की शक्ति को बीच में ही नष्ट कर देती है।
मुझको कोई चुनौती दे, ये मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता।
मैंने कहा है ना कि तेरा अंत निश्चित है और बहुत पास है। कालगुरु इस बार शक्तियों से एक चाकू मंगाता है और उसे कोमल की ओर फेंकता है। कोमल इस बार भी बच जाती है। दूसरी तरफ़ राज के घर। चलो अब पुरानी बातें भूल जाओ और सभी डिनर करते हैं। रवीश, विनीत और कोमल कहाँ चले गए?
यही बाहर ही होंगे।
तीनों एक साथ बाहर कैसे जा सकते हैं? कुछ तो गड़बड़ है। काव्या अपनी शक्ति से देखती है कि तीनों कालगुरु के पास खंडर में हैं। राज काव्या के पास आता है और पश्चाताप करके माफ़ी माँगता है।
काव्या, मुझे माफ़ कर दो। तुमने सच नहीं बोला था। बस मुझे इसीलिए ही गुस्सा आ गया था। लेकिन पापा ने भी बहुत गलत किया है।
काव्या चुप रहती है।
अब तुम ये मत सोचो कि मुझे पता चल गया है तो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा। लेकिन मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूँगा और हम हमेशा साथ रहेंगे।
काव्या मुस्कुराती है और राज को माफ़ कर देती है। सभी बैठकर डिनर करते हैं। जल्दी से डिनर खत्म करके मुझे खंडर पहुँचना है और उनको बचाना है। आप सभी बातें करो, मेरे सर में हल्का दर्द है, मैं अपने कमरे में जा रही हूँ। काव्या अपने कमरे में जाकर पीछे के रास्ते से खंडर पहुँच जाती है। खंडर में कोमल और कालगुरु अभी लड़ रहे हैं और काव्या अभी चुपचाप खड़ी है। कालगुरु अब एक तलवार निकालता है और विनीत की तरफ़ फेंक कर मारता है। इस बार कोमल तलवार को शक्तियों से रोक नहीं पाती और दौड़कर विनीत के आगे आ जाती है। तलवार विनीत को ना लगकर कोमल को लग जाती है। कोमल घायल होकर वहीं गिर जाती है। ये देखकर काव्या बहुत क्रोध में आ जाती है, लेकिन कालगुरु के पास न जाकर सबसे पहले रवीश को खंबे से खोल देती है और कालगुरु ये देख लेता है।
मेरे सारे काम कितने आसान होते जा रहे हैं। मेरे सारे शत्रु खुद अपनी बलि देने मेरे पास आ रहे हैं। हा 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 हा। हा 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 हा।
काव्या अपने मुँह से धुआँ निकालती है और उससे बहुत तेज आंधी आ जाती है। बदले में कालगुरु उस आंधी को रोक देता है। काव्या अपने नागिन मानव रूप में आ चुकी है।
कालगुरु, तुम ये सब ठीक नहीं कर रहे हो।
रवेश, तुम काव्या से कहो कि मणि को एक बार जीभ से छू दे। बस तुम मेरे लिए इतना ही कर दो, मैं तुम सबसे दूर चला जाऊँगा।
अब तुम्हारा विश्वास नहीं किया जा सकता है कालगुरु। ठीक है, मत करो विश्वास। मैं खुद ही काव्या को इतना विवश कर दूँगा कि काव्या खुद आकर मणि को छुएगी।
ये तेरा सपना है कालगुरु, तू कभी भी इसे पूरा नहीं कर पाएगा।
काव्या कोमल की ओर जाती है और अपनी शक्तियों से कोमल को ठीक करती है और फिर विनीत को भी ठीक करती है। कालगुरु अपनी शक्तियों से एक आग का गोला काव्या की ओर फेंकता है। काव्या उसे अपनी शक्तियों से नष्ट कर देती है और कोमल अपनी जीभ को बाहर निकाल लेती है। कोमल कालगुरु के पीछे से उसकी गर्दन को बांधने की कोशिश करती है।
तुम दोनों जल्दी से भागो, हम इसको सबक सिखा कर आते हैं।
रवीश और विनीत भागने की कोशिश करते हैं। कालगुरु कोमल की जीभ को खोलने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन जीभ खुल नहीं पाती। कालगुरु फिर से काव्या पर वार करता है, लेकिन काव्या भी पलटवार करती है। कोमल काव्या को भी वहाँ से जाने का इशारा करती है।
नहीं, कोमल, मैं तुम्हें यहाँ अकेले छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगी।
कोमल फिर से इशारा करती है कि तुम यहाँ से जाओ, लेकिन काव्या फिर से जाने से मना कर देती है। कालगुरु अपनी शक्तियों से कोमल की जीभ को छुड़ा देता है और एकदम से नीचे गिर जाता है और फिर जब तक वह उठने का प्रयास करता है, तब तक कोमल और काव्या गायब हो जाते हैं। राज के घर के बाहर रवीश और विनीत वहाँ पहले से ही खड़े हैं और कोमल और काव्या भी पहुँच जाते हैं।
तुम लोग अंदर नहीं गए अभी तक?
ऐसी हालत में कैसे जा सकते हैं?
काव्या, तुम और मैं तो पीछे से ही जा सकते हैं।
लेकिन हम कैसे जाएँ?
अब सबको पता तो चल ही गया है, वैसे भी कब तक छुपाएँगे अब हम?
ठीक है, चलते हैं अंदर।
रवीश घर की घंटी बजा देता है।
देखो, अब आए हैं ये लोग।
राज गेट खोलने जाता है। विनीत, कोमल, काव्या और रवीश सभी बहुत गंदे हालत में हैं और रवीश को चोट भी लगी हुई है। राज काव्या को बाहर देखकर एकदम से चौंक जाता है।
तुम सब एक साथ कहाँ से आए हो? और काव्या, तुम तुम कमरे के अंदर आराम करने गई थी। तुम बाहर कैसे?
ये सुनकर बाकी सब भी उठकर आ जाते हैं।
तुम बाहर कैसे? और क्यों गई?
अंदर आकर सब बताते हैं। सभी घर के अंदर आ जाते हैं। नरगिश और नागेश काव्या की आँखों में देखकर वहाँ की सारी घटना समझ जाते हैं। सभी की हालत देखकर काम्या घबरा जाती है। तुम्हारे कपड़े इतने गंदे क्यों हैं?
मैं आज सब सच कहना चाहता हूँ।
सभी सोफे पर बैठ जाते हैं।
काम्या, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। मैंने एक सच तुमसे अब तक छिपा कर रखा है। मैं वो तुमको बताना चाहता हूँ।
काम्या चुपचाप रहती है।
काव्या के मम्मी पापा मेरे और निरूपा के बचपन के दोस्त हैं और इन्होंने हमारी बहुत मदद की थी और काव्या उनकी बेटी है, ये बात मैं पहले से ही जानता था।
रवीश नरगिश और निरूपा के पास जाता है और अपनी घुटनों पर बैठकर उनसे माफ़ी माँगता है।
मुझे माफ़ कर दो, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था।
रवीश इतना कहकर रोने लगता है। नागेश रवीश को ऊपर उठाता है।
चुप हो जाओ रवीश, मैं क्षमा के लायक नहीं हूँ। जो अतीत में हुआ उसे भूल जाओ। मैं मर जाना चाहता हूँ।
तुम्हें तुम्हारी गलती का एहसास है, क्या इतना कम है?
मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो।
रोते रोते फिर से ज़मीन पर गिर पड़ता है।
हमने तुम्हें पहले ही माफ़ कर दिया है दोस्त, क्योंकि हम जानते हैं कि तुम्हारे पीछे कोई और है।
रवीश काव्या के पास जाता है।
काव्या, मैंने तुम्हें अनाथ बना दिया और हमेशा ही तुम्हें मारने की कोशिश करता रहा। मैं सबसे बड़ा अपराधी तो तुम्हारा हूँ। मुझे माफ़ कर दो काव्या, मैंने अपने इन्हीं हाथों से तुम्हारे मम्मी पापा को गोली मारी थी।
रवीश को ऐसे पश्चाताप करते हुए देखकर काव्या की आँखों में भी आँसू आ जाते हैं। राज ये सब बातें सुनकर दंग रह जाता है।
पापा, आपकी ऐसी क्या मजबूरी थी जो आपको ये करना पड़ा? मैं एक तांत्रिक के चक्कर में आ गया था और मैंने इतना बड़ा पाप कर दिया।
तांत्रिक?
हाँ काम्या, एक दुष्ट तांत्रिक।
रवीश पूजा करने मंदिर जा रहा है, तभी सामने से काल गुरु आता है।
कहाँ जा रहे हो रवीश?
मैं मंदिर जा रहा हूँ।
भगवान तुम्हें क्या दे सकते हैं?
मन की शांति और बिज़नेस में तरक्की।
परंतु मैं अचानक से शक्तिशाली होने का एक रहस्य जानता हूँ।
ऐसा कैसे हो सकता है?
तुम्हारे दोस्त है ना, नरगिस और नागेश, वो इच्छाधारी नाग नागिन है। उनके पास एक मणि है और अगर तुम वो मणि लेकर आओ तो मुझे अमरत्व प्राप्त हो जाएगा और तुम्हारी सभी इच्छाएँ पूरी हो जाएँगी।
लेकिन वो हमें मणि क्यों देंगे?
इतनी आसानी से नहीं देंगे, उसके लिए उनकी जान लेनी होगी।
ये क्या कह रहे हैं आप? मैं कभी अपने दोस्तों के साथ ऐसा नहीं कर सकता।
वो नाग नागिन हैं और एक दिन तुमसे दूर चले ही जाएँगे। अपनी इच्छाओं को क्यों दूर भेज रहे हो? मार दो मार दो।
रवीश के कानों में ये आवाज़ गूंजने लगती है और रवीश पिस्तौल उठाकर नागेश और नरगिश के पास जाने के लिए निकल जाता है। रवीश ये खबर बताकर फूट फूट कर रो रहा है।
मैं जानता हूँ कि कालगुरु ने मणि को कहाँ पर रखा है। चलो हम उसे लेने चलते हैं।
दूसरी तरफ़ कालगुरु अपनी हार से क्रोधित हो चुका है और अब हवन कुंड के पास जाकर बैठ गया है और खुद से ही चीख चीख कर बातें कर रहा है।
सब मरेंगे सब मरेंगे। अब तक मैंने मणि के लिए सबको ज़िंदा रखा था, लेकिन अब मैं सबको मार दूँगा, सबको।
तेज तेज बोलते हुए हवन कुंड में घी डालता है। राज के घर।
आज उसी कालगुरु ने मुझे और विनीत को किडनैप कर लिया था। काव्या और कोमल हमें बचाने वहाँ पहुँचे। मैं इस कालगुरु को नहीं छोड़ूँगा।
राज बाहर जाने लगता है। सभी राज को आवाज़ लगा रहे हैं, लेकिन राज नहीं रुकता और फिर पूरा परिवार राज के पीछे पीछे चलने लगता है और काल गुरु की गुफा में पहुँच जाते हैं।
मौत के मुँह में खुद ही आ गए।
मौत तो तेरी आई है दुष्ट तांत्रिक, आज तुझे नहीं छोड़ूँगा।
काल गुरु खड़ा हो जाता है। राज काल गुरु के हवन कुंड में लात मार देता है और हवन कुंड की ज्वलित सामग्री काल गुरु के ऊपर जाकर गिरती है। काल गुरु जलने लगता है। अच्छा हुआ कि भगवान ने दुष्ट का विनाश कर दिया। अभी नहीं मरा है ये, इतनी आसानी से मरने वाला नहीं है, लेकिन मरेगा ज़रूर। काल गुरु आग में जल रहा है, लेकिन हंस रहा है, क्योंकि आग उसको जला नहीं पा रही है और उस पर इसका कोई असर नहीं पड़ रहा है। काल गुरु अपने सिर से पैर तक अपने हाथ को लाता है और सारी आग को अपनी मुट्ठी में बंद करके एक बॉक्स में रख देता है। सब ये देखकर एकदम भौचक्के रह जाते हैं। काव्या उस एक बॉक्स में रखी हुई आग में फूंक मारती है और वो आग वापस जाकर काल गुरु से चिपक जाती है। काल गुरु आग को इस बार भी नष्ट कर देता है।
मेरा तुम कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हा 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 हा।
काव्या, इस दुष्ट कालगुरु का अंत तुम्हें ही करना है।
हा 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 हा। तुम सबका अंत मेरे हाथों लिखा है।
रवीश चुपके से उस मणि के पास जाने की कोशिश करता है, लेकिन कालगुरु की शक्तियाँ रवीश को ज़मीन पर घसीटते हुए वापस ले आती हैं।
मुझसे विश्वासघात।
वो तो तूने भी किया है कालगुरु।
काव्या कालगुरु पर वार करती है और कालगुरु भी प्रतिवार करता है। दोनों लड़ते लड़ते गुफा के बाहर आ जाते हैं। बाकी सभी लोग भी उनके साथ बाहर आ जाते हैं। लेकिन विनीत और कोमल गुफा में ही रह जाते हैं। विनीत प्यार भरी नज़रों से कोमल की तरफ़ देखता है। कोमल कुछ बोलना चाहती है, लेकिन विनीत बीच में ही रोक देता है।
रहने दो, कुछ मत बोलो, मैं तुमसे गुस्सा नहीं हूँ।
कोमल सिर्फ़ मुस्कुराती है कि तभी कालगुरु वापस गुफा में जाता है और विनीत और कोमल बाहर आकर देखते हैं कि सभी बाहर खड़े हैं और कालगुरु लड़ाई छोड़कर अचानक से गुफा में चला गया है।
कालगुरु वापस गुफा में क्यों भाग गया?
कोई कुछ नहीं बोलता, लेकिन उससे पहले ही एक आवाज़ आती है। एक मुस्कुराते हुए साधु आकर खड़े हो जाते हैं, जो निश्चित ही नाग गुरु हैं। काव्या उन्हें देखकर बहुत खुश हो जाती है और नागेश, नरगिश और काव्या तीनों नाग गुरु को प्रणाम करते हैं।
काव्या, आज तुम्हारे पास आखिरी मौका है, फिर शायद तुम्हें ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा।
तभी एक और शक्ति की आहट होती है और वो नागराज होते हैं। नाग गुरु सहित सभी उनको प्रणाम करते हैं।
नाग गुरु सही कह रहे हैं काव्या, इस दुष्ट को खत्म करने का ये आखिरी मौका है और समस्त ब्रह्मांड इसका साक्षी बनेगा। इसका अंत तुम्हारे हाथों ही लिखा है और हम सब सिर्फ़ खड़े होकर इसका अंत देखेंगे।
तभी हवा में एक सुगंध फैल जाती है और सबका मन और चेहरे खिलखिलाने लगते हैं। आसमान में भोलेनाथ प्रकट होते हैं।
काव्या, सबने तुमसे सही कहा है, इसका अंत आज ही करना है, परंतु कालगुरु की सिद्धियों से प्रसन्न होकर मैंने ही उसे अमर होने का वरदान दिया था।
फिर कालगुरु का अंत कैसे संभव है?
कालगुरु के प्राण उसकी नाभि में है और ये त्रिशूल तुम अपने पास रखो, इसे तुम कालगुरु की नाभि में मार देना और कालगुरु का अंत हो जाएगा। तथास्तु।
नागगुरु, नागराज और भोलेनाथ ऐसा कहकर अंतर्ध्यान हो गए।
तभी कालगुरु वापस बाहर आता है। उसके हाथ में एक भाला है, जिसे उसने आग में तपाया है।
आज इस भाले से तेरी आँखें बाहर निकाल लूँगा नागिन।
<laughs> और मैं तेरे प्राण बाहर निकाल लूँगी।
कालगुरु अपना भाला काव्या पर फेंकता है। काव्या उसे बीच रास्ते में ही नष्ट कर देती है और भोलेनाथ के द्वारा दिया गया त्रिशूल कालगुरु को मार देती है, जो कालगुरु की नाभि में जाकर लगता है। कालगुरु दर्द से कराहते हुए छटपटाकर वहीं गिर जाता है। कालगुरु की मृत्यु के बाद वातावरण में आनंद ही आनंद घुल गया। सभी पक्षी गा रहे हैं, फूल खुशी से झूम रहे हैं। कालगुरु के अंत के बाद नागराज वापस आते हैं।
अब तुम मणि लेकर वापस नागलोक चलो।
रवीश गुफा में जाकर मणि उठा लाता है और काव्या उसे अपनी जीभ से छू देती है। मणि सक्रिय हो जाती है।
नागराज, हम तो आपके साथ नागलोक चल रहे हैं, लेकिन हमारी बेटी काव्या को इस नाग जीवन से मुक्ति दे दीजिए।
उसे भी नागलोक आने दो। राज काव्या को बहुत प्यार करता है, उसका भी यहाँ परिवार है, उसे उनसे दूर मत कीजिए। ठीक है, मैं काव्या को इस नागरूप से हमेशा के लिए मुक्ति दे देता हूँ।
नागराज काव्या को साधारण लड़की बना देते हैं और काव्या राज के साथ अपने घर चली जाती है। साथ में रवीश, विनीत और काव्या होते हैं। नरगिश और नागेश नागराज के साथ नागलोक जा रहे हैं। ऊपर से फूलों की बारिश हो रही है। कोमल नाग गुरु में जाकर विलीन हो गई है।